कि अब अब कर दो कि हलो एवर्ट कम्पटिशन में सब का स्वागत करता हूं दोस्तों और आशा और अमीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तैयारी बहुत जम के कर रहे हूंगे गाइस हमारी जो घटना चक्र की जीएस की पॉइंटर वाली सीरीज चल लिए उसमें अगली बुक मैं लेक्या गया हूं इंडियन हिस्ट्री का जो पॉइंटर है उसको एक मास्टर वीडियो में कवर किया जाएगा और अल्रेडी हमने इंडियन पॉलिटी का मास्टर वीडि कर ले हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा है चलिए स्टार्ट करते इस पार्टिकुलर बुक को कवर करेंगे फटाफट इंडेक्स में देख सकते हैं स्टोन इस इंडिस वैली सिवलाइशन इसमें तीनों चीज है ठीक है एंसींट मीडिवल और मॉडर्न हिस्ट्री तीनों हिस्ट्री है ठीक है बहुत ज्यादा बल्की नहीं है पॉइंटर में विल्कुल फैक्स है आपके एक्जाम के परस्पेक्टिव से बहुत इंपोर्टेंट है प्रिबियसली पूछे का कोश्टन भी है और आने वाले भी प्रॉबेबल कोश् पहला सवाल कहता है कि रॉबर्ट ब्रूस फुट रॉबर्ट ब्रूस फुट वास क्या थे रॉबर्ट ब्रूस फुट क्या थे यह एक जियोलोजिस्ट और आर्केयोलोजिस्ट थे ठीक है जियोलोजिस्ट और आर्केयोलोजिस्ट थे इनको फादर प्री हिस्ट्री कहा ज इसलिए इनको फादर आफ इंडियन प्री हिस्ट्री कहा जाता है थ्री एज सिस्टम डिवाइड़े इंटो स्टोन ब्रोंज और आईरन फ्रॉम दे कलेक्शन अफ कोपेन हेगन कोपेन हेगन म्यूजिन वस क्वाइंड बाइ जो तीन एज सिस्टम जो की स्टोनेज जिसमें स मेसोलिथिक एज इसके अलावा जो है मेसोलिथिक पीरियड पेलोलिथिक पीरियड और नियोलिथिक पीरियड आपको पढ़ने को मिलेगा स्टोनेज में लिथिक कम मतलब होता है स्टोन इसके अलावा फिर बात करें अगर हम ती दूसरा वाला तो यह था स्टोन के बाद ब यूजियम में यह क्वाइन किया था थॉंसंन थॉंसन दव फॉस्ट एविडेंस एफ डोमेस्टीकेशन रफ इनव मैने सुपाउंड मेसा लिफिक पिरिएड मेस Видis к일 के क्या है मिडिल का थीट थर ठिक्षब सबसे पहले पेलियोलितिक था तो पेलियोलितिक में किया था डोमेस्टिकेशन शुरू नहीं हुआ था लेकिन अब वैसे जानवर जिनके दात छोटे हो ज्यादा खुंखार नहों उनको जो है लोग जो है मेसोलितिक पिरिएड में टेम करने लगे उनको लुबहाने लग गए कुछ फू दोस्तों एक बहुत ही इंपोर्टेंट जगह है जो कि नर्मदापुरम एंपी में क्या सपस पढ़ता है और बगोर जो कि भिलवाडा रास्थान में पढ़ता है यहां पर जो है एविडेंस मिले है कि एनिवल को कई ना कई टेम करके उनको डोमेस्टिकेशन करने का काम किय गया था यह काम हुआ था मेसोलिथिक पीरियड में तो आंसर होगा ठीक है आदमगर जो की नर्मदापुरम एंपी में पढ़ता है बगोर जो कि भिलवाडा रास्थान में पढ़ता है नेक्स्ट कोश्चन है बून ओर्नमेंट्स इन दे मेसोलिथिक कॉंटेक्स इन इंडि इन इंडिया में बात की जा रही है वेस्ट ट्विस्ट के मतलब अगर भारत को ऐसे नक्से पर देखोगे तो वेस्ट टू इस्ट आपको सजाना है कि अल्व कर ओंग अव्फली कर रहा हूंस इदर स इस जाना यह थेख है वेस्ट विस्ट तो सबसे पहले आएगा महादाहा positives लेखा हीया फिर आएगा पैरसा पैरस रा फिर आएगा बीर भानपूर ये जो है वेस्ट्विस्ट का mit fell ट्री एक साथ इसे पाया है यह जो है यूपी का ग्रेव था दम दम परतापगड में पढ़ता है उपी में दम यहां से ti-ne skeleton human के एक ही single grave से मिला है the cultivation of cereal first started to cultivation of cereal की बात करें cereal का मतलब है कि धान चावल और ऐसे क्रॉप्स तो cultivation इनका स्टाट हुआ था नीओ लिथी के जब अगरिकल्चर स्टाट कर ईथी तो हमने जैसे वीट बार्ली एंड राइस ऐसी चीजों को उगाना सुरू किया था नियो लिटी केज में मेहरगड जो है एक जगह है पाकिस्तान में आप मैप पे देखोगे तो मतलब नौर्थ विश्टन पार्ट हमारा जो है और पाकिस्तान का इनिसियल पार्ट है मेहरगड वहां पे पहला वीट और बार्ली का जो है एविडेश मिलता है राइस का गंगिटिक में हमें उधारन मिलता है कि अफैन्य ऐस्व मैं इंडिया इस फांडिद नर्मधा वैली नर्मिदा मैं आपने सुना होगा भीम बेटका करके जगह है ठिक भीम बेटका करके जगह है यह आए इंडिया में इष्ट एविदेन्स भैने काई इनकाइन से लेटेलड हमें मिलता है नर्मदावैली तके स्बीशली भीम बैट का जो जगह पता है में MP में है the first cereal used by man was पहला cereal जो खाने के लिए यूज किया आदमी के दोरा वो किया गया था बारली ठीक है first cereal used by man was barley first cereal used by man was barley and the earliest evidence of agriculture in Indian subcontinent comes from which place ये है लाहूर देवा लाहूर देवा जो है लाहूर देवा earliest evidence of agriculture in Indian subcontinent हमें मिलता है लाहूर देवा से out of the given options namely old stone age जिसे हम Paleolithic भी बोलते है नियो लिथिक और नियो लिथिक को new age भी कहा जाता है and iron age which is known as the calco-lithic calco का मतलब यह होता है copper ठीक है calco का मतलब होता है copper calco-lithic age से मतलब है मेरा यहां पे copper age का ठीक है calco-lithic age मतलब copper age the cultural remains from stone age to harapan civilization have been obtained from which given sites of Amri, Mehergad, Coat, DG, Kalibanga पूछ रहा है कि जो cultural remains मिले है stone age के to stone age से लेकर harapan civilization तक के यह remains मिले है they have been obtained from which given sites of Amri में से है या मेहरगड या फिकोट जी या फिकाली बंगा तो यह हमें प्राप्तवां मेहरगड से अभी मैंने मेहरगड के बारे में बताया था कि यहां पे जो है यहां पे basically wheat और barley का initially मतलब 8000 साल पहले वहां पे उत्पादन किया जाता था तो यह यह site इस particular question से भी related है क्योंकि इसमें पूछा गया कि cultural demands from the stone age stone age से लेकर हरत्मन civilization तक stone age मतलब Neolithic age से भी related है और हरत्मन civilization से भी site related है मेहरगड पर presently पाकिस्तान में यह पढ़ता है अगला सवाल है नवदा टोली नवदा टोली वाज एक्सकेवेट रॉस्ताने च्रिक से ले था एक्सक बेट किया यह size अच्डी संकलिए नवदा टोली वां एक्सक कवेट एच्डी संकलिए हच डी संकलिया ह्डी संकलिया नौइग नौदा टोली इस लोकेटट है कहां पर यह मद्हे एक इच्डी संकली जilläने मेगालीज मेगालीज का मतलब होता है oldest मुझा अब बड़े पत्थर हो शर् smo यहां पर सब्से वड़ा पत्थर आख रहता यहां पर whole भी हुआ करता था जहां पर ये यहां पे ब्रिय यहीं को एक्सक्क्न ये सकता और इसमें लास्टार्श डाल जीह outta तो मेग लिठ जो टॉर्म है इस इतनिपाइड विध अधी बूरियल साइटस यहां पे कबर्ःस्तान की बात कर है करें की बात करैं मेगा hoe दो मघए पहां पर यूजह यहां होता है संगन कल्लू बिलारी करनाटक में भीम बेटका देखो दोस्तों आ गया भीम बेटका यह MP का साइट है भीम बेटका इस फेमस पूर यहां पर रॉक पेंटिंग काफी ज्यादा पाई गए जिसमें उस समय के मतलब लीनियर पेंटिंग होगते थे यह से लाइन से पेंटिंग म बहुत अन्यां पर पाया गया है उर्ल्यस टाइम का थेक है भीम बेटका में पाया गया है अर्ल्यस टाइम का अब भीम बेटका जो साइट है दोस्तों कहां का साइट है MP का साइट है मोस्ट रॉक सेल्टर्स पिक्चर्स इन इंडिया है इंडिया में यह पाएगा है भीमबिट का एक साइट है जो कि प्रजेंट डेंपी में यह पड़ता है आउट अब गिवन प्लेसे नेमली अजन्ता भीमबिट का बाग अमरावती विच फेमस पर प्री हिस्टोरिक पेंटिंग तो अगर बात करें हम अजन्ता के गुफाओं की भीमबिट का की बाग केव की और अमरावती यह सभी केव्स हैं ठीक है यहां पर जो है तो पूछा ग पर जो हनलगा केवा मरम एक और पीम मेरावाती अगला है देरिक केव्स अफ भीमबिटका आर शिचUeder यह सिचUएट है कहां पर अब्दुल्ला अब्दुला अब्दुल्ला अब्दुला गंज रायसेइन एं फ में है सिचU deer अब्रूला गंज राचान एं फेम्पी मेंस सवाल फिर से सुनिए ऐसे इंडिन आर्केलोजिस्स के बारे बताया है बताना है जो बिजिट किया उन्होंने पहली बार भीमबेटका केव में डिसकवर किया प्री हिस्टोरिक सिगनिसिकेंस अफिस रॉक पेंटिंग इनका नाम है वी एस वकनकर चीक है वी एस वकनकर ओकरे लुट्रे और बनकर हम Weak prot खेंल फोलते ही और रावघ्क посмотреть को शुट्री और हास्तिनापूर पीजिए यहां पे जिल्प एक उसी कई पार्टरी का उपीघ्डइनस मिला है सांथ मिला है आंके लोजिकल एविदैंस मिला है इंद़ केल्को ऍक्चांओ का अत्ल Kaiser पर एज ठीक है इन दो कैल्कोलिथिक पीरियड पीपूल फ महाराष्ट्रा बूरीड देर डेड अंडर दफ लोर फ देर हाउस इन तो यह डाइरेक्शन के बारे में में पूछ रहा है कि जो डायरेक्शन होता था कैल्कोलिथिक पीरियड में ब्यूरियल का वो किस तरीके से हेड जो था वह नौट में होता था और लेग जो ह diva था इस तरे के से चेरिक जो सब्ङए सबят के क्या को लितिक परियेड में माहराष्टा के लोग ब्यूलि करते थे आउट अप डिवन साइट नैमली ब्रमगेरी बुर्जाहूम नीels में है ठीक है चिरांदि साइथ है छपरा के पास पढ़ता है बिहार में मस्की ब्रमघिरी और मस्की करनाटका में तो पूछ रहा है कि आउट अब गिवन हम का यह साइट है जेनके में पड़ता है यहां पे एक ग्रेव में एक आदमी का भी साओ का रिमेन है और एक कुट्टे का विए तो इन्हों ने आर्के लोजिस्ट ने इससे विडेंस यह निकाला इससे रेफरेंस यह लिया कि वह हो सकता है कि कुट्टा इतना सबसे के करीबी दोस्तों में है ठीक है पसुओं में सबसे जो है मोस्ट फ्रेंडली कुट्टा ही होता है तो हो सकता है उस बज़ा से उसको रफनाया गया हूं खैर अगला है दा इविडेंस पीट ड्वेलिंग मतलब की पीट मतलब जमीन को खोद के अंदर रहने का जो काम कर देघ्टेयों से देविडेंस अपिट ड्वेलिग है वीन अप्टेंड फ्रम बुर्जा हूं एगें जेंड के बुर्जा हूं एगें जेंड के रॉक सेल्टर अव बीन दाज्याज वेरे मैक्सिम नंबर हूमन स्केल खैलत इवन आपन है यहाल लेखनिया में यहाल लिखा Archaeological Survey of India as an accessory llisses do ministry of Culture the father of Indian archaeology and first Director General of archaeological survey in 1871 very important question, most reported repeatedly asked question Alexander Cunningham the Father of Indian Archaeology एन फिर्स्ट डायरेक्टर जेनरल आपकेलोगिकल सरवेई इन इन 1871 एज अलेक्जेंडर कुनिगम नेश्नल मुजियम अफ मैनकाइंड नेशनल मुजियम विच वाज री नेम्ट आज इंडरा गांधी नेशनल हुमन मुजियम इस सिचुवेटेड हैं तो प्री हिस्टोरिक पिरिएट के हमने जह कोश्टन देख लिए ना इस टाइम फॉर इंडस वैली सिविलाजेशन तो इंडस वैली सिविलाजेशन के पॉइंटर उसको देखते हैं पहला पॉइंटर है human society is unique because it depends mainly on human society unique है क्यों क्योंकि यह depend करता है economy पे human society is unique because it depends mainly on economy US쁩니다 सिविलाजेशन की इन वे इन्डफबार गया है तो हड़ब्लाजेशन के जो है 咆 ह। आप हेज़एशन को दो नाम और है ऐसके इंडस वैली सिविलाजेशन है फिन्चा इंडस सरश्वतीक्स को थे कहते हैं तो हड़ब्ला स्थिविलाइशन इसका नाम इस लिए रखा गया क्योंकि पहली साइट जो इनडस वैली में चाहिए फिर इंड़ाइशन की खो지 गई थे वह रपा ही थी तो हडपन सिभाइशन भी कहते और इसे इंडस नदी पे काफी इसके साइट से टो इनडस वैली सिविलाइशन भी तो यह इस तरीके का सिविलाइशन था प्रोटो एज था है इंडस्व वाइली सिविलाइशन वसना अर्वन सिविलाइशन और आर्यनों की जो कि हमारे यहां बेलिक सिविलाइशन में उसके पार्ट थे वो लोग वो मेली जो है पास्चोरल पीपल थे मतलब कि खेती चारागाह से लेटेट थे पसू रखते थे उनका जो वेल्थ जो है कैलकुलेट होता था तो इंडस वैली सिविलाइशन जो है का रुडल सिविलाइशन था एकॉर्डिंग तू चचनामा दे कैपिटल फिंडस कंट्री इन सिक्स्थ एंड सेवन सेंचूरी वाज अरोड ठीक है चचनामा की माने एक इंपॉर्टेंट एक बुक है चचनामा अलाकि मुस्लिमों की हिस्ट्री से काफी ज्यादा रिलेटेट है खेर बट इसमें जो चचनामा की बात करें तो कैपिटल जो है इंडस कंट्री की जिक्स सेवन सेंचूरी में अरोड जो है मानी गई थी इंपॉर्टेंट रीजन टो कीप इंडस वैली सिविलाइशन बिफूर आर्यन सिविलाइशन इस पॉट्रीज ठीक है पॉट्रीज जो अंतर दिखता है हमै that it had the amenities of developed city life Indus Valley civilization बिल्कुल एक नगरीय सब्वेता थी सडके जो है एक दूसरे को 90 डिगडी के इंगल पर काटी थी तो बिल्कुल और नालियां थी तमाम चीज़े सहरी सेटप था यह वही अगर बात करें अगर हम वेदिक सिवलाइशन की तो वह एक रूरल सेटप था इस पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट का मतलब है कि मचली उसमें बना दिया सेर बना दिया इस तरीके का पिक्चर से दिखाया गया था पिक्चर से दिखाया गया था तो पिक्टोग्राफिक नॉलेज ऑफ आइरन आइरन की घ्यान जो है यह वेदिक पीरियद में पता चलता है खासकर लेटर वेदिक पीरियद में तो तीनों यह अंतर है तो हमारे पास जो सोर्स है वो आर्कियोलोजिकल एक्सकेवेशन है उनका जो सेटप था जो सहर थे खुदाई में जो हमें मिले हरपा में मोहन जोदाड़ों में वो थे उनकी पॉटरीज थी उनके बाकी बीड्स मेटल्स कॉपर का ब्रॉंज का जो स्टैच्यू वो सब करेक्केश पेर तो लियास वैली शिवलाइशन थे बिलकुल एड कोल सअभा का है इन ड़ेशन एक अर्बन सिभलाजशन थे अर्वाइशन थे अर्बन सेट था लेटर वेदी की रेडियश भीन चिन rip की भीलेशन दॉटल्स अउस्ट्रों थी इस देप्ट फेस पिरिव about the inhabitants of Indus Valley civilization is discovery of what discovery of what discovery of seals seals से हमें पता चलता है seals जो है न ये जब trade की बात करते हैं तो उसमें seal की बात करते हैं तो main source है ये knowledge about the inhabitants of Indus Valley civilization is discovery of seals the correct match regarding the origin of Harappan civilization तो E.J.H. Mackay ने बोला कि migration of people from summer ठेक है मौर्टिमर वीलर ने कहा migration of idea of civilization and अमाल नंदा गोस ने कहा pre-Hadappan culture mature to make Harappan civilization the earliest evidence of silver in India is found in the Harappan civilization Harappan civilization में silver भी use हुआ करता था gold भी use हुआ करता था but iron उनको पता नहीं था तो earliest evidence है silver का वो Harappan civilization ये the color which was commonly used in the Harappan pottery was red red color का जो है ये use करते थे pottery को color करने के लिए बरतनों को मिट्टी के बरतन होते थे उनको color करने के लिए the beginning of idle worship is to be considered in idle worship मतलब मूर्ती पूजा जो है start होता है pre-Aryan age beginning of idle worship is to be considered in pre-Aryan age out of the given animals namely cow elephant rhinosaurus tiger which was not represented on the seal and terracotta art of Harappan civilization तो आप जब सील में देखते हो ना सील में आपको वहां पर tiger भी मिलेगा आपको वहां पर एलिफेंट का भी picture बनाया हुआ है उन्होंने और पसुपती का तो है बीच में बैठे हैं वो बट काव का नहीं है काव का नहीं है राइनोसोर का भी है काव का नहीं है उस पर कहें लिए घृपन सीविलाइजाशन साइट मंडी इस सिच्टेट इन अचाई रखा यह उत्तरप्रदेश में नहीं है यह गलत आंसर दे रखा है मंडी जो है गुजरात में सिचुएटेड एट अगला सवा देखते हैं करेक्टली मैच देखना आपको इंसेंट साइट और आर्कि लोजिकल महां से क्या मिला है फाइंडिंग क्या है अर्केओलोजिकली जो एविडेंस मिले है उसमें क्या मिला है आपको मैच करना है तो लोथल से एक डॉक्याड प्राप्त हुआ है डॉक्याड आज भी वह डॉक्याड बिल्कुल ऐसे है तो डॉक्याड क्या होता है नाव को बाहनी के लिए जगह होती है काली बंगा से जूते हुए खेद काली बंगा जो घ्रास्तान की साइट है यहां से प्रापत हुआ है ओका हवीरा से फिर्यूरह से वाटर मैनेजमेंट भी काफी ज्दा यहां पर दो ला वीरा में हुआ करता था बेना वली जो कि हरियाना का साइट है यहां पर पहर टेराकोटा रिप्लीका पहलाओ कि मतलव की से बना को प्लो का यानि कि हल का बना वाली हर्याना से मिला है दा करेक्ट मैच्ट पेर हडपा जो है तो हडपा सिमेंट्री आर 37 लोथल में डॉक्यार्ड ठीक है काली बंगा में जुते हुए खेद यानि कि फुरोड लेंड मोहन जुदारों से डांसिंग गर्ल का स्ट्रेचू यह सब हमें मिला है फिर करेक्ट देखना है हडपा जो किस नदी कीनारे बसा हुए हडपा जो corrupt 1 दीके किनारे हस्तीनापूर ज रोपड राजस्तान का साइट है सतलज नदी पे किनारे बसा हुआ अब हम फिर से देखते हैं हिस्टोरिक प्लेस और वेल नोन फॉर बुर्जा होम जानते कि एक नियोलिथिक साइट था यहां पर हमने देखा कि कुट्टे को भी दफनाया गया था आदमी के साथ और पिट ड क्यांटते मिलना मिला automation कोप्र के साख्ष मिले से आफ डिस ट्री इसफ्ट हिस्वाण ऐङ सीव फ्रèmes डेसन चीप पिपल के पेड़ का संभी सबखाश्य सेट है Ginger अ क्वी ऊज़ोगा ह्यें हैं को सिप्यास्पगआ तो ग्रेट बाथ जो था यह मुहन जोदाड़ों का साइट है the other name of Indus Valley civilization is इसको Bronze Age civilization भी कहा जाता है हरपन civilization भी कहा जाता है ठीक है the correct statement about the Indus Valley civilization is they were unknown to iron यह सब आईडन के बारे में नहीं जानते थे यह unknown to iron Indus Valley civilization is known for what Indus Valley civilization जो थी यह किम चीजों के लिए जानी जाती थी तो यह it is a town planning था यहां पर टाउन प्लानिंग का system था नगरिये सब्विता थी ठीक है इसके अलावा जो है मुहन जोदारो और हडपा यहां का site भी यहां पर था और इस इंडस्टेलाइशन क्योंकि यहां पर जो है बहुत सारे कारखाने भी उस समय बन गए थे चोटे लेवल कहीं बट इंडस्टेलाइशन था ठीक जैसे बीड्स बनता था चूड़ी की फैक्टरी हुआ करती थी तो करेक्टली मैस्ट पेर्स आपको बताना है आलमगीरपूर यह एक हड़पन site है यह पढ़ता है कहां पर अलमगीरपूर उत्तरप्रदेश में अलमगीरपूर एक हड़पन site है कहां पढ़ता है उत्तरप्रदेश में लोथल एक हड़पन site है गुजरात में पढ़ता है रोपड रोपड एक site है जो की पढ़ता है रोपड पढ़ता है पंजाब में पंजाब का site है बनावली हर्या अबयाना का साइट है यहां पे तेरा कोटर रिप लेखा ए happy यहां पाएंगा यह जो आइमाबाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वार्फका यह साउ दन्म सक्ते हैं करे साइट माहराष्ट्रा मैं पड़ता है है कि यह साइट जो है जम्मकरस्मीर का बालू जो है अरियाना का साइट है पादरी घुज्रात का साइट है था सबसे सेफढ़ नों कि निया पकीस्तान के सींधे प्रूबिंस में लोकेटर है मोहन जो आडो छन हुदुदुदु आंड अम्री कोट डूडेजी अडाली मुराद, एक्सकवेशनन चन हुदुदुदुदुद dg अली मुराद, एक्सकवेशन चन हुदुदुदु utzaf cosas đó was directed by एक्सकेवेशन at chanwhodhudhudu was directed by Seiistaate makers में ठ्छिक्हा है Sav the ripete Charcot & merchandise was directed by cemetery लोथल आलमगीरपूर विच इस नाव इन पाकिस्तान तुम जानते हैं कि काली वंगा तुरास्थान में है लोथल गुजरात में है आलमगीरपूर यूपी में है तो बचा क्या हडपा हडपा जो है रभी नदी के किनारे बसा हुआ एक साइट है जो प्रजेंट पाकिस्तान में रंगपूर रंगपूर जो है वेर्दा कंटेंप्रोरी एक जगह है जहां पर कंटेंप्रोरी उसी के समकालीन का सिविलाइशन पाया गया है हडपन सिविलाइशन के तो यह सौराष्ट्रा गुजरात में यह साइट परता है सौराष्ट्रा गुजरात में साइट परता कहां पर यह लोकेटद आप पंजाब में दाधिरी यह और फिर कोट्ला दाधिरी जो है एक लेटर हरुपन साइट है कहां पर लोकेटट है यह लोकेटए था पंजाब है तो टेरा कुटप अफ प्लो वाज फाउंड फ्रॉम तो कहते हैं ना कि रिप्लीका अफ टेरा कुटप फ्लो मतलब खिलोने जैसा यह हरपन साइट बना वाली हर्याना से पाया गया है फिगर्स और मॉडल्स ऑफ बोट आर फाउंड इन दीज आर्केलोजिकल साइट फिंडस वैली यह मोहन जोदाडो और लोथल से पाए गया है आउट अप गिवन साइट नेमली हरपा मोहन जोदाडो और लोथल विच इस लोकेटेड़ी इनिया तो मुझानते कि हरपा तो वही सिंद प्रोविंस में रभी नदीग किनारे पंजाब में मोहन जोदाडो भी पाकिस्तान में पाकिस्तान वाले रिजन में लोथल लोथल जो है गुजरात का साइट है तो लोथल इस दो करेक्ट आंसर इंडिया का पार्ट है दहर अपन सिप्लाइट सीटी रिप्रेजेंटेड वाई आर्केलोजिकल साइट अफ लोथल वाज सिचुएटेड ऑन दो रिवर यह भोगवा नदी किनारे बसा हुए बार बार पुछ ग्राइट शुचे इस बिंपर्न ब्रिक बिलिदिंग उस समय भी आज भी देखी बंट ब्रिक से ही बिलिदिग बनता था अंसर होगा यह जो है बंट ब्रिक बिलिदिंग जो है important most significant feature है इंडस वेली सिवलाइशन का out of the given cities नेमली काली बंगन रोपड पातली पुत्रा लोथल which is not a site of इंडस वेली सिवलाइशन पातली पुत्रा कहां site हो सकता है इंडस वेली सिवलाइशन का तो answer होगा पातली पुत्रा ये of course मगद की capital रही है important historical place रहा है बट इंडस वेली सिवलाइशन का पार्थ नहीं है सवाल है कि out of the given sites namely चन्हुदुडो कोट डीजी सहगोरा सोगोरा देशलपूर which is not a हडपन site तो सहगोरा जो है सहगोरा ये उत्तर परदेश में ये साइट जो है ये कोई हडपन site नहीं है बाकी जो है देशलपूर है कोट डीजी तो बहुत फेमस site है हडपन site है पाकिस्तान में पड़ता है चन्हुदुडो भी पाकिस्तान में पड़ता है तर लाजेस साइट आप पंब सिवेहशन का बहरत में राखीगडि लाजेस्साइट इशलपूर ये कहा लोगेट फूख़निय के पुछा जा हडपन site जो है में देशलपूर कहां लोकेड़त है कचरी जन अफ गुज्जडात है एमंग सिंधु जहेलम, च apresent औं गंगा रिवर्स, that are associated with the Indus Valley civilisation, तो देखें, जहेलम नदी, चनाव नदी और सिंधु नदी पे बहुत सार जो हैं Indus Valley के साइट से च abnormal बोकिशत प्राइबौब the people of Indus Valley believed in what the people of spiritual belief की बात करे religious belief की बात करे worship कहां करते थे conscience कहां लगाते थे तो people of Indus Valley civilization believed in mother goddess कहां believe करते थे mother goddess में believe करते थे the Indus Valley people worshiped what Indus Valley के लोग जो है पूजा करते थे पसुपति सीवा की और mother goddess की इसके अलावा लिंगा काफी ज्यादा मिले चोटे-चोटे पत्थर के बने हुए लिंगा तो प्रोटो सीवा का कहा जाता है कि पुजारिक थे वो लो यह plants की ट्री की यानि की नेचर की पूजा करते थे snakes यानि की नागों की पूजा करते थे worship of Linga and Yoni भी यह किया वाली टिंग को कर रहे थे सर जोन मार्शल साब टू इंडियन्स वेर एस्सेटेड विद डिस्कवरी अफ इंडस वैली सिविलाइशन तो राखलदास बेनर्जी जो है इनका नाम जुडता है डिस्कवरी अफ मोहन जुदारों से और राखलदास बेनर्जी के अलावा थे दूसरे दया रामसाहनी इन्हों ने खोज करी थी हडपा की दया रामसाहनी हडपा राखलदास बेनर्जी मोहन जुदारों यह दोखतेगा अगला सवाल is ki correctly match pair बताना है हडपा की खोज किसने की थी दयारमसाहनी ने करी थी थी हस्तिनापूर की खोज जॉन मार्सल ने खोज करी ती कौसाम्भी की खोज NG मझुंदार ने करी थी लोथल की खोज excavation को lead कर ठेसार रहा सुर्कोट दा जेपी जोसी दोला वीरा जो की गुजरात का एक साइट है इंडिया में है इसका excavation किसने करवाया था इसका excavation कर रहा थारस भी स्ट ने इसका excavation कर रहा था इसके जो है सिगनिफिकेंस को यह नहीं समझ कर पाये थे बाद में उसी चीज को खतम किया किसने डयाराम साहनी ने आउट आउट फ़ गिवेन नेम्स आडी वेनरजी राखल्दस मेनरजी केन दिक्षित M.S. Wats V.A. Smith who was not associated with the excavation of excavation of harpa ठीक है हरपा तो V.A. Smith जो थे यह एक historian थे मतलब यह excavation archaeologist नहीं थे यह historian थे इन्होंने history लिखी है बहुत सारी इंडिया की बट यह मतलब कोई archaeologist नहीं थे यह related भी नहीं थे मुहन जुदार्वा हरपा की खोज से क्रेक्ट क्रोन लोजिकल ओडर इन टॉर्ब्स अफ एपिरेंस इन इंडिया तो अर्वन कल्चर सबसे पहले क्यों क्योंकि हम जानते हैं कि इंडस वेली सिविलाजिशन एक अर्वन सिविलाजिशन थी अर्वन सिव मुल्व गया था गोल्ड कॉइन च कि क्या मोजब फरें श्मीक्र दे श्मी धाल ईंस टेया उइप रिए बिजखी इंसानों ने यूज़ किया है कौपर फर्स्ट मेटल रूज़ कोपर फर्स्ट मेटलيا यूज़ बैन मोर्ठ कॉपर फौस्ट मेितलstr Nana Annoy इसका कहीं भी फाइंडिंग्स नहीं है अगला है कि आउट अप गिवन साइट्स नेमली आलमगीरपूर लोथल मोहन जुदाड़ो बनावली विच इस लोकेटेट इन वैली ऑफ घघघर बैली अफ गघघर एन इस असुसेटेड रिवर्स यह बनावली बनावली जो है हरिय पशन जुदाब जुदाड़ो हरपा रोपट और काली भंगण यह में इस व्में जुदाबगर बन्रोब हाउसिंक्न ब्र्याइश अगर Beast uhm यह सभ्यथा थी सडखे निव इडूसरे को 90 बेकाट ती ठींस ती तक हूसिंग प्रपपर था उनका बॉन्ट ब्रिक्स से बने हुए घर में रहते थे खूब डेवलोप्ट सुसाइटी थी उस समय अगला सवाल है दो करेक्ट स्टेट्मेंट आर करेक्ट स्टेट्मेंट चुनना है मोहन जुदाड़ो और हडपा साइड़ डेड़ नौ तो बिल्कुल डेड़ है दे वेर डिसक बार दूरिंट इस नौन जुदाड़ वि ए दिया रम्साही करण धोला विरा इस लोकेड़न देह बिले मिलेग्ड दोला विरा कहा भी डूकेड़ के ड़ूरा विला डूला विरला जूहें कुजरार तेट्म गुडेर आंडिया का साइट है डेड़ा कर वेर देटनेंग कट architecture was found with reference to harpa civilization यह दोला विरा है थाली एडवांस्ट वाटर मैंज़मिन्स सिस्टम आफर अपन टाइम्स वाटर मेंनेज्मन स्टम अपन टाइन यह जो है दोला विरा में वहां पर बिसीकलि मैंज्मेंट किया जाता था वाटर मेंजमेंट का अच्छा अंताहरन मिला है दोला बिडा गुजरात का साइट है अगला सवाल है ठीक है यह विया आउट अप डिवन साइट नेमली कुंटसी दोला बिडा लोथल काली बंगा which has yielded evidence of a double burial तो लोथल और काली बंगा में double burial का evidence है एक ही कबर में दो बार burial किया जाता था डबल burial होता था Recently from the excavation of हडपन साइट सीनौली What was found? सीनौली का जब excavation किया गया तो human burials जो है वहाँ पर पाए गया है For clothing, cotton was first introduced in India Cotton जो है भारत की देन है दोस्तों Cotton जो है भारत की देन है इंडिया में पहली बार जो है Cotton का जो यूज जो है इंटर्डूस हुआ था The correct statements regarding the Indus Valley civilization Correct statement बना बताना है Regarding the Indus Valley civilization ये correct statement है That it was predominantly a secular civilization Secular था मतलब कोई पार्टिकुलर धरम नहीं था सभी धरम के लोग रहता है Secular civilization था And the religious element Though present did not dominate the scene During this period Cotton was used for manufacturing Textile in India बिल्कुल सही दोनों सही है And cotton जो है वोल्ड में इंडिया की देन है The correct statement regarding the people of Indus civilization is The correct statement regarding the people of Indus civilization is They worshipped both male and female deities इन्होंने दोनों male और female दोनों deities की पूजा करी है Out of the given sites Namely हडपा, चनहुदुडो, लोथल और मोहन जोदाडो From where the famous bull seal of Indus Valley civilization was found Out of the given sites Namely हडपा, चनहुदुडो, लोथल और मोहन जोदाडो From where the famous bull seal of Indus Valley civilization was found तो ये पाया गया है, कहां से, ये पाया गया है, मोहन जोदाडो सांग ठीक है, जो famous bull seal जो है, ये पाया गया है, मोहन जोदाडो सांग अगला सवाल है कि The animals which are depicted on the हडपन seals कौन-कौन से animal को depict किया गया है, हडपन seal पे तो यह animal है बुल यह animal है elephant यह animal सीप और यह तीन animal को सो किया गया है rhinosaurus को भी सो किया गया बट कहीं ने कहीं काव को कहीं भी सो नहीं किया गया remains of which animal has been has not been discovered in the Indus Valley civilization तो lion का कहीं भी जो है इसका remain नहीं पाया गया tiger का पाया गया? lion का नहीं पाया गया कि एर इंग्रेव्टा आ एक किया केक पर और यह कान से रिक पर वा The civilization which flourished on the banks of river Neel Neel नदी के किनारे जो civilization जो developed हुआ था उसका नाम है Egyptian civilization The civilization which flourished on the bank of river Neel was Egyptian civilization The correct north-south sequence of the civilization is The north-south में जाएं तो सबसे पहले एच्टे का आएगा फिर माया आएगा फिर मोकी का आएगा फिर इनका आएगा The first ancient civilization to develop the art of writing in proper system was Sumerian civilization The first ancient civilization to develop the art of writing in proper system was Sumerian civilization According to the report of IIT Kharagpur Study Group खड़कपुर के study group ने रिपोर्ट तैयर किया continuous low rainfall for how many years was cause of the fall of Indus Valley civilization तो 900 साल तक बोला गया कि उस रीजन में कम बारिस होने लग गई जिससे कि वो civilization धिरे-धिरे खतम हो गई यह IIT Kharagpur के students ने study करा है with reference to the Ahar civilization, Ahar civilization इंडिया में जो है Maharashtra में यह civilization था तो Ahar civilization the correct statements are तो the natives of Ahar new copper smelting बिल्कुल सही है, rice was known to them बिल्कुल सही है यह Maharashtra में पढ़ता है Ahar civilization Metal work was one of the means of economy of Ahar यह भी सही है mostly black-red colored pottery decorated with white geometric designs have been found in Ahar civilization यह भी सही है चेक है, अब देखते हैं, बेदी केज से रिलेटेटेड नेक्स्ट है बेदी केज, बेदी केज से रिलेटेड जो पॉइंटर से वो देखते हैं पहला पॉइंटर है कि the term Aryan denotes, Aryan का मतलब क्या होता है Aryan का मतलब होता है a superior race, ठीक है The term Aryan denotes a superior race, ठीक है Aryans अपने आपको superior race मानते थे, बाकी लोगों के अलावा अपने आपको superior समझते थे Meaning of the term Arya, Arya का मतलब क्या होता है, classical Sanskrit में Arya का मतलब होता है A nobleman, ठीक है, Arya का मतलब होता है a nobleman Meaning of the term Arya in classical Sanskrit is a nobleman The oldest Beda is, oldest Beda कौन सा है, Bedao में सबसे पुराना Beda है, Rig Veda ठीक है, Bedao में सबसे पुराना Beda है, Rig Veda ठीक है, 25 BC पुराना है ये, तो काफी पुराना है Try, Try is a name for, Try का मतलब है थ्री Vedas, ठीक है Try का मतलब है तीन Veda, जिसमें Rig Veda, Sam Veda और Yajur Veda सामिल है बाद में Atharv Veda सामिल हुआ है, तो वो बाद में आ है, ठीक है, इसलिए बाकी तीन को त्राइ Veda कहा गया The Vedic text in which the term Varna is found referred for the first time, that is Rig Veda Rig Veda के, ठीक है, Rig Veda में पहली बार Varna system का जिक्र हुआ है Varna system का, जिसमें चार Varna की बात करी गई है Brahman, छत्रिये, वैस और सुद्र The Purush Sukta, Purush Sukta जो है, it is related to Varna system was originally found in तो पुरushukta जो है, पुरushukta word से related है, चार Varna का जिक्र हुआ है चार Varna का जिक्र हुआ है, it is originally found in Rig Veda ठीक है, पुरushukta कहां पाय जाता है, यह Rig Veda में पाय जाता है correctly match करना है, आपको अथर वेदा जो है, किस से related है, field क्या है इसका तो प्रेम विवा, जादू टोना, medicine, यह सब चीजें जो है, यह सारी बाते जो है, यह अथर वेदा से related है Rig Veda सवाल है कि Rig Veda को क्या कहा जाता है, Rig Veda को God Grace जो है कहा जाता है यह जूर वेदा में sacrifice का जो है, process में इसन किया गया है, कि जो यग होगा यह जो बली दी जाएगी, बलीदान किया जाएगा उसका जो है कहीं न कहीं आपको process इसमें यह जूर वेदा में मिलेगा साम वेद से हमारा जो प्रजेंट डे का जो music है प्रजेंट हमारा जो music है वो साम वेद से निकला है ठीक है प्रजेंट जो हमारा music है वो साम वेद से निकला है correctly match again देखना है रिग वेदा जो है इसमें क्या है रिग वेदा में basically hymns और prayers है रिग वेदा में क्या है रिग वेदा में है हिम्स और रिचूवल्स है जो यग कराने के लिए जो रिचूवल्स होने चाहिए वो कहां मेंशन किये गए है वो मेंशन किये गए है यजूर वेदा में सामवेद में हमारा जो है म्यूजिक म्यूजिकल हिंद जो इंडियन म्यूजिक है सामवेद से ही अथरव वेधा में है चामस ज हैने थीज?, जो है अथरव dobr dobr है इंट इदी वईदा इंडी वेदर नमबर अफ- caveat आर रिट वेदा में जो ही इंज की संख्या है वह है टोटल 1028 1028 जो है खरी वेदा में 10502 पर शिंज तरीख वेद में रिफिज पर दोलवश्य को और वर्सची संख्यय है द peansod Conserva त्विग्वएदा इजने हैं रिग्वेदा जो ऑर चाहं मंदल कितने हैं रोडल दस मंडल हैं elsे चैप्टर में डिवाइड़ा रिए्वेदा क्मेशयोचरप्रणि रिखार सड़ई है स्सेजी काई रिघ्व्वेदा मुख्ण है। Outरb Rights पांच विशा जो है पंच विशा यह यह जो है पांच विशाइन पच बर्स पंच ब पद्ज Pak इस अधिल के नि और इसमें एड मी ट्री इंडिया दर्वक्ट breed जिक्र जो है इसमें किया गए अतर्व देम्त सफिक्सटऊ इसका पार्थ है, so in Rig Veda verses are, कितने verses हैं रिग वेदा में, तो रिग वेदा में जो verses की संख्या है, वह है 10,500 बावन, रिग वेदा में जो verses की संख्या है, वह है 10,500 बावन, आउट अफ गिवेन आप्शन्स नेमली वजसन्येई ठीक है वजसन्येई मेत्रियनी तैत्रिया और कथक विच इस सम्हिता अफ सुक्ल यजुरुवेदा तो यह है बजसन्येई ठीक है बजसन्येई इसका सयान से । इस सम्हित तो यह मंड़ा अफ रिगो वेदा य। इस पर इसलिएस दाइबु गंटा व। which is completely dedicated to Soma is ninth mandala the ninth mandala of Rig Veda is devoted holy to जो mandal है, ninth mandal है ये जो है Rig Veda का, ये holy dedicated है Soma, the god who is named after the drink जो drink है ना, Soma Ras बोलते है ना उसके नाम पे जो है बिलकुल dedicated है ये mandal, Rig Veda का ninth mandal rites and rituals related to yajanas are mentioned in जो rites and rituals है, yagyao से related वो yajur Veda में mentioned है rites and rituals related to yajanas are mentioned in yajur Veda the shortest among all the four Vedas is जितने भी Veda है, उनमें shortest Veda है साम Veda उनमें shortest है साम Veda shortest among all the four Veda is साम Veda the earliest evidence of the use of iron in India has been discovered from the earliest evidence of the use of iron in India has been discovered from नांसरोगा अतरंजी खेरा अतरंजी खेरा the correctly matched list is correctly matched list जो है वरी ही ये जो है rice से related है मुदगा, मुंग बीन, यवा, मिलेट्स, एक्षू, सुगरकेम इक्षू, सुगरकेम इक्षू, सुगरकेम the main theme of Upanisatya is the main themes of Upanisatya is philosophy the main theme of Upanisatya is philosophy out of the given Vedic literature namely Rig Veda, Letter, Samhita, Brahmins and Upanisatya which talk about salvation out of the given Vedic literature namely Rig Veda, Letter, Samhita, Brahmins and Upanisat which talk about salvation salvation की बात करता है Upanisat Upanisat बात करता है Salvation the famous dialogue between Nachi Keta and Yama is mentioned in the famous dialogue between Nachi Keta and Yama is mentioned in Kathopanishad Kathopanishad, सही answer होगा Kathopanishad King Aswapati, King Aswapati of Upanisatya period was ruler of Kaakatiya the river mentioned most in early Vedic literature is Sindhu नदी का सबसे ज्यादा जिक्र हुआ है early Vedic literature में और सबसे sacred river हुआ करती थी Saraswati river गंगा नदी का काफी कंबार जिक्र हुआ है Vedic river, Askini Vedic river, Askini is identified with the river Vedic river, Askini is identified with the river Chenab Vedic river, Askini is identified with the river Chenab Out of the given rivers mentioned in Rig Veda namely Askini, चेनाप को कहा गया है Parushani, Khuba and Kramu ठीक है, इसके अलावा Bipasha, Sutudri which river indicate the relations of Aryans and Afghanistan आंसर होगा Khuba and Kramu Vedic rivers और उनके नाम तो काबूल नदी जो है, अफगानिस्तान में बहती है इसका पुराना नाम, यानि बेदिक नाम जो था, वो खुबा था रभी नदी का पुराना नाम, परूशिनी था सदा नीरा, काफी famous है, सदा नीरा जो है गंड़क नदी का पुराना नाम था और सुत सुत देखिए, सुतूद्री या फिर सुतलज, यह जो है नाम से भी आप समझ सकते हैं, साउंड एक जैसा कर रहा है तो सुतूद्री जो है, सतलज को कहा जाता था अगला सवाल है, कि in the period of Mahabharata, the name of Mahanadi was Mahanadi उडिसा में बहती है नदी है, ठीक है Mahanadi का नाम क्या था, आंसर होगा Chitrotpala The Dharma and Rita depict a central idea of ancient Vedic civilization of India In this context, the correct statements are The Dharma and Rita depict a central idea of ancient Vedic civilization of India In this context, the correct statements are Dharma was conception of obligations and the discharge of one's duties to oneself and to others Rita was the fundamental moral law governing the functioning of universe and all it contained Out of the given Vedic deities, namely Agni, Brihaspati, Dayus, Indra Which was believed to be their priest answer, Brihaspati During the post Vedic period, the pre-valent system, Chattustya During the post Vedic period, the pre-valent system, Chattustya, क्या था? Chattustya था, वो फोर पुरुसार्थ को बोला जाता था, चार पुरुसार्थ को बोला जाता था धर्ण, धर्म, अर्थ, पैसा, काम, एन मोक्षा चार आस्रम हुआ करते थे ब्रहमचर्य, मतलब कि शुरु से लेकर जब तक साधी नहीं गए ब्रहमचर्य साधी हो गई तो ग्रिहस्त जीवन उसके बाद फिर बन प्रस्त, उसके बाद आप जंगल में चले जाओ, मेडिटेट करो, फिर सन्यास ले लो During the Rig Vedic period, Niska क्या था? Niska was an ornament of neck यह अपना गले में पहनने वाला जो है, यह ornament यानि की एक अभुशन था, ठीक है? During the Rig Vedic period, Niska was an ornament of neck Niska in ancient India, Niska in ancient India was gold ornament Niska के शिक्को भी शिक्के भी चले थे, Niska मतलब की gold coin तो Niska जो एंसेंट इंडिया में gold ornament को बोला जाता था During Rig Vedic period, word Niska was used for jewelry, but in the later periods, it was used for the meaning of coin Later period में, coin के तोर पे यूज करने लग गया पहले इसका मतलब jewelry हुआ करता था, later period में इसे, coin की तरह इसको बोला जाने लगा, Niska मतलब coin बोगाज कोई encryption, जो कि 14 सताबदी का एक important encryption इसमें क्या mention किया गया तो the names of Vedic Gods and Goddesses are mentioned in बोगाज कोई encryption बोगाज कोई encryption में Vedic God and Goddesses के नाम जो है mention किया गया That description which tells about the movement of Aryans from Iran to India ठीक है Central Asia यानि कि Iran से आये थे, that encryption जो कि बताता है कि Iran जो है इंडिया में आये थे यह बोगाज कोई, बोगाज कोई है Out of the given names, Sankracharya, Eni Basant, Vivekanand, Balgangadar Tilak Who wrote on the original homeland of the Aryan, तो Balgangadar Tilak ने कहा था कि जो Aryans का original home था वो Arctic region था, Arctic region की theory नो ने दी थी Balgangadar Tilak में The priest associated with King Bideha, Madhava referred in Satpat Brahman was The priest associated with Bideha King Madhava referred in Satpat Brahman was Rishi Gautam Raghu Gana In the post Vedic period, in the post Vedic period, Maha Janpadh which was considered the axis of Aryan culture was Kuru and Panchal In the post Vedic period, Maha Janpadh which was considered the axis of Aryan culture मतलब इसी के आस्पा जो है, Aryan culture धूरी की तरीके से यह काम करता था इसी के एर्दगीर्थ थी, यह थी Kuru and Panchal The word Gautra occurred for the first time in Gautra word जो है यह पहली बार अकर हुआ है, Rig Veda में The word Gautra occurred for the first time in Rig Veda In the Rig Vedic period, people believed mainly in Rig Vedic period में जल जनता थी, mainly विश्वास करती थी Sacrifice यानि की यग्य करने में और rituals में ठीक है, rituals और यग्य यानि की sacrifice में Famous Battle of 10 Kings 10 King को हरायत गया था, ठीक है, जिसे हम 10 राजन वार भी कहते हैं ठीक है, 10 राजन वार ancient time में राजन मतलब king हुआ करता था ठीक है, राजन मतलब king हुआ करता था तो जो famous battle है, 10 राजन या फिर 10 Kings जी से कहते हैं Was fought on the bank of which river, तो ये परूसिनी नदी यानि की रभी नदी Modern name देखे तो रभी नदी के किनारे हुआ था ये लड़ाई The religion of early Vedic Aryans was primarily of worship of nature and yajna जो early Vedic period था, देखे वेदिक period को दो भागम बटा गया Early Vedic और Later Vedic period 1500-1000 वाले period को early Vedic और 1600 वाले period को later Vedic कहा गया तो सवाल कहा है कि in the The religion of early Vedic Aryans was primarily of worship of nature and yajna Out of the given tribes namely Yadu, Puru, Turuvasa, Kikat which is not related to the Panchjana of the Rig Veda Aryan answer was Kikat Out of the given rivers Sindhu, Saraswati, Vitasta, Yamuna which is referred as Matetma, Devitma, Naditma in Rig Vedic period तो यह Saraswati Nadhi को कहा किया है यह most sacred, most sacred जो है Nadhi हुआ करते थे The Panchjana of the Rig Vedic Aryans were Yadu, Puru, Turuvasa, Anu and Drahya The Panchjana of Rig Vedic Aryans were Yadu, Puru, Turuvasa, Anu and Drahya In the ancient period, main livelihood of the Aryans was agriculture In the ancient period, main livelihood of the Aryans was agriculture The word Yava mentioned in Rig Veda is used for agricultural products Barley के लिए यह यह रिज़ता था Yava वेधिक पानी that belong to class of citizens is the rig वेधिक पानी that belong to class of citizens is traders the system of governance equivalent in Vedic ERA was आंसर होगा, descendant monarchy descendant monarchy सभा अफ वेदि के रहा हुआ सभा क्या था सभा जो था, council of minister को सभा कहते थे, और एक समीटी होता था जिसे council of elders कहा करते थे तो सभा और समीटी are called two daughters of प्रजा पती बेदास, that is which बेदा, तो ये अथरो बेदा में सभा और समीटी को दो पुत्रियां कहा गया है प्रजा पती की The Rig Vedic Tribal Assembly associated with judicial function was सभा ठीक है, judicial function जो निवाती थी Rig Vedic Tribal Assembly इसका नाम था सभा Ayurveda, that is science of life, appeared first in Ayurveda, that is science of life, appeared first in Atharavveda Ayurveda, जो है, Atharavveda कही सभा बेदा है Rig Vedic religion was किस तरीके का religion follow करते थे Rig Vedic लोग तो polytheistic थे बहुत सारे भगवान की पूजा करते थे अगनी, इंद्र ऐसे करके सोम, बहुत सारे देवताओं की पूजा करते थे polytheistic थे The largest number of Rig Vedic hymns are devoted to The largest number of Rig Vedic hymns are devoted to Indra The largest number of Rig Vedic hymns are devoted to Indra The second largest number of hymns in Rig Veda belongs to Agni The second largest number of the hymns in Rig Veda belongs to Agni The most popular god of early Vedic Aryans was Indra क्योंकि इनको लेकर 250 hymns लिखे गया है और Agni से लेकर 200 hymns है The war god The war god in the Rig Vedic is regarded as War god Indra को कहते थे ठीक है, war god कौन हुआ करते थे Indra हुआ करते थे War god कौन हुआ करते थे Indra हुआ करते थे The correct statements about the Vedic god Indra are Indra से related correct statement है number one He was the god of thunder and he was the god of rain and he was also the war god 800 BC to 600 BC is related to the era of Brahmin era 800 BC से लेकर 600 BC का जो एरा था वो ब्राह्मनों का एरा था ब्राह्मिन एरा था काहितरी मंत्रा काफी ज़्यादा ब्राह्मनी जन्मूज समय जो है उपर चला गया था जिसके एगेंस्ट में बाकी जन्ता दुखी हो गई थी ठीक है और वह सरे इल इफेक्ट आये थे तो जो है गौतम बुद्धा ने बुद्धिजम जैन के महाबीर ने जैनिजम जैसे कॉंसेप्ट लेके यह लोग आए तो गायतरी मंत्रा इस फाउंड इन विच्बू कांशर हुआ अरिग वेदा गायत्री मंत्रा वा स्कूज़ ब्가ंशू वन्सु मनत्रा अंड वसू बंसु चरित्रा आर इंडिकेटर साभ पुरानास ड ने southern व पुरानाजर टोटन अहारा पुरान है जैना सबसे पुराना विछम제 ना सब्रण शरीमद भगवत गीता गीता जो है और इंदली किस बरने लिखा गया थो इनसीट में लिखा गया तो चेयलिज opened इस महावारत को को से जना जाता है the same itire secrets डाता है the is the दसत्ट सहर स्राय समहिता दैट इस नोन अज निकनेम आफ महाभारता according to Hindu mythology the serpent which offered himself as a rope for churning the ocean is बासुकी बहुत सवाल कुछ रहता है बासुकी जो साप था इसका नाम था उसने अपने आपको जो है समुद्र मंथन चल रहा था the concept of untouchability was put clearly in dharm shastra phase the concept of untouchability कहां प्याया तो ये धर्म shastra का जो phase था वहां प्याया the word Satyamayu Jayate has been taken from which Upanishad तो आपनिशद तो आपनिशद मुंदको उपनिशद Satyamayu Jayate that is taken from Mundakopanishad is engraved on the statement Tamso Ma Jyotir Gamaya was originally mentioned in the statement Tamso Ma Jyotir Gamaya was originally mentioned in Brihadranyak Upanishad Brihadranyak Upanishad the Upanishad which has the literal meaning of white horse the Upanishad which has the literal meaning of white horse is Svetasvatara Upanishad fundamental or basic script of Rig Veda was Brahmih in the Vedic Ritual Hota in the Vedic Ritual Hota is associated with the Rig Veda in the Vedic Ritual Hota is associated with the Rig Veda there is a similarity between Avesta and Rig Veda Avesta is related to which region of world answer hooga Iran Jend Avesta ka naam suna hooga Porsian and all this is a very important book during the Vedic period of world aghanya is mentioned for i began to mention a cow which doesn't start to kill it and that cow them could kill it हτहänderे जमिन दैंडारी सिस्टम को भन करता था कि कि कैसे अगला पॉइंट है इन अर्लियर इघ्ज्फी पिरियेट कि इन अर्लियर इघ् Вेड्फ की पिरियेट वोट वज रूट डिक पिरियेट में पास्टोरी यह सोसाइटी थी और वे रूब यर unexpectedly calculate किया जाता था काउ के टर्म्स में जिसके पाश जतना ज्यादा गाय होता था वह ज्यादा अमीर माना जाता है तो करेक्ट आंसर हो एदर रख दो है कि टोटरल नंब़र एफ संस्कारह तोटरल शरन संस्कारा होते हैं लग जब आदमी जब श्राद होता है ठीक है तो सोल्ला टूटल सराद होते हैं आउट अप गिवेन टर्म नेमली कुला वंसा कोशा गोत्रा विच डज नॉट बिलॉंग टु केटेग्री अब अदर थ्री तो देखें कुल वंस गोत्र ठीक है कुल वंस गोत्र जो है यह आदमी के लीनी मतलब उसक में उसका गोत्र क्या है और उसका जो है वंस क्या है कोश जो है कोश जो है धन से रिलेटेट है तो इस इस केटेग्री में नहीं आता है इन इन एक उनंटेक्स्ट फा इंडियन डुचर रिट इन पेखी निंस रिच का मतलब क्या होता है इसका मतलब हो निचुरल लॉव तूट बेद विदाङ्गा फोलिव लीवली हूड वाज उत कॉल जोलोग वेद विदागा पढ़ाएंगा पढ़ाते थे उन टीचर को क्या कहते कि आ जाता था यह लिवली उड के लिए पढ़ाया जाता जीव को पार्जन के लिए पढ़ाया जाता था आंसर होगा उपाध्या उपाध्या ठीक है चलिए अब बात करेंगे हम बुद्धिजम की बुद्धिजम से रिलेटेट कुछ इंप्पर्टेंट पॉइंटर्स देखते हैं पहला उइंटर है गौतंब ना इसाण ना तो in брwn वह घर से निटले थे उस डिपार्चर को कहा गया महा अभिनिश्क नंथ segunda्व क्ला देख स्थी प्लाघ्ज क्लैन विच वाज़ेटेड़ अग्ण ऑधाव मद्धा सक क्लैन था कोलिया नमने और गौतम बुध्धा के मदर का गान दोस्तोंsınिमति कोलिया क्लाइब से बिलहूंग करती ति कोलिया क्लाइंस कोलिया क्लासर होगा कब गौतब था मधर का जो जो क्लेन था तक बौॉसेड़े घ्र다가 Heaven Nृभि Whoa वह था लूंबनी में इनका प्रजंडे नेपाल में परता है यहां पर जनम हुआ था चाइल्ड हुड नेम औफ गौतम बुद्धा वाज गौतम बुद्धा के बच्पन का नाम सिधार्थ था ठीक है इनका बच्पन का नाम सिधार्थ था एंड इंक्रिप्शन अब गिवन गया है उसमें बताया गया है कि असोग जो है गौतम बुद्धा के बर्थ प्लेस पे पहुंचा था और वह बर्थ प्लेस लूंबनी ठीक है तो मौरियन डाइनिस्टी इस दराइट आंसे आउट अट अट अब गिवन इंक्रिप्शन सफोगा जैसे कि बसाड फिलर इंक्र इंक्रिप्शन दाइट गौतम बुद्धा वस बॉन इन लुंबिनी तो यह रुमिन देप पिलर इंक्रिप्शन नेपाल में पड़ता है लुंबिनी यहां पे जो है बर्थ प्लेस जो है इंडिकेट किया गया है आउट अट अट गिवन किंग इंक्रिप्शन नेमली असो का कनिश्का हर्सा और धरंपाल धरंपाल जो पाल डाइनिस्टी से बिलॉंग करता था विच गिवस इंफॉमिशन दैड़ साक्यमूनी बुद्धा वाज बॉन इन लुंबिनी आंसर होगा मौरियन किंग असो का अभी डिसकस भी किया था कि यह गया था वहां पे असोक जो कुसीनगर से फिवकी ग粉 को शी नगर प्रजेंड युथ्स बर्देश फ्सका है फ्सक्राइस को को शी को शीनगर क आए कर टो कि ने आपिल में उग साराएश्यौडीarmीश घूम्दा सूख महापरि निर्वान को कपो शीनगर इंश मिसें और को शीनगर सिघए को स्योulan 8 Avanti, Gandhara, Kosala and Magada which were associated with the life of Buddha सवाल कह रहा है कि यह जो Kingdoms है, Avanti Kingdom है, Gandhara Kingdom है, Kosal Kingdom है, Magad Kingdom है, which were associated with the life of Buddha, answer होगा Kosal and Magad The last person to get enlightenment from Buddha, Gautam Buddha was, the last person to get enlightenment from Gautam Buddha was answer होगा, Subhada Subhada is the right answer, Subhada The ruler of Suvarn Bhoomi, the ruler of Suvarn Bhoomi who founded a Buddhist monastery at Nalanda and requested Dev Pala through his ambassador to grant five villages for its maintenance was, answer होगा, Balputra Balputra Dev, ठीके Balputra Dev is the right answer, Buddha resided, Buddha resided during the last rainy season of his life in Vaisali, Buddha resided during the last rainy season of his life in Kahape Vaisali The last person converted by Buddha was, answer होगा, Subhada Subhada In Buddhism, the concept of Nirvana Nirvana is best described as Nirvana का मतलब होता है The extension of flame of desire Buddha ने ये teaching दी थी कि संसार में दुख है और दुखों का कारण desire है तो उससे अगर आप मुक्ती पालेते हो तो Nirvana मिल जाता है that the extension of the flame of desire is called Nirvana अलारा कलामा वाज अलारा कलामा पहले जो है टीचर थे पहले टीचर थे गौतम बुद्धा के अलारा कलामा वाज फर्स टीचर अफ गौतम बुद्धा तो महात्मा गेभिस फऌस्ट धम चक्र परवर्तन है यह फिर्चर जैसे फ़र्स सर्मण धम। परवरतना को जह सर्मन के नाम से बूला गया है कि पहला जो इन्होंने अपना सर्मन दिया था ज्यान दिया था वह सारनात में दिया था जिसे हम धम्चक परवर्तना भी कहते हो बुद्धा कोसामबी टूरिंग डूरबवर्वाईम उदयन पहल пыт गुड़ी मोई जो था बुद्धा जो है उसके समय में विजशेंगे होने को सांबी दूरिंग रेन फुद्धियान फर्स्ट बुद्धिस्ट कॉंफरेंस आफ्टर देथ अफ गुद्धा वस प्रिसाइड़ अबर्वाई महाकस्यफ और यह किस ने और्गनाइज कराया था राजा था उस समय अजात सत्रु चारसो तिरासी बीसी में इनका देहान हुआ उसी साल को यह future Buddhist council जो है organized करा दिया अजात सत्रुने अंधर फ्रज्सिटिंशी आफ बसुमित्र बसुमित्रा डाइट विपडन वज पें लाइट वृस्ट कॉंश्य देट विए क्षमफेर्स था बुदट कहूंसिलि कुंडलाओं कसमी ओ अर्गनाइज खिया गया था सब्सक्राइब लगे पर फोर्थ बुद्धिस्ट गांस्ल रिए फोर्थ गुंडल वन कसमीर में हेल किया गया था था और यही पे हीन यान और महायान दो सिक्ट में बट गया बुद्धिसम आउट गिवन ऑप्षंट बुद्धिसम नियाए फिलोसपी योग फिलोसपी और विचशेप्ट त्रीरत्न , तो बुद्ध धम्म त्रीरत्न के पाठ है , जुआ से बुद्धिस्घणजल में त्रीरत्न होते है , थीक है ? संग बुद्ध धमम शिर्प्परि महायान सिक्ट अफ अफ बुद्धिस्म एमजूरिंग द्रेन रेन फ Kamis यह जो चौथी बाध संगती हुई थी वहां पे तो बठी गया था हीन यान और महायान में अंतर यह कि महायान जो है मुर्ति पूजा करने लग गया था ठीक है हीन यान में लोग जो है गौतम बुद्धा को भगवान नहीं मानते थे उनको उनके उपदेशों को फॉलो करते थे लेकिन यहां पे बाद में महायान में मूर्ति पूजा गौतम बुद्धा की बनाके होने लग गई थी ठीक है तो दे करेंट क्रोन लोजिकल ओडर फ सबसे पहले फॉस्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुआ था 483 BC में हुआ था यह हुआ था कहां पर यह राजग्रिह में हुआ था और किसने करवाय था अजाद्सक्रों ने कराया था ठीक है दूसरा जो बुद्ध संगती हुआ था यह हुआ था वैसाली में 383 BC एग्जे 4 BC में ठीक है और चौथा जो है 72 AD में हुआ था जिसे कनिस्क ने करवाया था कुंडल वन कस्मीर में फॉस्ट बुद्धिस्ट काउंसिल वाज और सवाल वही है अंसर हुआ अजाद सत्रू सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल वाज और्गेनाइज़ वाई काला सोख ठीक है इनका जनम हुआ था लुंबिनी में परता है इनको ज्यान की प्राप्ति एक टिपल के पीड़क जिसे बधी ट्री कहते हैं निरंजंणा नदी के किनारे बौध में हुआ था ठेक है फल्गु नदी को ही निरंजना नदी बोलते हैं फर्स्ट प्रीचिंग इन्होंने फर्स्ट सर्मन जिसे कहते हैं सारनाथ में दिया था है ठेक है सारनाथ अलावाद के पास डेथ हिनका हुआ था कूसी नगर में जिसे हम महापरी निर्वान कहते हैं सर्मन जो कि सारनाथ में दिया गया था और इसे महाधिनिस्क्रमन अब बुद्धा के इवेंट को कुछ सिंबल से साइन से दर्साया गया है विल क sır लोटस साइनь न Els से उन जो उनको हुआ था बुधी ट्री से दर्साया गया है and great departure जो है वह और से जब इनोंने घर चोड़ा था महाविनिस क्रमन बोलते हैं घर चोड़ा था जब कि ज्ञान की प्रापति करनी है तो उसे हर से दर्साया गया कर्मापा लामा कर्मापा लामा बिलॉंग तो दिस सेक्ट आफ तिबेतियन बुद्धिजम कर्मापा लामा जो है बिलॉंग करते हैं कंग यूपा कंग यूपा सेक्ट आफ तिबेतियन बुद्धिजम दक करेक्ट स्टेटमेंट वाउट बुद्धार तो चारों करेक्ट है बारे में बताएं कि you can act in lighten गाया यह यह भी साही ऑट इसकारणाड़ बेडिक रिलीजन बेल्कुल साही है इन्हों प्राह्मनीज्ब के इंट में इस्टार्ट किया था कि सनसार में दुख है दुखों का कारण है जिसे डिजायर कहते हैं दुखों का निवारन भी है और दुखों का निवारन के लिए एट फोल्ड पाथ इन्होंने सजेस्ट किया था ठीक है अगला है महाबोधी टेमपल महाबोधी टेमपल बोध गया में लोकेटेड है यह वही जगह है जहां पर पीपल के पेड के नीचे बोधी ट्रीज से कहते है निरंजना नदी के किनारे इनको ग्यान की प्राप्ति हुए थी इनलाइटेंमेंट की प्राप्ति हुए उसके बाद बुद्धा या फिर या फिर बुद्धा कहला है थे बोधी ब्रिक्ष सिचुएटेड इन बोध गया इस दा विच जेनरेशन का अभी करेंट की है तो यह फिफ्ट जेनरेशन अफ इस फैमली का करेंटली वहां पे यह आज भी वहां पे लोकेटेड है बोधी ट्री पांचवा जेनरेशन का यही पर इनको जो है पीपल के पेड़ के नीचे बोधी ट्री के नीचे इनको ज्यान की प्राप्ति हो इती दर टीचिंग सब बुद्धा आर रिलेटेड टू टीचिंग्स क्या है गौतम बुद्धा ने क्या पढ़ाया है तो प्योर्टी एन होलीनेस अफ कंड़क्ट के बारे में यह पढ़ाये हैं ठीक है गौतम बुद्धा ने जो टीचिंग करी है प्योर्टी एन होलीनेस अफ कंड़क्ट के बारे में टीचिंग करी है इन बोध गया बोधी ब्रिक्ष वाज डिप डिस्ट्रॉयड वाई एक बहुत ही अधर्मी आदमी ससांक गोड़ गोड किंग था यह बंगाल का राजा था गोड़ किंगडम का इसने जो है बोधी ट्री को नुक्सान पहुंचाया था डिस्ट्रॉय किया था ससांक इसका सही आन सब्सक्राइब The person who wanted to become the person who wanted to become the leader of the Sangha even during the lifetime of Buddha is आँसरोगा Devदत The person who wanted to become the leader of the Sangha even during the life of Buddha, Buddha जिनदा थे लेकिन यह leader बनना चाते थे देव्दत The person whom Gautam Buddha nominated for the leadership of Buddhist Sangha after his death is किसी को भी इन्होंने जो है nominate नहीं किया था बहला हम नहीं तो कोई नहीं ठीक है कोई भी नहीं नॉमिनेट करके गए थे बट बाद में लोग बने ठीक है लीडर्शिप किया उन्होंने बुद्धिस्ट संग का कि आफ्टर दर महापरी निर्वाना अफ लौड बुद्धा दर फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल वजेल्ड एक चार्स तीरासी बीसी में जैसा की बताया था मैंने अजात सत्रू ने करवाया था महाकस्यप के प्रेसिडेंट्शिप में फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल उसी साल मरे थे यह महापरी निर्वान हुआ था उसी साल जो है इनका पहला बुद्धिस्ट काउंसिल और्गनाइज करा दिया गया तो यह धर्म चक्र परवरतनाक सुद्ध का यह थीम है कि आठ फोल्ड पाथ आपको राइट सम्यक दर्शन सम्यक ज्यान राइट नॉलेज राइट फेथ राइट एक्सरसाइज यह तमाम चीशे बताए गई है द्रू स्टेटमेंट सेवाओ गौतम बुद्धा आर की बिलीव इन कर्म में विश्वास करते थे यह अल्सों बिलीव इन अटेनिंग निर्वाना इन सब में विश्वास करते थे अरलिया सभाम कि में अर्लव वूमयन विश्वास कि सव्वास को क्रिप्टो बुद्धिस्ट भी खाधें आदी संक्राचारे को क्रिप्ट बुद्धिस्ट भी कहा जाता है त्री पितक तीन पितक है इन टीनों को मिला दिया जाता है तो बुद्धिस्ट एक्षेंच्स और यह त्थम पितक जो है कलेक्षणonta sufferer फिलोसोफिकल थिंग का जोग इ मादस जोए घोजा इन ये वी शुद्धी मागव इस ओठरबी सुबूद्धि गोश शुद्धि सुंद१ बुद्ध गोश आंसर वगा बुद्ध गोश है The Buddhist text that contains the rules of monastic life Rules of monastic life है बिने पित्तक में कि क्या क्या rule follow करना पड़ेगा अगर कोई monk बनता है monastic life जीता है संग का life जीता है तो कुछ नियम follow करने होते हैं वो नियम भुक जो है वो विदे पित्तक है The Buddhist literature that contains the Buddha's sermon on the matters of ethics and doctrine तो Buddha's teaching है वो teaching सुत्त पितक में है अभिदम्व पितक जैसा के बताया था यमका belongs to this Buddhist पितक is अभिदम्व पितक and it is about philosophical thing यमका belongs to this Buddhist पितक is अभिदम्व पितक तो तीन पितक होगे बिने पितक, सुत्त पितक और अभिदम्व पितक In ancient Indian Buddhist monasteries In ancient Indian Buddhist monasteries a ceremony that used to be held where confession by monks of their offences committed during their stay in the monasteries in the rainy season is called तो होता कहता कि rainy season में ये लोग अपना नित्य काम नहीं किया करते थे जाके ज्ञान नहीं बाढ़ते थे लोगों को preaching नहीं देते थे तो rainy season तो difficult होता है बारिस होती थी तो ये अपने जो है मुनास्टरी में ही रहते थे बट उस समय जो भी जैसे ज्यादा खा लिया या फिर कुछ बिश्तर पर आराम ज्यादा कर लिया तो उसका जो है ये पास्चा ताप करते थे ठीक है एक ceremony होता था जिसे बोला जाता था पवर्ना ceremony जिसमें जो है वो confess करते थे कि ये ये offense हमने किया है असोक राम ध्यायज चैश्टर पुड्वश्टर भुष सग्रम और। 25…… बिहार केरे धाईन्ट सेच्टेट पर जायंट बुड़धा ऐटी-फित कह बोद गया में यह इस इन जै प्नीजों के दा स्टैच्टिह एटी-फिट अगोल जाइंट बुध्धविड़ोड़ा ऐस राइफ साइट केentes객 कुंपा हमरॊ से बड़ा कुसी नारा that is not connected that is not connected with any incident of lord buddha life is सवाल फिर से सुनिए कहता है कि out of the given stupa sites namely सारनाथ सांची बोध गया कुसी नारा that is not connected with any incident of lord buddha life is सांची सांची का इस्तुफा बाद में मनाया गया था असोग को दिया बनाने का सांची का इस्तुफा थिक है neo buddhism is advocated by neo-buddhism जो है अंभेदकर के द्वारा क्योंकि BR अंभेदकर लाश्म में बुद्धिजम ज्वाइन कर गयت तो niyo जो है बुद्धिजम इन्हों ने प्रोपोगेट किया यदा एड़ो केड़ तो वर्लड वल्ल इस Unstable and transient World is unstable and transient That is related to World is Unstable and transient ये teaching है ये बुद्धिजम की ये teaching है Also known as light of Asia Gautam Buddha को light of Asia भी कहा जाता है Tathagat भी कहा गया है Buddha भी कहा गया है Sir Edwin Arnold's book The light of Asia is based on Sir Edwin Arnold's की book है Light of Asia is based on Lalit Vistar Lalit Vistar The fundamental difference Between हीन यान And महायान सिक्ट भुद्धिजम is Worship of Lord Buddha as a God ठीक है जो मैंने बताया था कि हीन यानी जो थे Gautam Buddha को भगवान नहीं मानते थे Gautam Buddha के teachings को जरूर Follow करते थे But करते हैं in fact आज भी है हीन यानी है महायानी आज भी है But वो Gautam Buddha को भगवान नहीं मानते है जबकि महायानी जो है Gautam Buddha को भगवान मानने लगए और उनकी पूजा करने लगए Gautam Buddha was elevated to the position of God During the period of Kanisq Kanisq का समय था ठीक है जब कुशान डाइनिस्टी हुआ करते थे तो Kanisq के समय चौथी बहुत संगिती भी एप और आज़नाज़ हुए थी कुंडल वन कस्वीर में ओर आज़नाज़ थी और Kanisq के समय जो है बहुत सारा जो है कह सकते हैं कि structural change किया गया structural change किया गया बुदिज्म में जिसमें हीन यान और महायान दो सेक्ट में बुद्धिस्म बट गया हीन यानी जो थे वो गौतम बुद्धा को भगवान नहीं मानते थे उनकी टेचिंग्स को जरूर फॉलो करते थे बट महायानी जो है गौतम बुद्धा को सीधा आइडल वर्शिप के तरीके से सुरू कर दिया हमने भगवान मनना इसलिए इसे गांधार स्टाइल का दोनों का मिक्स्चर है ओल्डेस स्कल्प्चर जो है मूर्ती जो है बुद्धा की वो गांधार स्टाइल की हाला कि बाद में गौतम बुद्धा की मथूरा स्टाइल में भी बहुत सारी मूर्तियां बनी है दे रिलिजन अट लेट लेट फांडेशन अफ आइडल वर्शिप इन कंट्री इस महायान बुद्धिजम दो मूंद्रा दो मुंद्रा विचीज इज रिप्रेजेंटेड बाइज इमेज़ और सार्नाथ फर्स्ट सर्मनेज धर्म चक्रा थिक्टर विच इस एक कामने से एक तेज है एक खुसी है उनके चहरे पर दिखाए गया वह मुद्रा जो है विच रिप्रेजेंटेटर गांधार बुद्धा इमेज आफ सारनाथ सर्मन इस धर्म चक्रा दस्टैंडिंग स्टैच्व गौत्म बुद्धा वाज बिल्ट इन कुशान पिरियोड ठ स्टैंडिंग खड़े होके जो है वातम बुद्धा का भी मूर्ती बनने लगे नहीं तो इन जनरल बैठे हुए रहते थे बैठा हुआ मूर्ती है लौड बुद्धिजम इमेज इस सम्टाइम सोन विथ दा हैंड जेस्चर कॉल्ड भूमी असपर्सा मुद्रा विच सिंब इसमें इससे सिंबलाइज किया गया है कि गौतम बुद्धा यह कहना चाहते हैं कि अर्थ जो है विटनेस करें उनकी प्योरेटी उनकी चैस्टिटी डिस्पाइड टेम्टेशन ओफ मारा सारनात बुद्धा इमेज अफ भूमी इसपर्स मुद्रा विलॉंस टू गुप्त पीरियद गुपतों के समय में बनाया गया गया गुप्त पीरिएड इस तराइट आइट आंसर करेंट मैच्ट पेर आपको देखना है तो परी वरजर का प्रेपरिवर्ज का जो है वह री नंसीयंट एंड वांडर को कहा जाता था कि सर्मना यह मॉंक को कहा जाता था एंड उपासक जो होते थे ले फॉल्वर होते थे बुद्धिज्जम के उनको उपासक रहे तक सर्मना कहा जाते थे जो मॉंक होते तक पूरा सारह नियम फॉलौ किया करते फैंट वही अगर स discipline परी वरजका तो वह रिनन्सियेट होते हैं सब कुछ त्याग करके घूमते फिरते रहते थे वांडरर बन जाते थे सवाल है कि the capital of Mal Republic was यही पे जो है यही पर महा परिनिवान की प्राप्ति हुई थी गौतम बुद्धा को और यह capital Mal Republic का capital है कुछी नगर जिसे कुछी नारा पुराने समय में कहा गया है पावा कि इन पावा एंड कुछी नगर के दो capital हुआ करता था इनका पावा और कुछी नगर आउट अफ गिवन इंपेरर नेमली असोका कनेश का हर्षवर्धन पुस्यमित्र सुंग को कंट्रिबुटेट टूदा एक्स्पैंशन अब बुद्धिजम आंसर होगा यह तीनों असोक तो था ही वह तो गया भी था लुंबिनी में जहां पर जनम हुआ था बुद्धा का वहां पर टैक्स प्री कर दिया और बहुत सारा इस्तूपा भी बनवाया कनिस्क जो है ए नालंदा विश्व विध्यालता बुद्धिजम का वह आगे बढ़े और इसके समय जो है वेन सांग भी आया था जो कि बहुत बड़ा बुद्धिस्ट था और आके यहां पर लर्निंग किया उसने बुद्धिजम का बट्पू से मित्र सूंग एक आर्डेंट जो है ब्राम नालंदा जो है ग्रेट सीट अब बुद्धिस्ट लर्निंग है यहां पर था हुआ करता था अब बुद्धिजम को इबन बक्तियार खिल जी ने बारवी सताब्दी में तहस नहस कर दिया था इन्द महायान बुद्धिजम दब बोधी सत्वा अवलोकी तेश्वरा वाज इसको किस नाम से भी जाना जाता है पद्मपानी लोटस इनों ने होल्ड किया है हाथ में अवलोकी तेश्वरा इनको कहा जाता है तो करेक्ट स्टेटमेंट लोको तर्वदीन सेक्ट वर्ज एन ऑफसूट अफ महा संगी का सेक्ट अफ बुद्धिजम बिल्कुल सही है सेकेंड है अफ बुद्धा बाई महा संग काज फॉस्टर्ड महायान बुद्धिजम दोनों सही है इस्टोरिकल पॉर्शन और किस नाम से जान जाते ही और देखना है आर्य देवा को बुद्धिष फिल्सफर हुआ करते थे जा को दिगनागा कहा जाता था बुद्धिस जो स्कॉलर्स होते थे उनको और बैसनौ स्कॉलर्स को कहा जाता था नाथमुनी बैसनौ जो मतलब बिशनु के उपासक या फिर स्कॉलर होते थे पढ़ाई करते थे उनको कहा जाता था नाथमुनी फिटर्स ऑफ महायान बुद्धिसम आर आइडल वर्षी डी इफिकेशन अफ बुद्धा का जनम होता रहा है ट्री ट्रीदिंग पात बुद्धिस अफ वर्शी पैं रिच्वल्स इसमें आ गया ब्राह्नी जनम वाले बहुत सरे गुन इसमें आ गये नम्र वन जो ग कर थे भोड। इसमें पाने यस अंई हो जाता है बोधी सत्वा डिलेशन को डिले करते थे कि और लोगों को help किया जाए जो भी उनके रास्ते में मिलते हैं उनको preach किया जाए further the largest and most evolved rock cut chatya hall of heenian phase is situated at karli the largest and the most evolved rock cut chatya hall of heenian phase is located at karli the indian buddhist monk who had been sent to china in the first century AD was answer the indian buddhist monk who had been sent to china in the first century AD was nagarjuna buddhist center of learning is ये बहुत बड़ा center है बिक्रम सिला अर्स्ट वाल भागलपूर में current presently भागलपूर में ठीक है और ये इसको भी इवन बक्तियार खिल जी ने तहसनास कर दिया था इसे जो है धर्म पाल ने बनवाया था पाल का सासक था पाल डानस्टी का the doctrine of void that is sunyata the doctrine of void that is sunyata was propounded by the buddhist philosopher answer होगा nagarjun the doctrine of void that is sunyata was propounded by the buddhist philosopher answer होगा nagarjun answer होगा nagarjun अगला सवाल है nagarjuna belongs to which to the buddhist school of तो nagarjun Buddhist school of पर बन गया यह गुजरात में लुकेटेड़ जैनुस एलेड़े नलंदा university was founded during the dynasty of gupta कुमार गुप्त ने इसको found किया था ठीक है कुमार गुप्त ने बनो रहा था और बहुत बड़ी university थी बहुत बड़ी इसकी library थी बताते हैं कि उसकी बुक आज होती न तो इतना सारा research उसमें था कि बहुत help मिलता the founder of Nalanda university was कुमार गुप्ता founder of Nalanda university was कुमार गुप्ता ठीक है गुप्तो का यह सा सकता महेंद्र वर्मन भी कहते हैं इसको the region regions included in the expansion of Buddhist art you expand हुआ इतना ज्यादा Buddhism क्योंकि यह जो था इसकी simplicity बहुत ज्यादा थी कोई भी इसको embrace कर सकता था Buddhist बन सकता था बहुत simple था rituals से अलग था rituals नहीं था इसमें special appeal towards Dalit दलित जो है attract हुए क्योंकि Brahmanism में कहता दलितों को आउटकास्ट कर दिया गया था उनको opportunity मिले इसलिए भी Buddhism आगे आया missionary concept of religion था यह जो है regional language था और जबकि Brahmanism में Sanskrit language था तो Sanskrit जो आजकी देट में English जैसा होता न भौकाली उस समय वह संस्कृत भौकाली हुआ करता था और जो पाली language था बहुत असान था इसलिए जो expansion हुआ काफी ज़्यादा Buddhism का Buddhism started declining in India in the early medieval times Buddhism started declining in India in the early medieval times as Buddha was by that time considered as one of the incarnation of Vishnu and thus become the part of Bastionism Buddhism started declining in India in the early medieval times क्योंकि बुद्धा को जो है उस समय consider किया जाने लग गया था concept incarnation of Vishnu माने जाने लग गया था तो एगेन Brahmanism से जोड दिया गया तो यह ठीक नहीं था और तिरे-दिरे यह decline होने लग गया इसका अपना essence था नहीं जोडना चाहिए था सम्बुदिस्ट रॉप कटकी एफसार कॉल्ट चैट्या वाइल अदर कॉल विहारा जब डिफरेंस तो चैट्या एक हॉल हुआ करता था जिसमें वर्शिप करते थे ठीक है चैट्या एक हॉल वर्शिप होता था तो चैट्या जो होता है वो error of Taoを Collect yoga गॉटा होना विहारा जो होता है वह मतलब रहने की जगह आपिछ और्मिनेnt फॉम अप बश्टियार्ष ईडीरिघेरिंग् तॉस पीरिईटवाज अंसर प्अब बजरिया न बजरिया यान कि जो हमार पाल समय में उत्यoded वो था, the future buddha who is yet to come to save the world will be aansaruga maitriya, future buddha who is yet to come to save the world will be maitriya buddha, maitriya buddha, the early chaitagriha and vihara of the early chaitagriha and vihara of guntu falli which are rocket in nature are located at this village, guntu falli village is located in Andhra Pradesh, Nalanda University was famous in world because of buddhist religious philosophy, buddhist religious philosophy, now Nalanda Mahavihara is famous for what, now Nalanda Mahavihara is famous for pali research center, aansaruga pali research center, now Nalanda Mahavihara is famous for pali research center, the common feature between buddhism and jainism was the common feature between buddhism and jainism was ahinsa, indifference to veda, rejection of rituals the doctrine of monasteriness, the doctrine of momentaryness has been propounded by ansaruga buddha the four noble truths of buddhism in chronological order, buddh has said, there is a suffering, there is a cause of suffering, there is a cause of suffering, cessation ho shakta hai, dukho ka anth kiya ja sakta hai, uske liye eight fold path joh hai follow karna padhega, that is the path leading to cessation of suffering, both jainism and buddhism believed that, kya believe kya dunho na, both jainism and buddhism believed that, philosophy of karma and trans migration of soul, in dunho na viswas kiya, philosophy of karma and trans migration of soul pe viswas kiya, the correct statement about buddhism are, the correct statements about buddhism are, number one, it did not reject caste and class, the correct statements about buddhism are, it did not reject caste and class, it challenged the highest social ranked brahmins, yeh donoh sahih ya, ab dekhenge, jain religions related kuch important pointers, number one, the originator of jain religion was risavdev, rishavdev, jain religion ke pahle tirthangkara thay, risavdev, this liye originator bhi kaha jata hai, total 24 tirthangkara huye, jis mein risavdev important thay, pahle thay, the first tirthangkara of jain religion was risavdev, the first tirthangkara of the jain religion was risavdev, pausnaath jain tirthangkara, pausnaath the jain tirthangkara was associated with answer hoogai, the correct chronological order of jain tirthangkara is, saabse, to sabse pahle dhikhenge, to isme abhinnandan aayenge, 4th e jain tirthangkara thay, phir johai padhm, padhm, prabhu aayenge, 6th e tirthangkara thay, phir aayenge, vimal naath, 13 way and phir aayenge munsi, munisu bratha naath, bese me tirthangkara, mahabir swami was born at, mahabir swami ka janam huwa tha, kundgram, kundalpur, kundgram me in ka janam huwa tha, mahabir swami ka, mahabir jaina breathed his last at pawapuri, in ka johai dihanth ka haan pe huwa tha, aakhri johai saans ka haan bhari thi, yeh pawapuri me bhari thi in hoonne pawapuri me, the word tirthangkara is related to, the word tirthangkara is related to jains, the last one in the order of jain tirthangkara was mahabira, the last one in the order of jain tirthangkara was mahabira, 24 way or aakhri tirthangkara yahi huwa, mahabir swami attained enlightenment on the bank of which river, mahabir swami attained enlightenment on the bank of which river, तो इनको जो है, ज्यान की प्राप्ति जो हुई थी, रिजुपाली का नदी के किनारे हुई थी, रिजुपाली का नदी के किनारे, आंसर होगा, रिजुपाली का river, the salvation place of mahabir ji, mahabir swami ji, the originator of jain religion is located at, आंसर होगा, पावा पूरी, नियर, राजगीर, बिहार, यहां पे इनका धिहान थुआ था, तिर्थंकर और उनके निर्वान प्लेस देखेंगे, नेनों से लेटूणरी रिसवुनात, जोकी इनका निर्वान प्लेस था, अष्ट पद, वसु पुज्या का निर्वान प्लेश था, चमपापूरी, जोकी मुंगेर में पढ़ता है, बिहार में, नेमीनात का जो है यह उर्जा उर्ज यंता में निर्मान प्लेस है महबीर का पॉवपूरी टितंकरा और कोगनिशन, इनको इनको symbolize किया गया है किस symbol से दिखाए गया वह बताना है तो पासनात जो कि 23 तितंकर हुआ करते थे इनका जो शिंबल था स्नेक आदी नात का बुल और महाबीर का लायन तिर्थंकर महाबीर का लायन याद रखिए का महाबीर का पूछा जा सकता है पासनात का भी पूछा जा सकता है महाबीर का है लायन प्लेस एंड रिलेटेड तिर्थंकरा किस प्लेस से कौन से तिर्थंकर बिलॉंग करते थे तो स्रावस्ती से बिलॉंग करते थे तिर्थंकर संभवनात काका नडी से बिलॉंग करते थे सुबीधा नात अयोध्या से बिलॉंग करते थे रिसवनात ठीक है और पभोसा से बिल Hinduism, Islam, that does not trust in the concept of final annihilation of the world is, सवाल फिसे सुनिए, out of the given religions, namely Buddhism, Jainism, Hinduism, Islam, that does not trust in the concept of final annihilation of the world is Jainism, आंसरोगा Jainism, the basic point of Jainism is non-violence, basic point क्या है, Jainism का, वो है non-violence में विश्वास करना, ये ये तो ऐसे हो गए थे, उस एक समय अभी भी हैं कुछ जो ये जारू लगा के चलते हैं सड़क, कोई जो है, छोटा मुटा, छोटा सभी, चीटी भी ना मरें से, ये पनिया वस इसेंप्र सथ का, क्या सथ जानिजम, ये तो ये सब्सक्तला सक ये तो जानिया वाइण, ये तो जानिया मैं कौट हैं Desha सक क्हां जानिया, With reference to religious practice in India, the Sthanak Vasi sect belongs to Jainism. Out of the given options, 12 Angaj, 12 Upangaj, 14 Purvaj, 14 Uppurvaj, which is the earliest book of Jain. Out of the given options, 12 Angaj, 12 Upangaj, 14 Purvaj, and 14 Uppurvaj, which is the earliest earliest Jain book answer, 14 Purvaj, sabse purana 14 Purvaj. The earliest Jain literature was compiled in the language of Ardh Magadhi. ये बार बार सवाल पुछा जाता है, the earliest Jain literature was compiled in the language of Ardh Magadhi. Out of the given places, namely Champa, Pava, Samedh Sikhar, Samedh Sikhar, ठीक है, Uriyanth, that is known as the place of pilgrimage because of the being related to Parsnath, तो ये पासनाथ जो है, Samedh Sikhar, जो की जार्खन में पढ़ता है, पासनाथ की पहाड़ियों में, वहाँ पी ये सिखर located है, और ये place of worship है. Out of the given name, Chandra Prabhu, नाथ मुनी, नेमी, संभव, who was not a Jain तिर्थंकरा, तो नाथ मुनी जो थे, ये कोई Jain तिर्थंकर नहीं हुआ करते थे, नाथ मुनी, अगला है, प्रभासगीरी is a pilgrimous spot of, प्रभासगीरी जो है, प्लिग्रिम स्पोट है, किस से related है, Jain से related है, Jain धर्म से related है, In the Jain religion, the word that is used for complete intellect is, In the Jain religion, the word that is used for complete intellect is, कैवल्या, जब ज्ञान की प्राप्ति होते हैं, तो जीना कहलाते हैं, या फिर कैवल्या कहलाते हैं, जैन में, ठीक है, वही जो है, तथागत कहा गया था बुद्धा को, ठीक है, बुद्ध कहा गया था, The doctrines associated with Jainism are, अनेकांत वाद and स्याद वाद, अनेकांत वाद का मतलब यह है, कि एक चीज को आप ऐसे नहीं बोल सकते, कि यही है, बिलकुल, यही है, नहीं बोल सकते, अनेकांत वाद की थीवरी लगती है, यह भी हो सकता है, यह भी हो सकता है, स्याद वाद, आप स्योर्टी के साथ नहीं कह सकते, कुछ भी, 100% स्योर्ट कुछ नहीं होता है, स्याद वाद रहता है, Probability जिसे करते हैं, Probability वाला कौन से, these are correctly matched, एक तरफ है तिथंकरा, दूसरे तरफ है Cognizance, किस सिंपल से कॉगने, उन को पहचाना जाता है, Cognizance क्या है उनका, तो आदीनात को जो है Cognizance, उनका जो है भूल है, बूल से पहचाना जाता है, मलीनात का है, Water Jar, पासनात का है सनेक बहुत इंपोर्टन पासनात है लायन महावीर बहुत इंपोर्टन है संभवनात का है होर्स संभवनात का है होर्स the doctrine of three jewels right faith, right action and right knowledge is related to teen jewel कहा गया है the doctrine of three jewels right faith, right action and right knowledge is related to answer होगा जैनिजम the doctrine of three jewels right faith, right knowledge and right action is related to जैनिजम the theory of अनुवरता was advocated by अनुवरता की ठीवरी जो है जैनिजम में एड्वोकेट की गई है स्यादवाद की ठीवरी जैनिजम की doctrine है the Jain philosophy holds that the world is created and maintained by the Jain philosophy holds that the world is created and maintained by universal law, Jain philosophy क्या कहती है, Jain philosophy कहती है that the world is created and maintained by universal law out of the given scriptures that is, that is थेरी गथा, अकार्म शुत्रा शुत्र क्रितंगा and ब्रिहत कल्प सुत्रा which is not part of early Jain literature अंसर होगा थेरी गथा थेरी गथा the founder of स्वितांबर क्रीद the founder of स्वितांबर क्रीद during the first partition of the Jain creed was the founder of स्वितांबर क्रीद during the first partition of the Jain creed was अंसर होगा स्थूल बद्रा the first disciple of Lord Mahavira was the first disciple of Lord Mahavira was अंसर होगा स्वितांबरा जो है अंसर होगा यह जैन काउंसिल हुआ था पाठली पुत्रा में first Jain काउंसिल हुआ था पाठली पुत्रा में ठीके पहली Jain काउंसिल दो ही Jain काउंसिल पहली हुई पाठली पुत्रा में और दूसरी हुई थी कहां पे दोस्तों वल्लभी गुजरात में करेक्ट स्टेटमेंट देखना है दा स्वितामबरा कैनन इंक्लूड़ देट टुव अंगाज देखे जैन धम जो है दो भागम बट गया था दो सेक्ट में बट गया था स्वितामबर और दिगंबर वैसे थे जो की स्वेत कपड़े पहनते थे दिगंबर तो बिल्कुल नग नग रहते थे स्वितामबर कैनन इंक्लूड़ देखे टुव अंगाज एक्कॉर्डिंग तो स्वितामबरा ट्रेडिशन दा अंगाज अंगाज वेर कंपाइल एड़ दा काउंसिल हेल्ड़ पाटली पुत्रा दूनों सही है नेक्स्ट है कि करेक्ट स्टेट में देखता है गौतम बुद्धाज मदर वाज प्रिंसेज फ्रम कोलियन डाइनस्टी बिल्कुल सही है पार्सनाथ जो की 23 में तिठंकरा थे विल्कुल सही है इनके पीता जी बनारस से थे तो यह भी बनारस से थे तो अगला पॉइंट है कि आउट अप गिवन स्क्रिप्चर्स थेरी गाथा अकरंग सुत्रा सुत्र कृतंगा और ब्रिहत कल्प सुत्रा सक्रिणों है थेरी का थे यह लेटर लिटरेचर का पार्ट तो फांडर वफ्टामर क्रीड दूरिंग फॉष्टपīशन अब जायन क्रीड वाज तो स्वेत्आमबर के जो फांडर थे वो स्थूल बदरा थे जाएन जो है जैनिजम जो है दो भागों बट गया था स्वेतामबर एं दिगंबर ठीक है तो स्वेतामबर के जो founder थे वो थे स्थूल भद्रा तो फर्स्ट डिसाइपल अफ लॉर्ड महावीरवाज इनका दमाद जमाली स्वेतामबर अगमा वाज फाइनली एडिटेड अट विच जैन काउंसिल आंसर हुगा पाटली पुत्रा तो ये तो हो गया था साइड ता नेक्स्ट फर्स्ट जैन काउंसिल पाटली पुत्रा करेक्ट स्टेटमेंट देखना है तो दो स्वितामबर कैनन इंक्लूड तूइल वंगाज बिल्कुल सही है अगला सवाल भी कवर कर लिया था हमने आगे बठते हैं अकॉर्डिकृण तो जैन दॉक्ट्री विजय स्टेटमेंट साइट्मेंट करेक्ट पहला स्टेटमिंट है the surest way of annihilation karma is to be practiced penance, ठीक है, penance के द्वारा ही, उपने सरीर को कस्ट दे के यह लोग जो है, annihilation पाते थे, नेक्स है, every object, even the smallest particle has a soul, इनकी belief थी, आहिंसा में भी स्वास करते थे, तो आहिंसा के इतने बड़े पुजारक बन गए थे, कि छोटी, चलते भी थे तो जारू लगा के चलते थे, कि चीटी तक ना मर जाए, karma is the bone of the soul and must be ended, ठीक है, ये भी बात सही है, समाधी मारन, समाधी मारन, सले खाना, is related to philosophy that is, समाधी मारन, जिसे सले खाना कहते हैं, it is related to philosophy that is, Jain philosophy, इसी philosophy के तहत, मौरेन डाइनिस्टी के founder, चंद्रगुप नौरे ने भी अपने प्राण त्याग दिये थे, इसे slow starvation कहते हैं, या फिर सले खाना कहते हैं, आजीवक सेक्ट वाज फांड़ेड वाई, वाई, मखाली घोशला, ठीक आजीवक जो सेक्ट था, वाई, मखाली घोशला, ठीक आ आजीवकास, आजीवकास is the right answer, out of the given options, namely Jain, Buddhist, आजीवक, and मिमा सकास, मिमान सकास, which rendered that the fate assigns everything, human is incapable, बोला कि सब कुछ जो है भाग्य है, fate है, human जो है, incapable है, answer होगा आजीवक, आजीवक कैसा मानते थे, आजीवक, अगला है the correctly matched list list आपको बताना है, अचारे और उनके doctrine, तो पसुपत जो है, ये लकुलिसा की जो है, अचारे की doctrine है, सुन ये वाद जो है, doctrine, ये जो है, नगारजुन, नगारजुन की है, जैन भदरवाहु की है, खासकर दिगंबर वाली, and घोशला, जो है, आजीवक सिक्ट के जो है, अच लूदर हाँसे बराबर केप्स जो है, गया के पास बढ़ता है, बिहार में, ये यूज किया करते थे आजीवक संपरदाय के लोग, सेल्टर हाँस के तौर के तरपे, These encryptions inform us about the dedication of these caves to the Ajivakas ये भी सही है, तीनों सही है The famous pilgrimage of Buddhists as well as of Jain in Uttar Pradesh is at The famous pilgrimage of Buddhists as well as Jains in Uttar Pradesh is at Kausambi आंसर होगा Kausambi गुम्तेश्वरा स्टैचू स्रवन बेल गूला का जो है ये एक बहुत बड़ा विसाल स्टैचू है नग नवस्थाम बनाया गया है स्वेताम स्रवन बेल गूला में ये है और इसे किस ने बनवाया था इसे बनवाया था परणायों कर नांटक में पढ़ता है ओह इसलेस्वरा टेमपल इस डेडिकेटइड हो यह एसलेस्वरा टेमपल डेडिकेटेड़ को लोड सीवा को इंडिया's लाजिस्ट बुद्हिष्ट मुनास्ट्री एज recording ऑरुनाचलपद और सी और छॉडप अक्ठो टेंपल से बूट अंडर चंदेल केंग चंदेलों ने बनवाया था, चंदेल किंग ने खुजुराहो टिमपल बनवाय था, इसमें जो है काफी ज़यदा काम वस्था में मुतिया मनी है Maha Mastak Abhishekha Maha Mastak Abhishekha A great religious event is associated with Aancharoka Bahubali Maha Mastak Abhishekha Abhishekha is a great religious event Is associated with Bahubali Bahubali is regarded as the son of Aancharoka 1st Trithankara Risavde Bahubali is regarded as the son of 1st Trithankara Risavde Bahubali Agla Sawal Ab dekhenge Saiv, Bhagwat Aur Religions Basonism and Saivism Se related questions ko dekhenge According to ancient Indian Cosmogenic Ideas According to ancient Indian Cosmogenic Ideas The sequential order of the cycle of Four epochs That is Yuga are According to the ancient Indian Cosmogenic Ideas The sequential order of the cycle of Four epochs are Krita, Treta, Dwapar, and Kali Krita, Treta, Dwapar, and Kali 4 Yuga Out of the given sects Namely Ajivak Ajivak Matmayura Maya Mata Isanava Siva Guru Deva Guru Deva Padhati Which was Siva sect So Siva sect Isanava Matmayura Matmayura अगला अगला सवाल है कि अर्द नारीश्वर अर्द नारीश्वर जिसमे भगवान सीव और परवती का जो हाफ सीव हाफ परवती हैं ये रिप्रेजेंट करता है Union of God with सक्ती Union with Union of God with सक्ती ये परवस्टी 24 नार नर्ष्वर नार जो थे जैव थे और अलवर जो थे वो बैस्निय्जम को भी करते थे ये जब तमील में साूथ में ये मुवमन्मेंट हुआ था नार और अलवर का नार जो ते वो सेव में विश्वास करते थे सीव में विश्वास करते थे और अलवर जो थे वो विश्वास करते थे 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 विश्वास क इस्त प्रिम्दुटान कहुशब्स कि खिए निभुटान कि जुचल थी हमें। ओरे हमेश्यूं से खित수त औरे अन्सरो一下 और झारी से अन्सरो विजल्टान का शरी खितक bajo क्रिम्द ृष्टान का जो fact आटाला का इसा एक्रिस्ट and Krishna is the son of Dev की आंसर होगा च्छांदोग अपनिष्ट The first to worship Vasudeva Krishna was The first to worship Vasudeva Krishna was आंसर होगा भगवताज भागवत होग करते थे जो कि Krishna की पूजा करते थे The deity The deity which is represented in art as holding the flow तो इन्हों बलराम को जानते हैं The Balraam जो हल लेकर घुमते रहते थे हल से ही मार देते थे किसी को भी, the number of forms of bhakti in the bhagvata cult is total 9, the number of forms of bhakti in the bhagvata cult is 9, अब कृष्णु को जो है ना, पार्ट माना जाता है, बिश्नु का, the base nagar encryption of heliodorus is associated with, ये गरूरा पिलर जो है यहाँ पर बनाये गया था, base nagar encryption भी बनाये गया, heliodorus एक बहुत बड़ा जो है, ये बैस्नविजम को follow करने वाला एक ब्यक्ति था, वसुदेव से ये रिलेटेड है, यानि कि विश्नु से रिलेटेड है, the earliest archival evidence related to bhagvata religion is base nagar encryption of heliodorus, base nagar encryption of heliodorus, the earliest known epigraphic evidence of bhagvataism is, the earliest known epigraphic evidence of bhagvataism is, is garuda pillar at base nagar, garuda pillar at base nagar, heliodorus of base nagar encryption was resident of taksh sila का ये निवासी था, heliodorus taksh sila, the incarnation of vishnu that is depicted as saving the earth from the sea is, तो देखा ओगना आपने कि विश्नु जी का बराह का मतलब सुवर का मूँ है और उस पे जो है, दोनों जो है दांत के बीच में धर्ती रखे हुए, वो जो है बराह का उनका रूप है, वो लोग जो बिलीव करते थे वेदा में उनको आस्तिक कहा जाता था और जो बिलीव नहीं करते थे, ऑथेंसिटी अफ वेदा में उनको नास्तिक कहा गया, As a means of liberation that gives equal importance to ज्यान, कर्म, और भक्तिज, As a means of liberation that gives equal importance to ज्यान, कर्म, और भक्तिज, आंसर होगा भगवत गीता, The main education of गीता, गीता का main education क्या है, इसका main education है, निस्कमा कर्म योगा, निस्कमा कर्म योगा, the main education of गीता is निस्कमा कर्म योगा, The doctrine of अपूर्वा is related to मिमानसा, the doctrine of अपूर्वा is related to मिमानसा, Correctly match देखना है, अस्ट ध्याई, ये बहुत बड़े grammar की एक किताब है, अस्ट ध्याई, पानिनी ने लिखी थी, महाबास से अस्ट ध्याई के उपर एक commentary है, ये पतंजली ने लिखी थी, निरुक्ता ये लिखी है, यसका ने और वर्तिका जो है, ये कत्यायन मुनी ने लिखी है, करेक्टली मैच आपको बताना है एक बल्लभाचार्य, पुस्ति मार्ग, रामानुज की है, बिसिस्ट अद्वैत, इसी धान्त है सक्के, माधवाचार्य की सिधान्त है द्वैतवाद, और संकर की है अद्वैतवाद, संकर या संकराचार के थाए, लोकित दर्शन is called Charvak Philosophy, लोकित दर्शन is called Charvak Philosophy, इन प्रस्थांत्रय इन प्रस्थांत्रय इस में ब्रह्म सुत्र है भगत गीता है ठीक है अगला है, the ancient place where the narration of entire Mahabharata was read in conference of 60,000 Harvitt, ये जो है place है, नेमिस्रयन्या, ठीक है, नेमिस्रयन्या, काली का पुरान is associated with सक्तिजम, काली का पुरान ये जो है, ये जो है, associated है, सक्तिजम से, परवती से, सक्ति से, The kand of Ramayan, which describes the first meeting of Rama and Hanumana is, किस्किंधा kand, ठीक है, जिस kand में, Ramayan का ये kand है, जिसमें first meeting, जो है, राम का Hanumana से बताये गया है, ये है किस्किंधा kand, Correct match बताना है, आपको God है, तरफ उसका symbol, God और symbol का जो है, correct match बताना है, सीवा का जो symbol है, वो है, ट्राइडेंट, विश्नु का symbol है, चक्रा, गनेश का symbol है, रोप और नूज, सरस्वती का symbol है, बीना, बीना में लेके बैठी रहती है, अगला सवाल है, रथ यात्रा एट पूरी इस सेलिवेटेद इन दो ओनर रफ, लॉड जगनात के लिए, जो कि एक हिंदू दैती है, विश्नु के ही इंकार्नेशन माने जाते है, लॉड जगनात के लिए रथ यात में जो कुम्भ मेला लगा, वो गुदावरी लदी के किनारे लगा, आउट अप गिवन नेम्स, सिवा, कृष्ना, कामा, लक्ष्मन, हूँ इस कॉल्ड अनंगा, in the context of Indian culture, आंसर होगा, काम, काम देव को अनंगा भी कहा गया, अनंगा, काम देव को, करेक्ट मैच देखना है है, religion और holy places, Jainism जो है पावपूरी यहां पर, यहां पर जो है, महावीर स्वामी का ध्यान्त हुआ था, Hinduism से related, वारण असी है, कासी विश्वनात, Islam से related, मदीना है, मक्का मदीना, Christianity से related है, Vatican City, 6th century BC के political condition अगला हमारा topic है, इसको दिखेंगे, 6th century BC का political condition दिखेंगे, हमारा अ King पर्दियोत जो था यह किस स्टेट का सासक था यह अवंती महाजनपथ का सासक था King पर्द्योत. उदयन उदयन था वत्स का, प्रसेन जित जो महा जनपत का सासक था वो था कोशल से अजयाठ्षतृू अबकॉस मगद का सासक था बिम्भी सार का बेटा था एक तरफ है किंग दूसरे तरफ कैपिटल किंगडम एंड कैपिटल अंग जो की प्रजेंट दे मुंगेर और ब्हागलपूर वाला रीजन है बिहार में यह चंपा इसकी कैपिटल हुआ करती थी एक समय श्लू जनपदों मेंसे महाजनपदों मेंसे एक फार कोशल साकेत जो फीर strangलं या फिर सकी suis सब्सक्राइब के पिलर पे छपी हुए 33 में छपी हुए जिसको कोट पॉएट समंध्र कुप्ता के हरी सेना ने छपवाया था परसद़ती लिखी यह महेंद्र के बारे में कोशल निर्स महेंद्र के बारे में इसमें जिक्र है The epigraphic evidence reveals that under the instruction of Nand king, a kennel was dug in Kalinga ठीके ये जो Kaling में सुदरसन लेक करके है, वहा की चर्चा भी है ठीके, the epigraphic evidence reveals that under instruction of Nand king, a kennel was dug in Kalinga The ancient name of Ujjain was, Ujjain को जो है अवंतिका कहा जाता था, ancient name Ujjain का था वो अवंतिका था Matasya Mahajanpad of 6th century BC was located in, this was located in Rajasthan Matasya Mahajanpad of 6th century BC was located in Rajasthan The ancient cities mentioned in the Mahabharata and Mahabharata both are The ancient cities mentioned in Mahabharata and Mahabharata, जो की Patanjali की रचना थी Mahabharata ये इसमें जो ancient cities की चर्चा है वह माधिमिका और विराटनगर माधिमिका और विराटनगर, विराटनगर किसकी capital हुआ करती थी दोस्तों? Matasya की, Matasya की, आगे बढ़ेंगे अगला सवाल है Matasya Mahajanpad, रायस्थान में लोकेटेड था पाटली पुत्रा वस फाउंडेड वाई अजात सत्रू नहीं होगा या Capital बनाया था उदाइन ने घेरा बंदी जरूर कराई थी अजात सत्रू ने लेकिन आंसर होना चाहिए उदाइन पाटली पुत्रा वस मेड़ कैपिटल और फाउंडेड वाई उदाइन आउट अप देगेवन रूलर्स नेमली चंद्रगुप्त मौर्या असोका चंद्रगुप्त विकर्मादित्य कनिस्का who had made पाटली पुत्रा the capital of his empire first time तो हम जानते चंद्रगुप्त मौर की capital थी पाटली पुत्रा तो चंद्रगुप्त मौर ही होगा और इन सब में पहले सबसे पहले सासक चंद्रगुप्त मौर्या ही थे असोक तो इनके नाती थे चंद्रगुप्त विकर्मादित्य गुप्त वन से थे और कनिस्क तो कुशान से काफी बाद में आया था first century में the legend of Udayan Vasav Dutta is related to Ujjayan Vasav Dutta यह legend था Udayan का Ujjayan से belong करता था first Magadan Empire रोजिन 6th century BC first Magadan Empire Haryak dynasty 6th century BC में रोजिन हुआ था the first Republic of the world which was established in Vaisali was Lichwi पहली Republic दुनिया की world की पहली Republic जो है established रिती कहां पे Vaisali में Lichwiyo की the first Republican system of the world during 6th century BC was located at Vaisali ठेक है दुनिया को सबसे पहले Republic किस ने दिया इंडिया ने बिहार out of the given Buddhist text namely दिग निकाय त्री पितका जिसमें सुत्त पितक मिने पितक अभिदम पितक आता है दीप वन्स और महावंस यह सेलोन यानि के प्रजेंटे सिलंका के थे बुद्धिस टेक्स अंगुत्र निकाय विच फिक्स्टीन महाजनपदा का सबसे पहले 16 maha janpada of the age of maha janpada have often been mentioned in the buddhist literature out of the given janpada namely magad asmak, kamboj, chedi, vatsa which have been mentioned by panini in his book asthidhyai magad asmak and kamboj out of the 16 maha janpada out of the 16 maha janpada 8 were present in modern day Uttar Pradesh these are 16 maha janpadao meh se 8 joh hai Uttar Pradesh meh thay woh hai number one kuru, thik hai merath, dilliyo, thhaneswar wala area number two, panchal, bareli or baduah wala region sursena, braj mandal wala area, bridge wala area vats, prayag raja or banda wala koshal, avad wala area, mall, kusinagar devariya wala region kasi, varanasi wala, chedi, chedi joh tha ye eastern bundelkhand wala region tha asoka vanda avanti maha janpada and merge it into modern empire during the bindusara rule this written by buddh ghos in the text of samanth pasdika text meh likhha gya hai, according to mahabharat, the capital of north panchala was, mahabharat ki mahani hai, capital joh tha, north panchal ka ka haan pe tha, ye capital tha, achi chatra, thik hai, according to mahabharata the capital of north panchala was, achi chatra, haan sarao ka achi chatra, champa was the capital of, champa joh tha, ye present day, joh bhaagalpura mungir meh eek maha janpada first world huwa kata tha, ang, uska yek capital huwa kata tha, champukur, champa nagari, champa, kusinara, kusinagar and pava were the twin capital of mall, joh ki, mallo ka capital tha, kusinara bhi tha, kusinagar jisai kata hai, johan pe buddh ka maha parinirvan huwa, pava, yeh dhoonoh tha capital huwa kata tha, mall ka, joh ki, present day, kusinagar or devariya wala region pe, yeh huwa kata tha, mallya maha janpada, sukti mati, sukti mati, sothi vati was the capital of chedi, sukti mati and sothi vati was the capital of chedi maha janpada, sola maha janpada, chedi maha janpada, uttapada, iska bundel khadwala region, during the period of 16 maha janpada, mathura was the capital of soor sena, the capital of magad was, of course, rajgiri, initially, then pataliputra, initially, rajgiri, maha janpada, which was situated on the bank of river godavari was, godavari nadi ke kinaraya basa tha, asma ka maha janpada, asma ka maha janpada, the initial capital of magadha was, giri vraja, jisai hama rajgiri hai bhi kahta hai, initial capital of magad was, giri vraja, jisai hama rajgiri hai bhi kahta hai, the town configuration of ancient sarawasthi is, the town configuration of ancient sarawasthi is, crescentic, crescentic, chandrasev ka, out of the given cities, namely, giri vraja, rajgiri ha, pataliputra, kawsambi, which was not a capital of magadhan empire, तो, kawsambi, kabhi, magadhan empire ka capital nahi raha hai, जबकि grievers, सबसे पहला, Rajgiri, भी उसी को बोलते है, पाठली पुत्रा, यह सब capital raha hai, magadha, the initial ruler of magadha, who killed his father, inthroning and also killed by his son for the same reason, Ajad Satru, Ajad Satru ko piltr hanta kaha gya, इसके बेटे को भी कहा गया, क्योंकि बिंबी सार की हत्या करके, इसने गद्धी पाई थी, और इसके बेटे ने, Udayan ने इसकी हत्या कर दी और गद्धी पा गया, The name of dynasty of Ajad Satru was Haryak dynasty, Ajad Satru किस dynasty से belong करता था, Ajad Satru belong करता था, Haryak dynasty, The prince who was responsible for the death of his father was Ajad Satru and Udayan, Ajad Satru ने बिंबी सार को मारा और Udayan ने अपने पिता Ajad Satru को मार दिया, तो दोनों जो है, पित रहंता कहे जाते है, Power of Magad was extended over the Malwa region during the reign of Sisu Nag, Sisu Nag is the right answer, The dynasty which ruled over Magad after Nand dynasty was Maure dynasty, आखरी सासक्ता धनानन, नंदो का उसे मार कर, चंदगुत Maure Gaddi के बैठे, The encryption which is the evidence of Nand rulers, The encryption, description which is evidence of Nand rulers, is Hathi Gumpa encryption of Kharvela Urisa का ही है, हाथी Gumpa encryption of Kharvela Urisa, The correct chronological order of Magadhan dynasties, तो सबसे पहले आएगा Hariyak dynasty, founder Bimbisa, Sisu Nag dynasty, Sisu Nag ने found किया Hariyak के बार, फिर नंद dynasty आए, महापदम नंद ने found किया, Maure dynasty चंदगुत Maure ने found किया, Sisu Nag सुंग dynasty आए, पुसे मित्र सुंग ने इसे found किया, The king of Magad, who is known as, who is known as Aparo Parasurama, यह है महापदम नंद, नंद का founder, नंद dynasty का founder, Aparo Parasurama, The founder of Nand dynasty in Magad was, महापदम नंद, इसे एकरट भी कहा गया, एकरट भी कहा गया, सर्वच्छत्रतम्तगा भी कहा गया, सर्वच्छत्वय भी नासक, The region for rise of Buddhism are, Rise of Buddhism कि हुआ कि 6th century BC was a period of great religious upheaval in all parts of the world, उस समय चाइना में भी upheaval आया, इंडिया में भी आया, The Vedic religion had become very complex, Brahmanism rituals काफी ज्यादा height पे थे, तो आम जनता उसे जुड़ नहीं पा रही थी, और alternative धून रही थी, Jeevak the famous physician of the time of the Mahatma Buddha was associated with the court of, Jeevak the court physician was Bimbi Sarka, Jeevak the court physician was Bimbi Sarka, Jeevak the court physician was Bimbi Sarka, जिसको भेजा गया था Mahatma Buddha की सेवा के लिए राजगीर में उस समय रह रह थे, The town of Kalpi is situated on the bank of river, Kalpi the town is situated on the bank of river Yamuna, Ensign places of UP and उसके capital बताने हैं, Ensign places of UP और उसके capital बताने हैं, Kuru, Kuru का जो capital था वो इंदरपरस्त था, पांचालो का capital था, अची चत्रा, कोशल का साकेत, और वद्स का कोशाम्वी, यह कुछ capital जो था आपको याद रखना चाहिए, महा जन्पदा उनकी capital correctly match देखाना है, मतस्य महा जन्पदा जानते थे कि राजस्थान में था, विराट नगर capital, Kuru, इंदरपरस्त, UP में ठेक है, और सूर सेना, एगें UP में, Mathura, अस्मक, पोटन, कोशल, साकेत या फिर सरवस्ति, यह भी UP में, आउट अउट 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 अगुत्तर निकाय, भगवती शुत्रा, अर्थ शास्त्रा, दिग निकाया, विच लिस्ट निकाया, भगवती शुत्रा दोन, अंगुत्तर निकाया, भगवती शुत्रा दोन, The founder of Karnat dynasty was Nanyadev, Karnat dynasty के founder Nanyadev थे, Nanyadev, बहत important, यह बिहार मिथिला रिजन की यह डाइनस्टी हुगा करती थी, Nanyadev इसके founder थे, The last king of Karnat dynasty was Hari Simha Dev, Hari Simha Dev, बहुत बड़ा, यह समाज सुधारक भी थे, बट आखरी सासक बने, unfortunately, Ahat coin और punch mark coins were made up of which metal, Ahat coin जिसे punch mark जिसमें punch mark दिया जाता था, बिलकुल गोल नहीं होता था, The capital of Karnat dynasty was Simrao, capital of Karnat dynasty was Simrao, Kaha tha Karnat dynasty का capital? The answer was Simrao, the true statement about Sreni in ancient India are, The Srenis were an organization of merchants and artisans, the quality of produced goods and their price were determined by Srenis, The Srenis also controlled and conduct of members, the prevalence of Srenis is mentioned in the North as well as South India both Greek invasion, Now next topic is Greek invasion, Greek invasion की बात करते हैं, तो देखे दर पहला point है कि the dynasty ruling over North India, The time of Alexander's invasion was, तो हम जानते हैं कि Alexander एक Greek नागरिक था, ठीक है, मकदुनिया से यह आया था, इसके समय में गदी पे बैठा था, नंदो का सासक, ठीक है धना नंद, तो उस समय नंद dynasty जो थी रूल कर रही थी, मगद पे, नंद dynasty, तो correct answer होगा नंद dynasty, The ruler of Magda was contemporary of Alexander the Great, तो यह वोगा धनानन्द, आखडी सासक था यह धनानन्द, जो कि Alexander के contemporary था, इसने जो है, मतलब इसकी सेना मजबूत थी बट यह आदमी थोड़ा सा ठीक नहीं था, भोग बिलास में डूबा रहता था, आम जंता में इसे लाइक नहीं किया जाता था, बट इसकी सेना इतनी बड़ी थी कि Alexander की सेना जो है मना करने लग गई कि साब उधर तो धनानन्द बैठा है काफी मजबूत है ना, Alexander was in India for how many days, how many years, तो यह नेरली 2 years तक इंडिया में रहा, ठीक है, and he left India in 325 BC, 325 BC में left किया और 323 BC में इसकी बेविलोनिया में मौत हो गई थी, The women of Indian Republic or Kingdom that have taken up arms against Alexander after a large number of soldiers had been killed or wounded in the battlefield was the, यह देखिये हमारी विरांगनाओं की यह कहानी है, कि Alexander ने जब अटक किया तब हमारी विरांगनाओं ने भी, मतलब कुछ कसर नहीं छोड़ा, यह विरांगना थी, मसागा जो है ग्रूप की विरांगना थी, मसागा रिपब्लिक यह फिर कह सकते के किंगडम की यह विरांगनाओं थी, The women of Indian Republic or Kingdom that have taken up arms against Alexander after a large number of its soldiers had been killed or wounded in the battlefield, ठीक है Indian Republic जो है यह मसागा है इसके बहुत सारे सेना को मारा गया था, तो women's ने arms ले लिया था, The regions of Alexander's success in India where? Alexander के success का खासकर North West India में इसने काफी पाट जीता पंजाब होगे रहा, तो इसका क्या region था इसको मतलब कैसे यह सफलता मिली, तो there was no central power in India at that time, विकश हम जानते हैं कि Morian dynasty के बाद ही central power आया था इंडिया में, और उस समय जो था, सब अपने अपने एरिया को रूल कर रहे थे, centralized power नहीं था इंडिया में, number one region, number two, he had a superior army, Alexander के आर्मी काफी superior थी, in terms of military ability क्या सकते हैं, and he was helped by traitorous Indian rulers, जो धोखे बाज Indian rulers थे, बहुत सारे से rulers थे, उन्होंने help किया in fact, कि वाई, थोड़ा सा बचने के चक्कर में, उन्होंने पूरे भारत की लगवा दी, तो यह तीन कारण है, ठीक है, the brave Indian king, whom Alexander defeated on the bank of river Jhelum was, तो Porus ही इसका नाम है, ठीक है, Porus और Alexander के बीच में एक लड़ाई हुई थी, जिसे कहते हाइडेस्पीस की लड़ाई, Battle of Hidespies, Hidespies जेलम नदी का पुराना नाम है, Greek name है, Greek name है, Hidespies जेलम नदी का, ठीक है तो इसे Battle of Hidespies भी कहा जाता है, तो हुआ के एक तरफ, इस नदी के एक तरफ Alexander खड़ा था, दूसरी तरफ Porus की सेना खड़ी थी, पूरस भी तयार था कि आजा बेटा देखते हैं, Alexander जो है, Alexander चाहता था जल्दी क्रॉस करना, लेकिन उस समय नदी में उफान आया हुआ था, फिर फाइनली उफान जब दबा, तो Alexander ने अटेक किया, पूरस मतलब जीत रहा था, जीते जीते हार गया, तो Alexander को यह रियलाइज हुआ, कि पूरस एक आम राजा नहीं था, ठीक है, तो उसने उसको गद्धी वापस कर दिया और बहुत अच्छे से जो है, ट्रीट किया, दे करेक्ली मैज लिस्ट देखिए, यहां पर किंग और डाइनिस्टी है, Demetrius, एगेन एक ग्रीक शासक था Demetrius, यह इंडो-ग्रीक जो है डाइनिस्टी से बिलॉंग करता था, रुद्रदमन यह भी ग्रीक ही था, सका डाइनिस्टी से भी बिलॉंग करता था, Bima Kadfises, कुशानों का फाउंडर था यह कुशान डाइनिस्टी का, और गॉंडो-फेरस यह पल्लाव डाइनिस्टी का फाउंडर था, आउट अउट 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 अप्शन्स नेमली, नियर्चस, ओनेसी स्रीटस, डेमिकस, एरिस्ट्रो बूलस, who had not come to India with Alexander, तो डाइमिकस जो है इंडिया अलेकजेंडर के साथ नहीं आये था, बाकि ये सभी आयते है, ठीके बाकि ये सभी आयते जैसे कि ओनेसी स्रीटस, एरिस्टो बूलस यह आये थे हैं, अब अगला हमराए टॉपिक है मॉर एंपाइर, more empire की बात करें तो यह काफी परतापी empire था centralized power था यह ठीक है पहला centralized power था इंडिया में इसने इंडिया को एजे unit देखने की कोसिस करी है first Indian empire empire की नाम पे कहें है देखे dynasty अलग चीज़ होती है empire अलग चीज़ होती है empire जब मैं बोलता हूँ तो empire एक बड़ा area होता है continent सामिल हो सकता है तो बड़ा empire होता है वह dynasty चुटपुट होती है एक छोटे जगों तक सीमित होती है तो empire in terms of area काफी बड़ा होता है in terms of administration in terms of everything यह bigger picture में आता है so first Indian empire was established by चंद्रगुप्त मौरे with the help of kautily kautily जीने हम चानक के भी कहते हैं ठीक है और किसको हटा के यह गद्दी पे बैठे ते गद्दी पे अटा के बैठे थे धनानंद को out of the given dynasties namely गुप्त, मौरे, बर्धन और कुषान which is India's oldest dynasty भारत की oldest dynasty इनमे से बात करें गुप्त, मौरे, बर्धन और कुषानों में तो मौरे डाइनस्टी जो है इनमे सबसे पुरानी थी क्यों हम जानते हैं मौरे डाइनस्टी जो है 3rd century BC की थी ठीक है 4th century BC की थी और क्योंकि गद्धी पर बैठे थे 322 BC में ठीक है इसका establishment किया था चंद्रगुप्त मौरे ने गुप्तों का 320 AD में जो है इसका जो है मतलब establishment माना जाता वैसे तो स्री गुप्त ने पहले ही कर दिया था बड़ ठीक है झाले था चंद्र गुप्त मौरे फिगर्स परोमीनेंट्ली इंडबुक उफ देखेते एक मुद्रा राक्षास करके एक बूख है जिसका रचैता है विसाखदत विसाखदत ने लिखा है विसाखदत की मौर्य ने और है यह हो पॉटिल्य की मदद से धनानंद को हराया है हटाया है वो हमें जानकारी मिलती है मुद्रा राक्षास से बिसाखदत की मुद्रा राक्षास आउट अब दे गिवन नेम्स विलियम जोन्स वी स्मित आरके मुखर जी डियार भंडार कर तो देखें सेंड्रो कोटस एंड्रो कोटस यह दो नाम जो है ग्रीकों ने इनको दिया है चंद्रो कोटस नाम इसे आइडेंटिफाई किया एक बहुत बड़े हिस्टोरियन विलियम जोन्स ने कि हाँ यह सेंड्रो कोटस जो था यह चंद्रगुप्त मौर्य था अगला सवाल देखते हैं आउट अप गिवन नेम्स प्लीनी जस्टीन स्ट्रैबो मेगाइस्थनीज को मेंसन दे मीटिंग अफ सैंड्रो कोटस यह था जस्टीन जस्टीन ने कहा है ठीक है जस्टीन ने कहा है कोटिल ले वाज प्राइम मिनिस्टर आफ तो देखें हम जानते हैं कि कोटिल ले जो थे यह इनहीं की एक तरीके से कह सकते हैं ब्रें चाइल्ड थे तो आंसर होगा यह प्राइममिनिस्टर थे चंद्रगुप्त महचंपी नेक्स्ट है चानक्या चानक्या को बीसेन competent के नाम से बचपन में जाना ज्वाइब दो नाम जेनरली आप देखते हो कि अर्थसास लिखा है तो एकनॉमिक से सुचते हैं और कन्फूजन भी किया जाता है एक्जाम में आपके ऑप्शन्स देखे एक्जाम में क्या कर देते हैं वो एकनॉमिक दे देंगे ठीक है बेस्ट अनिकनॉमी बेस्ट ऑन पॉलिटी तो यह बेसिकली पॉलिटी के ऊपर भुक है तो हम कह सकते हैं कि जो अर्थसास्त्र वो बुक और प्रिंसिपल ऑफ गौशन्स यानि कि पॉलिटी के ऊपर है एकॉडिंग टू कॉटिल्या अर्थसास्त्रा फॉलोइंग इस करेक्ट तो दो स्टेट्मेंट करेक्ट है कॉटिल्य के अर्थसास कॉटिल्य के अर्थसास बहुत बड़ी रचना है ठीक है और यह दो important इसमें point जो सही है वो है a person could be a slave as a result of judicial punishment if a female slave bore her master a son she was legally free ठीक है अगर मान लिजे के कोई female slave है और अपने master के साथ रह रही है and she got pregnant and delivered boy और जो भी है ठीक है तो वो जो है son की बात की गई है यहां पर तो उसका जो है legally वो slave की category से free हो जाती है out of the given options नेमली जनपदा दुर्गा मित्रा कोशा यह सब जो है यह which is the seventh part of the state according to saptang theory of the state saptang theory जो है estate की यह जो है कोटिले की अर्थसास में mention किया गया है तो which is the seventh part of state जो है यह है मित्रा मित्रा कोटिले अर्थसास डिल्स विट एस्पेक्ट फवाट पॉलिटिकल पॉलिसी यानि की government कैसे चलेगी क्या होगा यह सब के बारे में इसमें बात की जाती है टेक्स्ट एट कैन वी कंपेर्ड तो दे प्रिंस अफ मिसी विली इस कोटिल्या अर्थसास ठीक है सब्सक्राइब के प्रिंस जो है मिसी विली ने लिखी थी तो उसी के कंपेरिजन में हमारी अर्थसास्त्र भी है जिसे कोटिल्य की रचना जो है कहा जाता है कोटिल्य की रचना है इन फैक्ट डाइमेकस केम टू इंडिया डूरिंग दर रिंव जानते कि बिंदु सार जो की चंद्रगुप्त मौरे का बेटा था ठीक है और उसके बाद जो है गद्दी पे भी बैठा था मौरे डाइनिस्टी में तो इसके समय में डाइमेकस जो की एंटियोकस वन का दूत था ये इंडिया आया था और बिंवी सार उसमें गद्दी पे बैठा था चंद्रगुप्ताज पैलेस सिचुएटेट अट पाटली पुत्रा इंद इस मेली मे मिलता है ठीक है और ये कुमहरार में जो है बताते हैं पटना में कुमहरार पाटली पुत्रा में कुमहरार एक जगह है गांधी सेतुपूल से जाने पर ही पड़ता है वहां पे ये वूड का एक जो है महल बना हुआ था ये अब इसके साक्ष मिलते नहीं है क्योंकि वूड तो सड़ जाता है तरी मेंस अफ एंसेंट सिटी विच है बिन फाउंड अट कुमहरार साइट इस पाटली पुत्रा ठीक है पाटली पुत्रा और वही मैं अभी बात कर रहा था कि महल की बात कर रहे थे हम लोग नेक्स बुलंदी बाग वज एन इंसेंट साइट बुलंदी कर regional की बात करें तो डिककन को जीता था चंद्रगुप्त ने चंद्रगुप्त महरे ने ठीक है असोक ने कьютक वार को जीता जो था यह असोक का जो है बेटा था औरुस समय डाइनस्टी जो है वीक पड़ गई थी और यह दो भागों में बढ़ गई थी तो फ qualities को यह वेस्ट्र पार्ट को रूल कर रहा था ह। इस तर्ड पाट को दसरत रूल कर था चंदरुप्त महारे ने हर्स की इसकंद गुप्त की बात करें बिक्रमा देत रिध के बात करें चंद गुप्त अात्र ने जीता था The encryption which proves Chandrugupta's sway over Western India is Junaghadh ka rock encryption है, जोकी Rudra dhaman, जोकी एक गुझरात में यह सासक था उस समय, इसके जो है, Junaghadh ke rock encryption से हमें पता चलता है की Chandrugupta का जोे सासन जो है, वो फैला हुआ था Western India तक, तो कहानी कुछ हैसी है कि सेलुकस निकेटर अलेकजेंडर के बाद गदी पे बिठा दिया गया जेनरल बना के अब तुम्हें जो एरिया जो एलेकजेंडर जीता था जैसे की सिंध और अफगानिस्तान वो तुम्हें देखरेक करना है अलेकजेंडर बिठा के चला गया लेकिन चंद्रगुप्त मौरे को ये बात अच्छी नहीं लगी कि भाई इंडिया में आके ये हमारे ही एरिया में बैठा रहेगा चंद्रगुप्त मौरे ने बोला कि ले बेटा आ रहा हूं मैं और ये पहुचा अपनी सेना लेके हाथी वाथी बहुत ज़्यादा इनके सेना में थे रॉन डाला विल्कुल सेलुकस निकेटर को सेलुकस निकेटर जो है घुटनों पर आ गया वेचरा और फाइनली जो है उसनों अपनी हार स्विकार करी और यही नहीं साथ में बेटी की भी साधी कर दिया चंद्रगुप्त मौरे के साथ ठीक है और एक दूत भेजा मेगा स्थिनी की पाटली पुत्रा में चंद्रगुप्त मौरे के दरबार में जाके बैठेगा नेक्स्ट है चंद्रगुप्त मौरे डिफिटेट सेलुकस निकेटर इन दे यर इंडियोन histori में बड़ा नाम है जिसे भारत का नेपोलियन भी का जाता है ठीक है संद्रगुप्त को हलांकि यह बात तरह है कि मुझे अचछा नहीं लगता कि इसे भारत काने पोलियन का जाता है श्यली नेपोलियन हो कहा जाना Τ्य है जो भी thành बेन का जहां का भी था वहां का उसे समुंद्र गुपता कहा जाना चाहिए खेर तो उस समय जो था धननजया जो था वह समुंद्र गुपता के समय कंटेंप्रोरी मतलब उसके समकाली ने किंग था ये कुसल पूरा किंगडम से बिलॉंग करता था इसको हराया था बेसिकली समुंद्र गुपता ने ये जितने भी हैं इनको हराया था समुंद्र गुपता ने नील राजा ये अवमुकता किंगडम का राजा था उस समय और उग्रसेना ये पलका किंगडम का राजा था और विश्नु गोपा य नाची का यह राजा था, इन सब को हराया था, समुन्द गुपता ने, ठीक है, तो साउथ के यह कॉन्क्विस्ट जो है, इसमें जो हराया था, और इनको जो हरा के इनका राजपाथ वापस लोटा दिया था, बस बोला था कि मेरी चलेगी, मेरी मानना, ठीक है, नेक्स्ट है, तो जिए भी है, तो असो की नीटियां काफी अच्छी थी, धह मत थी, और राजपाथ नीटि भी काफी इंपॉर्टेंट है, तो असोक की नीती इतनी important थी कि आज भी हम देख सकते हैं कि असोक का stump आज भी हमारा national emblem है और असोक की बहुत सारी नीतियां आज भी सरकार follow करती है Out of the given territories नेमली अफ़कानिस्तान, बिहार, सिरलंका and कलिंगा which was not a part of असोका's empire अफगानिस्तान, बिहार, सिरलंका and कलिंगा तो देखे कलिंग की तो लड़ाई में जीता ही था और काफी bloodshed हुआ था 266 BC में लड़ाई हुई थी और उस लड़ाई के बाद हिर्दय परिवर्तन हो गया था असोक का बाकी जो है जैसे कि बिहार में तो यह mainly चंद्रगुप्त मौरे का establishment ही था पाटली पुत्रा तो इनकी जो है राजधानी ही हुआ करती थी ठीक है अफगानिस्तान में मैंने बताया था कि चंद्रगुप्त मौरे ने इसे जीत लिया था से लुकस निगेटर को हराकर तो यह पार्ट ही था असोक के समय तो कह सकते हैं कि असोक के समय स्रिलंका नहीत एक का पार्ट है का आट अवड़ कि दिवन इंक्रव्डें सपक शुका नेमली थोर्ड मेजर याफ इडिक्ट सेंड मेजर राह इडिक्ट नाइन इसमेजर अंजर अंड इडिक्ट फॉर्स पिलर इंक्रिप्शन वीच मेंसन देश्क्रिप्शन अब संप सौथ kingdom तो यह से साउथ इंडियन kingdom में जो है इनका जो है मेंस जिसमें चोल चेर पांडिया को जो है boundary बताया गया है ठीक है बैसिकली उस सेकेंड में मेजर रॉक इडिक्ट में बताया गया है कि moral empire और चोल चेर पांडिया वाली जो है boundary है ठीक है उधर जो है वो independence आ सक है बाकी जो सब भारत था वो पूरा included था असोक के समय next है इंडिया's first hospital and herbal gardens were built by इंडिया का पहला hospital or herbal garden बनाया गया था असोका के द्वरा इंडिया's first herbal garden and hospitals was built by were built by असोका in spite of being Buddhist असोका did not leave belief in Hinduism validation of this fact is देखिए कुछ चीजों का fact मिलना बहुत जरूरी है वो कैसे पता चलेगा कि भाई Buddhist होने के उसने convert तो कर लिया था उप गुप्त के द्वारा इसे convert किया गया था जो कि एक Buddhist monk था उस समय असोक को Buddhist बना दिया गया था बट अपना Hinduism का बिलीफ नहीं इसने छोड़ाता यह हमें validation मिलता है जो इसको उपनाम दिया गया है देवनाम प्रिया का देवनाम प्रिया का तो देव देख लो यहां से जो है Hinduism को दिखाता है यह तो इंपोर्टेंट है नेक्स्ट है the source that mentioned the occurrences of third Buddhist council during the reign of Asuka तो यह 250 BC में third Buddhist council organized किया था असोका ने और इसका जो है source हमें मिलता है दीप बंसा और महावंसा जो की सेलोन modern day modern day सिलंका को सेलोन कहा जाता था उस समय यहां का जो है Buddhist text है यह Buddhist council during the reign of Asuka was held at यह पाटली पुत्रा में हुआ था और मोगली पुत्त तीसा ने इसे presidency किया था ठीक है Buddhist council जो है यह असोगा के समय हुआ था पाटली पुत्रा में मोगली पुत्त तीसा ने इसे presidency इसको किया था the moral rulers who were the followers of Buddhism moral rulers की बात करें तो काफी important moral rulers है जैसे कि चंदरगुप्त मोरे जो कि जैन को follow करते थे बिंदु सार यह आजीवक संपरदाय को follow करते थे उसके बाद असोग उनके बेटे यह बुद्ध को follow करते थे Buddhism को और असोग का बेटा था मोरेन पीरियट की तो administration के important officers हुआ करते थे यह मोरेन administration के राजुकास राजुकास यह कर जो है collector modern day collector होता है न वैसे यह officer थे collection of taxes इनका काम था सरत्वाहा वाज सरत्वाहा वाज convoy of merchants सरत्वाह सारती से बना हुआ ठीक है सरत्वाह वाज convoy of merchants ठीक है जो merchants को कोई convoy जाता था तो उससे modern period में जो है सरत्वाह करते हैं कहते थे तो merchants मतलब की जो बैपारी लोग का group जाता होगा न उसको सरत्वाह कहा जाता था out of given official names namely अग्र कि अग्रहरी का युक्ता प्रदेश का राजुका विच व्च वाज नॉट पार्ट अ उप्मौरें के गणुठ देखर ये सब था ठीक है सारनात जो है पिलर असुका ने बनवाया था सारनात पिलर वारा नसी में सारनात पिलर अगला देखते हैं आँट अबब गिवन उप्सों नेमली अमरावती भरूत सांची शारनात विच इस एजिए ढwright पूस तूले की उ पिलर था पदोफिक न है बरूट में भी स्थूपा काफी ठीक टाक था बड़ वह भी इतना जब्धर नहीं उपाया, सारणात का थी था सांची का सबसे भब्ध स्थूपा हुआ करता था, सांची स्थूपा वज चुन्सटरूपा असोका ने बहुत सारे स्थूप बनाये थे क्योंकि बुद्धिजम इंब्रेस कर लिया था और बुद्धिजम में स्थूपा का काफ़ी इंपोर्टेंट रोल है चिक है तो यह बहुत सारे स्थूपा जो है इसने बनवाया था तो करेक्टली मैच लिस्ट की बात करें तो एक तरफ है प्लेस दूसरे तरफ है मॉनुमेंट्स और उसके रिमेंस या फे रियोन्स, तो कौसाम्भी में गोसित-Rama मुनास्ट्री के मॉनुमЕंट मिलता है, QUEUSICH Cara में आपको मिलेगा रामा भर इस्थूपा, ठीक है बुद्धि visited the places and followed the route in the course of pilgrimage तो basically ये उस समय बुद्ध से सवस्ति भी असोक गये थे तो यह जो प्लेसेज हैं बुध सर्किट से रिलेटेट बुध के जो है कह सकते हैं कि चरन यहाँ पर पड़े हुए हैं नेक्स्ट है लेंग्वेज यूज़ इन्दे इंक्रिप्शन ऊप अपर सोका इस लेंग्वेज यूज़ इन दे इंक्रिप् 1737 में जेम्स प्रिंसिप ने किया था ठीक है कि ये ब्राम्ही लिपी की है और प्रकिर्थ लेंग्वेज यूज होता था असोक अपने इंक्रिप्शन में यूज करते थे ठीक है उनके पिलर इंक्रिप्शन हो गए रॉक एडिक्ट्स हो गए आउट अपने की तक गडिप्शन में और आर्मेइक करिणी वाला जो है सावाजगड़ी वाला ये खरुष्ट्री में हुआ कर था ठीक है अगला है दो अर्लिएस्ट इंक्रिप्शन ऑन स्टून वाजिन दे लैंग्वेज अफ वाट तुम जानते कि अर्लिएस्ट इंक्रिप्शन जो है वह सोगा कही है इस्टून पर इन्हों ने पर अच्थी नंधनगरी विच वह रिटीन पूर्म राइट्व लिफ रिखा जाता है खरुष्टी ठीक के लफ़ रूट तो राइट ब्रॉट ब्रामी राइट व्रॉट टो लेफ्ट कर थो घरॉट्रूष्ट्री वीच्रिप्वेट वस्ट अ पूमिश्परद उस्टॉ तैबलेट्स, किस ने डिसाइफर किया, जेम्स प्रिंसप ने, फर्स्ट स्कॉलर वो रीड असोकन एडिक्ट को पढ़ने वा ले, जेम्स प्रिंसप, एक बिटेस जो है, एक एंप्लोयर था, employed her in fact pre-asokan brahmi script was founded at pre-asokan brahmi script was founded at anuradhapuram anuradhapuram इसका सही आंसर हो next है the name by which asoka is referred to in his encryption is priyadasi priyadasi devnaam pia ऐसे इसको जो है नाम दिये गये है मतलब reference के तौर पर asoka एक ही जगह लिखा गया है खेर out of the given kings namely चंद्रगुप्त मौरे असोका, समुंद्रगुप्त हर सवर्धन who has been mentioned as piyadasi and devnaam pia encryptions तो ये असोका को जो है piyadasi या devnaam pia mention किया गया है as a encryption में तो devnaam pia हम जानते हैं कि hinduism को ये दिखाता है the true statement regarding asokan stone pillars are तो यहाँ पर तीन आपको statement सही दिख रहे हैं these are highly polished ये असोक के pillar जो stone pillar थे polished किये गये थे चमकते हैं बहुत आज भी चमकते हैं these are monolithic मतलब एक ही stone से ये बना दिया जाता था बड़ा stone लाते थे और एक ही stone से ये बना दिया जाता था तो आप सूचिये कितना मुश्किल काम था ये the shaft of pillar is tapering in the safe ठीक है shaft of pillar जो था tapered safe का हुआ करता था मतलब ये है ना ये pillar हो गया shaft आपको जो होगा tapering safe का था आउट अप गिवन एडिक्ट्स नेमली कल्सी रुमिन देई special कलिंगा एडिक्ट मस्की which mentioned the personal name of असुका तो मस्की एक मात्र ऐसा एडिक्ट है ठीक है जहां पे encryption जो ऐसा मस्की एक एडिक्ट है जहां पे असुक को असुक कहा गया है असुक को असुक कहा गया है नहीं तो कहीं देव नाम पिया कहीं पिया दासी ऐसे इनका नाम यूज हुआ है अगला सवाल है कि out of the given encryptions नेमली गुजरा अहरूरा अहरूरा ब्रामगिरी सारनात विच कंटें दर नेम अफ असुका आंसर होगा Gujarat incription तो रूमिन देई पिलर असोका वाज पूट प्व to mark बर्थव बुद्धा रूमिन देई पिलर इनकेट्विप्शन यह लूमिनी में है रूमिन देई पिलर इनकेट्विप्शन और यहां पे जब असोका विजट किया था कि वहाई बुद्ध जहां जन में हैं, वहां मुझे जाना है, वहां पर जाके रुमिन देटी पिलर बना दिया, ठेक है तो ये जो है, इसलिए बनाएगा है क्योंकि वहां पर बर्थ अब बुद्धा हुगा था, मंदसोर इंक्रिप्शन इस रिलेटेड टू, मंदसोर इंक्रिप्शन जो है दोस्तों, असोका से रिलेटेड नहीं है, कुमार गुप्त, वन से रिलेटेड है, जो कि गुप्तो का सा सकता, मंदसोर इंक्रिप्शन, तक्छे सीला कॉपर प्लेट इंक्रिप्शन इस रिलेटे आंसर होगा समुंद्र गुप्ता एरन जो है यह जगह पढ़ता है मध्यपर्देश में एरन इंक्रिप्षन जो है समुंद्र गुप्ता जो कि गुप्तों का सासक था और चंद्र गुप्त बन का बेटा था यह है दातिया डिसटिक अफ मध्यपर्देश में पढ़ता है तो ऑनली पिलर उन डिकले हैं इंप्र आपके एकजाम में बहुत बार आया है और आहएगा भी ठीक है जिस भी चीज की तैयरी कर रहे हो आप तो only pillar on which Ahoka declares himself as emperor of Magda एक ही pillar है Magda का emperor तो थे ही लेकिन एक ही pillar में बोला कि मैं Magda का emperor हूँ ये था भाबरू pillar कलसी is famous for कलसी में rock edict है Ahoka का rock edict है ये कलसी जो है उत्राखंड में पढ़ता है ठीक है the place in उत्राखंड where a copy of emperor Ahoka's rock edict have been discovered is कलसी देरादून district में उत्राखंड में out of the given relief sculpture encryptions namely कंगन हली, सांची, सहबाजगडी, Sohogura in which Ranyu Ahoka that is King Ahoka is mentioned along with the stone portrait of Ahoka आंसर होगा Kangana Halli Kangana Halli Ahokaan rock edict that describes the victory and injuries of कलिंग वार कि भाई बहुत इंजरी होगा, एक लाग से जादा लोग मारे गए इससे कहीं जादा लोग घायल हुए ये rock edict है rock edict 13 जिसमें कलिंग वार के बारे में में इंसन किया गया है जो 261 BC में लड़ा गया था The accounts of कलिंग वार is known to us by the rock edict 13 rock edict 13 The asokan encryption that is devoted to the principle of religious tolerance completely सवाल फिर से सुनिए The asokan encryption that is devoted to the principle of religious tolerance completely Asoka जो बोलते थे कि religious tolerance होना चाहिए ऐसा नहीं कि जैन को आप सता होगे ब्रामन को सता होगे बुद्धिष्ट को प्रमोट करोगे ऐसा नहीं सब साथ रहें टोलरेंस हो सहिजनूता बनी रहे ये rock edict 12 में बोला गया है Asoka speaks of religious synthesis in his rock edict again's answer is same rock edict 12 rock edict 12 out of the given rulers namely Asoka, Samundra Gupta, Harsuwardhana and Krishnadev Raya who advised his subjects through this following encryption whosoever praises his religious sect or blames that sect out of the excessive devotion to his own sect with the view of glorifying his own sect he rather injures his own very severely ये कहने का मतलब है कि जो भी बंदा है जो अपनी religious जो भी belief को sect को belong करता है उसे praise करे कि उसकी परसंसा करे और दूसरे के sect की जो है बुराई करे कि भाई वो धर्म अच्छा महीं है out of the excessive devotion to his own sect कि भाई उसको एक mania हो गया है कि मेरा ही धर्म महान है with the view of glorifying his own sect he rather injures own sect very severely ये कहा था असोका ने वही जो है रॉकिडिक 12 की बात है ये the central point of असोका जो धम्मा असोक की एक नीती थी धम ठीक है धम नीती मतलब एक जनरल इंस्ट्रक्शन के तरी कह सकते हो कि आम जो है जीवन में कुछ points होने चाहिए कि उसको follow करें तो जीवन अच्छा होने तो ये धम्मनीती थी it was a policy of peace non-violence and religious tolerance जो central point था धम्मनीती का जिसमें असोका ने कहा कि सब बड़ों की आदर करनी चाहिए ये पसू की बली नहीं करनी चाहिए ठीक है और ब्रामहन की रिस्पेक्ट करनी चाहिए चोरी नहीं करना चाहिए बहुत बातें सिखाई है थी तो ये policy of peace था non-violence के बारे में बताया religious tolerance के बारे में central ये points थे असोकन major rock edict which tells us about the संगम kingdom includes rock edict water संगम kingdom के बारे में असोकन के major rock edict है वह है rock edict 2 and rock edict 13 rock edict 13 में killing war भी mentioned है संगम period के बारे में भी kingdom के बारे में भी mentioned किया गया है site of asokas major rock edict और उसके location एक तरफ दूसरे मैच करना है धौली जो है major rock edict है ये उडिसा में पढ़ता है धौली ऐसा सवाल पूछा जा सकता है कि वह ये वाला major rock edict जो है कहां पर पढ़ता है धौली जैसे पूछले तो वह उडिसा में पढ़ता है इरा गुड़ी इरा गुड़ी साउत का है तो आंद्रप्रदेश में है जगवड़ा जगाड़ा जगाड़ा जो है उडिसा कल्सी उत्रकन आउट अप तक गिवन साउथ इंडियन किंग्डम्स नेमली चोल, पांडया, सतिया, पुत्त, सतवाहना विच इस नॉट मेंसें इन असोकन इंक्रिप्शन असोकन इंक्रिप्शन के 2nd रॉक एडिक्ट और 13th रॉक एडिक्ट में संगम किंग्डम के बारे में बताया गया है तो साथवाहनों के बारे में इसके बारे में जिक्र नहीं है बाकी जो चोल, पांडया और सतिया, पुत्त के बारे में जिक्र है आउट अफ दे गिवन इंक्रिप्शन सफ पासोकर नेमली रॉक एडिक्ट 1, पिलर एडिक्ट 5, रॉक एडिक्ट 9, रॉक एडिक्ट 11, विच बैंस अनिमल सक्रिफाइस उन सर्टें फिस्टिव गैधरिंग्स, तो यह पिलर एडिक्ट 5 में बोला गया है कि कही ना कही धम मनेती का पार्ट था यह में कि एडिक्ट 9, पसू बली नहीं अनिया है, यह पिलर एडिक्ट 5 में जो है, थिक है, टॉलमी, नेक्स्ट है, टॉलमी फिलाडेलफास, टॉलमी फिलाडेलफास, हूँ हैड डिप्लोमेटिक रिलेशन्स with Asoka, वास किंग फ विच प्लैस, टॉलम इसका दूत भी आया था असोक के बाप के समय में बिंदुसार के समय में तो टॉल्मी फिलाडेलफस जो था यह एजिप्ट का किंग था और इसके कि दिप्लोमेटिक येलेशंस थे असोक निदुसूला मैय कंटिंपोरड फछोगा लेजिप्ट ।ॉल्माय जो कंटिंपोर यूलर था वसमय व्ल्ड में एजिप्ट हूए यूलर अपडद फियवें डाइनेस्टिस नेमली चॉला गुप्ता मॉर्य नामंग्य पलव को झे स बेटिक रिलेस्थ इस इंड दिस्टेंट कंट्रीज लाइग सीर्या एंड एजिप्ट जानते हैं कि सीर्या से भी संबंध था डाइनिश्यस दािमेकर साया था यहां सीर्या से एंटियोकस वन का दूद था बिंदू सार के समय में आया था तो मौर एक किंग्डम सेंड का संबंध था एजिप्ट में हम देखा हमने कि टॉलमी फिला डेलफस जो है अपना दूद रिलेशन सिप बना के रखा था असोका के साथ इंचेंट इंडियन रिकार्ट यहीं फिलाइज जो डिक टॉलिक ट्राइसिस इन इन दे कंट्री यह हमें पता चलता है सवहगोरा कॉपर प्लेट इंक्रिप्शन से कि भाई कई बार हो सकता है कि फूट ग्रेइन की कमी के वज़े से क्राइसिस हो सकती है उसे प्रिजॉर्व करना बहुत जरूरी है तो यह एक फूड ग्रेइन से रिलेड़ेड अर्लियस रॉयल ओडर था यह यह सहगोड़ा कॉपर प्लेट इंक्रिप्शन है कि दग्रेक्ट स्टेट्मेंट सार देखिए स्टेट्मेंट जो कर्रेक्ट है वह है असो का एनेक्स किया था कलिंगा को 261 बीसी में लडाई के बाद काफी ज़्यादा जो है खून बहा था यहां पर तूद मॉरे ने पार कलिंगा कंट्रोल द लैंड और सी रूट्स तो सा यह उडिशा में जो है modern day उडिशा में पढ़ता है कलिंगा उस समय यह कलिंगा बोलते थे उडिशा को most of the part of कलिंगा उडिशा जो है कलिंग में हुआ करता था और यह इसलिए important था क्योंकि यह main route पर पढ़ता था south जाने के लिए और असो का चाहता था कि मैं इसको control कर लू the true statement is the mauric kings did not bestow land granted grants on a religious basis ठीक है यही true है कि जो है maurian kings जो थे वो land grants नहीं करते थे religious basis के तौर पर किन्हों ने जैसे ब्राह्मनों को land दे दिया ऐसे land grant नहीं होगा करता था कलिंगाज victory is mentioned in draw credit 13 very famous यह तो important है star लगा लो पूछा जाएगा in moran period tax evasion was punished with death बहुत harsh penalty थी जो tax की चोरी करता था moran period में उसको मौत की सजा दी जाती थी मौत की सजा दी जाती थी अगला है famous greek ambassador Megasthenes come to the court of which king यह से लुकस निकेटर का से लुकस निकेटर का यह दूत था जिसे चंद्रगुप्त मौरे ने हराया था तो यह चंद्रगुप्त मौरे के court में आया था Megasthenes was the ambassador of silucus necator Megasthenes divided the Indian society in उस समय यह पाटली पुत्रा में आया और जो वहां की society थी इंडिया की society थी साथ category में बाट दिया जिसमें वकील थे जिसमें वेपारी थे जिसमें फार्मर्स थे यह ऐसे category में बाटा थे तो sources that state that there was no slavery in Saint India तो Megasthenes की famous रचना है Indica Indica यह जो है Megasthenes की रचना है जो की original form में तो available नहीं है book नहीं पिजर्फ हो पाया बट इसके जो extracts जो है different books से लिए गया है तो Megasthenes की Indica जो है main source है जहां पर बोला गया कि state में उस समय किसी भी प्रकार की slavery नहीं थी भारत में the division of Moran Society into seven classes is particularly mentioned in Megasthenes की Indica में Megasthenes की Indica में the description of the administration of partly putra जिसमें बताया गया कि 30 members का एक पांच-पांच करके जो है committee बनाया गया था और यह जो है committee सासन करती थी ठीक है administration चलाती थी इंडिका में बात लिखी गई है partly putra के administration के लिए the source that gives a detailed account of city administration of Moria was Megasthenes का Indica Megasthenes का Indica the name of Megasthenes book is Indica Indica was originally written by Megasthenes ठीक है originally किसने लिखा था Megasthenes था the true statement regarding partly putra the capital of the Magad kingdom is partly putra हम जानते हैं कि Magad kingdom का capital था पहले अलाकी राजगीर या फिर गिडी ब्रज जी से कहते हैं वह करता था बट बाद में partly putra बन गया था तो इसके बारे में correct statement जो है वो है partly putra was surrounded by rivers ganga in the north and by rivers sown in the west तो दो नदियों के confluence पर ये बसा हुआ है ठीक है पाटले putra के north में ganga है और west में देखोगे तो sown नदी है तो इसलिए जो एक natural ये बेडा बनाती है अधिक करेक्ट statement हरी सेना हरी सेना जो था ये court poet था किसका ये court पोई था चंद समुंद्र गुपता का गुपतो के period का था ये और हरी सेना ने अलहाबाद की प्रयाग प्रसस्ती लिखी है तो पिलर पे 33 लाइन में समुंद्र गुपता का जिक्र किया गया है इसी के द्वारा he was also the author of प्रयाग प्रसस्ती बिल्कुल सही है ये अलहाबाद के पिलर पे लिखा गया है तो दोनों बाते सही है the correct statement about Moran Kings is Moran King की बात करें तो correct statement है कि they developed culture, art, literature, provincial, division, kingship to hindukus इस सभी बाते सही है भागा एन बाली ये taxes हुआ करते थे sources of revenue हुआ करते थे भागा जो था वो एक तरीके से कह सकते है कि farmers पे tax था जो भी produce करोग उसका भाग देना पड़ेगा आपको तो source of revenue ये हुआ करता था land revenue land revenue which was the who was the chief source which was the chief source of income during Moran period was collected by the officer जो बंदा जो officer collect करता था land revenue को जो की main कह सकते है chief source कह सकते है income का उसका नाम क्या था क्या बोला जाता था उसको बोला जाता था सीता ध्यक्च बोला जाता था the official agronomai the official agronomai during Moran age was related to the field of construction of roads सीता सीता जो था in the Moran period ये क्या था सीता बेसिकली revenue collection होता था crown land मतलब कि जो राजा का राज का जो पा लेंड होता था जैसे कि सरकारी जमीन कहते है ना उस समय Moran period में सरकारी जमीन कह सकते हो कि किंग की जमीन हो ठीक हो empire की जमीन उससे जो revenue आता था उससे सीता कहा जाता इन Moran period प्रनयाम वाज प्रनयाम जो था ये इमर्जेंसी टेक्स था मोरएन पीरियड में जो प्रनयाम था वो इमर्जेंसी टेक्स था आज की दिए प्रनयाम करते हो तो क्या करते हो ब्रीधिंग exercise करते हो खैर आउट आउट अप गिवेन औप्संस नेमली समहरता समहरता विसिकली आपका revenue से related होता है ब्यवहरिका ये बिशीकली civil justice अगरे शे अंत पाला गेट पे खड़ा होता था पर देश्थ था विच्वाइ आसा सबस्तित विद एक अगीवन्य इस विद रिवन्य आप्रेश्ट प्रेश्ट प्रोप्रेश्ट आंसर होगा द्यक्चा पॉथ से रिलेटेड जो था, मतलब की पॉटा द्यक्चा वेट से रिलेटेड था पान्या ध्यक्चा, सीता ध्यक्चा, सुना ध्यक्चा विच वाज इंचार्ज of weight and measures तो आंसर होगा, पॉत वाधक्चा ये weight and measures के इंचार्ज ओफपसर हुआ करता था पंकोदा पंकोदा का सन्नी रोधी वज पिनालिटी इन मौर्यन इड्मिस्ट्रेशन चार्ज फर वाट स्लसिंग दर रोड अगर रोड को तोड़ोगे स्लस करोगे तो यह एक चार्ज लिया जाता था पिनालिटी के तौर पर अब एक तरफ है ऑफिसर और उनकी ड्यूटी त तो तलार जो था यह ओफिसर औफ नाइट गार्ड फुए पत्तकोला यह विलेज टैक्स कलेक्टर करता था सथदीप्ती यह ओफिसर्स औफ केस अफ डकैती को देखता था बाला धीप यह गार्ड अवक्ट्राय हुए करता था तो मोस्ट फेमज सेंटर अफ लर्निंग द किया हुआ था, according to अर्थ शास्त्र of Kautilya the court existed in the judicial system of Mauryan age was धर्मस्थिया and कंटक सोधना ये दो तरीके के court हुआ करते थे धर्मस्थिया and कंटक सोधना, कंटक सोधना में जो criminals जाते थे उनको उपाय किया जाते था उनका, the aspect of municipal administration of today is continuing since the period of Mauryans, that is registration of birth and death certificate first start हुआ था Mauryan period में ये आज भी चल रहा है, registration of birth and death certificate with reference to cultural history of India, the memorizing of chronicles, dynasties, histories and epic tales was profession of Magadha and Sutas Magadha and Sutas the system governing villages through autonomous elected panchayat was evolved by तो हम जानते हैं कि जो सभा और समीती का जो concept आया कि एक system बने जिसमें governing village village को govern किया जाए autonomous elected panchayat के द्वारा लोग के द्वारा साथ से P.R.I. system जिससे कह सकते हैं इद्रवीडिया भिन्यानी के चोला south में ये evolve हुआ था out of out of the given text namely kam sutra manava dharm shastra sukra niti sara and earth shastra which allow divorce to wife deserted by her husband ये है earth shastra out of the given text namely kam sutra manava dharm shastra sukra niti sara and earth shastra which allows divorce to a wife deserted by her husband husband answer होगा अर्थ सास्त्रा out of the given options namely जात का मनुस्मृति यग्यवलक्या अर्थ सास्त्रा which prohibits remarriage remarriage को जो है मनुस्मृति जो की मनु की रचना है इसमें मना किया गया है कि remarriage नहीं होगा और हिंदु धर्म का जो है बहुत सारा code है ये the social status assigned to the foreigners in the Indian society by मनुस्मृति फॉर्ण काल शत्रियाज ठीक है मनुने जो foreigners को जो status दिया वो फॉर्ण काल शत्रियाज दिया गया है काल सत्रियाज the correct chronological order of foreign visitors who came to India तुम जानते हैं कि सबसे पहले Megastrenis आया ठीक है जब सेलुकस निकेटर को 305 में हरा दिया चंदरगुपत मोरे ने और Megastrenis आ गया चंदरगुपत हमोरे के समय में 305 BC में फिर फाहियान आया किसके समय में fाहियान आया चंद्रगुपत देटिय गुपतों के सासक, विक्रमा देते के समय में आया है, वेन सांग आया था हर्सवर्धन के समय में और इटसिंग तो और लेट आया था, आठवी सताबधी में, दा करेक्ट मैच्ट पेर आर सातुई सतावदी में था इत सिंग चंदगुप्ट मौरे को ग्रीको ने सैंड्रो कोटस कहा है बिंदु सार को ग्रीको ने अमित्र घात कहा है असोक को पियदासी के नाम से भी जाना जाता है इसके पिलर इंक्रिप्शन में चाणक के पोइंटर है कि लास्ट मौरें इंपेर कौन था मौर्यो का आखरी सासक था ब्रिहदर्थ आंसरों का ब्रिहदर्थ अब देखना कि करेक्टली मैच कौन सा है आपको पताना है तो दे लास्ट मौरें रूलर ब्रिहदर्थ वाज एसे सेनेटेड़ वाइस कमांडर इंचीफ पुस्य मित्र सुंग जो की एक ब्राम्हन था और इसी के साथ ही जो है सुंग डाइनेस्टी की निव पड़ गई थी ठीक है तो बात सही है बिलकुल उसके बाद जो है कन्व डाइनेस्टी की निव पड़ी थी तो ये भी सही है जो आंधराज थे उन्होंने लास्ट रूलर कन्व डाइनेस्टी एक ऐसी डाइनेस्टी थी जो की बिसिकली आंधरो के दोरा उखार फिकी गई आउड पड़ गिवन रूलर्स नेमली महापदमनंद, असोका, चंद्रगुप्त मौरे और रुद्र दमन who paid attention to water resource management in गिरनार region some centuries before Christian era तो बिसिकली दो लोगों ने काफी ध्यान दिया इन्होंने इसको सुदर्सन लेक करके है गिरनार region में उसका construction और उसको repair करवाया था असोका और चंद्रगुप्त मौरे ने, देखिए वही लेक की बात कर रहा है यह गुजरात में पढ़ता है गिरनार region में, तो सुदर्सन लेक लोकेटेट इन गिरनार वस रिनोवेटेड रिपेरड वई असोका रुद्र दमन ने भी से ठीक करवाया था और असकंद्ध गुप्त जो की गुप्तों का सा सकता इसने भी से ठीक करवाया था तो एक generation ने इसको ठीक करवाया है तो correctly matched pairs आपको बताना है लोथल एक हम जानते हैं कि एक Indus Valley Civilization का site था ये एक ancient dockyard हुआ करता था गुजरात में पढ़ता है ये सारनाथ, सारनाथ हम जानते हैं सारनाथ में पहला जो है सर्मन दिया था बुद्धा ने after enlightenment के बाद, first sermon जो है बुद्धा ने दिया था जिसे हम ध धर्म चक्र परवर्तना कहते हैं नालंदा में famous जो है नालंदा University great seat of Buddhist learning जिसे कुमार गुप्त ने बनवाया था next is the chronological order of dynasty of rulers was तो देखे अगर chronologically देखेंगे तो इन में सातवाहना 2nd century BC में इनका period माना जाता है वकाटक dynasty का जो है ये 250 AD का है और चालुक्या जो की बदामी के थे ये 583 के AD में इनका period माना जाता है among Moran idols the idol inscribed with the name money-bhadra या फिर यक्षा जिसे कहते हैं was found from ये पर्खम से पाया गया है पर्खम असोकन encryptions in north western part of Moran empire Moran empire के north western part में पिसावर में किस script को यूच किया जाता था असोकन encryption में तो वो था खरोष्टी script जानते कि असोकन encryption ब्राम ही खरोष्टी ग्रीक और आर्मेग इसमें यूज हुआ है एजर कि स्क्रिप्ट के तौर पर पोस्ट modern period से अब देखते हैं पहला pointer है out of the given इंडो-Greek ruler namely strato second strato one Demetrius and Menander who issued lead coins lead का coin किसने जो है इसु किया था वो किया था strato dutye ने ठीक है strato dutye ने मेंली जो है ये इंडो-Greek सासक जो है gold coin यूज करते थे बट इन में से strato dutye जो था उसने जो है lead के coins को इसु किया था अब देखते है rulers or dynasty एक तरफ ठीक है तो Demetrius जो था वो इंडो-Greek सासक था ठीक है rudradaman scatian था gondo fairness ये एक पार्थियन था ओ बीमा कड़फिसस जो था ये कुशानों का founder था कुशान डिनेस्टी का बोथ संक्रस बोथ संक्रसना एंड वसुदेवा अर डिपिक्टेड ऑन दे कौइंस अफ एक थोसलिस एक थोसलिस आउट अट अब गिवन रूलर्स नेमली बिम्भी सारा गौतम बुद्धा तो गौतम बुद्धा कोई रूलर नहीं थे बिसिकली बट ठीक है मिलिंदा और प्रसेंजित वूज नौट कंटेंपरोरी अफ अधर थ्री तो हम जानते हैं कि बिम्भी सार गौतम बुद्धा और प्रसेंजित बिम्भी सार हर एक डाइनस्टी का फाउंडर था गौतम बुद्धा उस समय अपने बुद्धिसम को काफी बढ़ावा दे रह सारा में तो यह सभी एक समकालीन थे बट मिलिंदा जो था काफी बाद में आया था तो यह जूनागड का इंक्रिप्शन जो की गुजरात में पड़ता है प्राप्थ होता है शुदर्शन लेक को रिनुवेट करने का जो है अबने बाइजरान ओशिम उसी दाने रिनुवेट करवाया था इजेब मनब अ और वाइजरान को सुवस्ट उसे रिनुवेट पाइफुट Ayкita मदा विर जो आए इससे रिनुइमते खरवाया था बैरत से मेनांडर जो था इसे हम मिलिंद पनहों भी कहते हैं मिलिंदा का जो है कोश्चन कहा जाता है काफी फेमस है बैरत में इसके जो है कोई इस पाए गया है the largest number of copper coins in northern and northwestern India were issued by देखे कुशानों ने वासे gold coin काफी ज़्यादा इसु किया था but largest number इनका जो था copper coin का था ये कुशानों का था northern या फी northwestern इंडिया में इन्होंने copper coins काफी ज़्यादा इसु किये थे out of the given dynasty example के तौर पे सातवाहना dynasty, सका dynasty कुशान, पार्थियन, who issued gold coins regularly in ancient India answer होगा कुशान अगर पूछे कि पहला किस ने इसु किया था तो इंडो ग्रीक सा सकते but regularly कौन इसु करते थे वो कुशान थे, gold coin के बाद करते बुद्धा is depicted on the coins of कनिस्का, कनिस्का अपने coin पे बुद्धा को depict करता था और कनिस्क के समय ही चौथी बौध संगती हुई थी कुंडलवन कस्मीर में जहां पे हीन यान और महायान दो सेक्ट में बुद्धिजम बट गया था अगर हम बात करें कजूल कडफिसस, बीमा कडफिसस, कनिस्क और हुविस्का जो कि सब कुशाणों के सासक थे, इन में से पहला सासक जिसने गोल्ड कोई इसु किया था, वो किया था, वीमा कडफिसस आउट अट अप गिवन रूलर्स नेमली वीमा कडफिसस, कजूल कडफिसस, कनिस्क और हर्मनियश वीमा कडफिसस, इसका भी सेम आउट अट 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 इन में से सबसे ज्यादा जो गोल्ड कोई इसु किया वो वीमा कडफिसस पहला, ज्यादा, रेगुलर, इसा वीमा कडफिसस The God who is found depicted on Yodhya coin, the God who is found depicted on Yodhya coin, इसका अंसर का कार्तिकेया, God कार्तिकेया The date of Sarnath Buddhist image encryption of Kanishka is, the date of Sarnath Buddhist image encryption of Kanishka is 81 AD The coronation of Kushan king Kanishka was held in the year 78 AD में Kushan king Kanishka का राज्यति लग्या फिर coronation हुआ था Sak samvat इसी साल से start हो गया, जब इसका coronation हुआ, उसी साल से Sak samvat start हो गया The year difference between the Sak samvat and Bikram samvat, तो Bikram samvat हम जानते है 57 BC को माना जाता है, और Sak samvat 78 AD को माना जाता है, तो इन दोनों को अगर जोडोगे तो आएगा 135 years, 135 years Bikram samvat was started in the year 57 BC, 57 BC, out of the given names, example के तौर पे, अस्वघोस, वसुमित्रा, काली दास, कंबन, what are names of contemporaries of Kanishka तो कनिस्क के समय अस्वघोस था, जिसे ये पाटली पुत्रा से लेके चला गया था, वसुमित्र भी, वसुमित्र ने तो प्रेसिडेंट से भी किया था, काउंसिल का, जो fourth bodhist, संगती हुई थी next है, out of the given names, example के तौर पे, अस्वघोस, चरक, नगारजुना, पतंजली, who is not associated with the court of Kanishka पतंजली जो है, कनिस्क से संबंधित नहीं थे, पतंजली, ठीक है, तो सही आंसर होगा पतंजली out of the given cities, namely, स्रावस्ती, कोसांभी, पाटली पुत्रा, चंपा, which is not mentioned in the रबक, रबतक encryption of Kanishka, तो आंसर होगा स्रावस्ती, स्रावस्ती, चंपा जो है, modern day विहार में पढ़ता है, ये भागलपूर मुंगेर के असपास का रीजन था, चंपा, पाटली पुत्रा आप जानती है, कोशांभी, स्रावस्ती, तो स्रावस्ती जो है, रबतक encryption, जो कि कनिस्क का है, वहाँ पर उसको मिंसर नहीं किया गया, आउट अप तक गिवन, आयूरवेदा चार्या, नेमली, सुसुसूरूत, बागभट, चरक, एंजीवक, तो चरक और जीवक की जो है, education, तक्छसिला उनिवर्सिटी में हुई थी, सबसे पुरानी जो है, यूनिवर्सिटी ये, हमारे इंडिया की है, तक्छसिला उनिवर्सिटी, The ancestors of Sungaj originated from, the ancestors of Sungaj originated from Ujjain, ये Ujjain के ancestors होते थे, Sungaj के, The dynasty which ruled over India after Sung dynasty was Kanw dynasty, पुष्वमित्र, पुष्यमित्र सुंग ने, ब्रिहदर्थ, जो की Moran king था, आखरी, उसको मार के, ट्रिचरस दी, गद्धी अपनाया था और इसको मारा था बसुदेव कन्व ने, ठीक है और इन्होंने गद्धी अपना दिया था, कन्व dynasty आय थी, out of the given rulers, नेमली पुष्यमित्र सुंग, खारवेला जो की कलिंग का सासक था, गौत्मी पुत्र सतकर्नी बसुदेव, who is stated as the protector of वर्न सिस्टम, आंसर होगा, गौत्मी पुत्र सतकर्नी, वर्न सिस्टम जो की रिगवेदिक पीरिट से चली आरे है, उसको पुटेक्टर उसका बना गौत्मी पुत्र सतकर्नी इन्में, ठीक है, पुसे मित्र सुंग, खारवेल गौत्मी पुत्र सतकर्नी और वसुदेव कनुव में, आउट अब दा गिवन डाइनेस्टी नेमली, सातवाहना डाइनेस्टी, पल्लाव डाइनेस्टी, चोल एंचालुक्य डाइनेस्टी, who was the most powerful after more in southern India, तो सातवाहन जो थे, जिनका मेली, मदर के नाम के साथ अटेच्मेंट रहता था, जैसे गौत्मी पुत्र, उनकी मदर का नाम था गौत्मी, और गौत्मी पुत्र सतकर्नी, पूला यामी, ऐसे-एसे हुआ करता था, सिमुख founded the dynasty, तो साथवाहन डाइनेस्टी का founder था, सिमुख, ठीक है, सवाल, बारबर आता है कि सतवाहन डाइनेस्टी का founder कौन था, इसका सही अंसर है, सिमुख इसका founder था, करेक्टली मैच देखना है सुंग डाइनेस्टी का फाउंड का कैपिटल कहा था सुंग डाइनेस्टी का कैपिटल था पाटली पुत्रा में सात्वाहनों का कैपिटल था परतिस्थान या फिर पैठान जिसे कहते हैं कदमब डाइनेस्टी का कैपिटल था बनवासी चंदेलो का आचिव ऑदर निस्टि था वह म्हु बाढ। चाइनीज जिनरल वो हैद डिफेटिड कनिज का सवाल फिर से सुनीए चाइनीज जिनरल हुओ है डिफेटिड कनिज का वाज पंचाओ यह बंचाओ भी क्याते हैं पंचाओ rhymeow तक गिवें डाinal dragonli Gupt dynasty Mary birthday달 calm कुशान डाइनस्टि विच डाइनस्टी वस एक्सपेंड़ीड even outside Of India तू आंसर होगा मौरडए डाइनस्टि जो की इंडिया से बाएतक फैल ही ती आफगानिस्तान वगर सब कोभर करक्क था कश आन का भी यही सीन था कुशान डाइनस्टी परडर किस्तान कोर्द ता the institution of child marriage started in कब child marriage किसके period में start हुआ था तो कुशानों के period में जो है कुशान के period में जो है child marriage start हुआ था गांधार school of art दो तरीके के art हुआ करते थे एक था मथूरा school of art जो कि मथूरा region में indigenous भारतिय था उसमें थी और एक गांधार school of art था जो कि Indian और Greek style का mix run था जो कि गांधार region यानि कि modern day north western जो पार्ट है इंडिया के उधर पाकिस्तान वाला region वो था तो गांधार school of art belongs to कुशान dynasty कुशान dynasty गांधार style of art flourished during the reign of कुशान dynasty कुशान dynasty इसमें जो गौतम बुद्धा का इमेज बनाना उनकी ड्रैपरी दिखाना ठीक है उनके चहरे पर एक तेज दिखाना हासी दिखाना वो सब जो है गांधार style में देखा गया है थोड़े से मतलब जादा मतलब भाव दिखाए गए हैं गौतम बुद्धा का फेस पे मूर्ती में जो मत्रूरा स्कूल अफार था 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 फिचर जो अ प्लाटफोर्म विधर अर्यक पिलर्स आर फांड इन थे स्थुपा अम्रावति थुपा सवाल अगला है क्रेक्टली मैच बताना है एक तरफ डाइनिस्टी या दुसरी तरफ किस के कोईन के मेटल हुआ करते थे, मेटल का क्वाइन क्या हुआ करते थे, कुशानों के समय में गोल्ड और कॉपर के कॉइन्स हुआ करते थे, गुप्तों के समय में गोल्ड और सिल्वर के कॉइन्स हुआ करते थे, काला चूरीज के समय में गोल्ड, सिल्वर और कॉपर के कॉइन्स हु ठीक है गौत्मी पुत्र सतकर्णी का नासिक इंक्रिप्शन जिसमें दान वन की बात की गई है ब्रामवनों को लैंड दान किया गये सब हाथी गुमफा इंक्रिप्शन अफ खारवेला, वेरी फेमस, ठीक है हाथी गुमफा इंक्रिप्शन अफ खारवेला, गिरनार इंक्रिप्शन अफ रूदर दमन वन, ठीक है, रूदर दमन वन का गिरनार इंक्रिप्शन, संस्क्रीट में बिलकल लिखा गया है, भीतरी इंक् बामियान एक बुद्धा स्टैच्यू है अफगानिस्तान में जिसे आप रिसेंटली सुना गया था कि इसको छती पहुंचाई थी तालिबानियों ने बामियान एक बुद्धा स्टैच्यू इसे बुद्धा स्टैच्यू इसे पहले भी बताया था कि इंडिया और ग्रीक के स्टाइल को अगर कंबाइन कर दिया जाए तो गंधार स्कूल अर्ट बन जाता है अगला है विट रेफरेंस तो इन्वेडर्स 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 इंडिया बताना है भारत पे जो फॉरें इन्वेडर्स है उसमें सबसे पहले ग्रीक साय थे फिर सको ने आकरमन किया फिर कुशाणों ने किया तो ये सीक्वेंस था सबसे पहले ग्रीक फिर सक फिर कुशाणों एक गोल्ड कोईन होता था तो 35 जो है सिल्वर कोईन होता था दे रेशियो अफ गोल्ड सिल्वर कोईन इन सक छतरपा पिरियद इस 1 इस तो 35 1st Parsean 1st Parsean ruler who captured some part of Indian territory was Darius I पहला Parsean ruler जिसने capture किया कुछ part Indian territory का वह था Darius I out of the given dynasty नेमली चालुक्य डाइनेस्टी, पल्लव डाइनेस्टी, राष्टकुट डाइनेस्टी, सातवाहन डाइनेस्टी which one was the earliest डाइनेस्टी तो इन में सबसे पहले थी सातवाहन डाइनेस्टी जो की 2nd century BC के आसपस का इसका डाइनेस्टी का उतकर्स था सबसे बाद में इसमें चालुक्य राष्टकुटा आए हैं out of the given पुराना नेमली वायु पुरान, विस्नु पुरान और मतद्स्य पुरान which one consists the longest list of आंध्र सत्वाहना kings तो ये हैं मतद्स्य पुरान मतद्स्य पुरान में आंध्र सत्वाहना के kingों के बारे में जिक्र किया गया है उनकी वंसावली के बारे में जिक्र किया गया है मतद्स्य पुरान में कौन से statement सही बताना है पहला statement जो की सही है वो है after weakening of power of सत्वाहना dynasty वकातक डाइनस्टी जो था इसने जो है इसको टेकवर किया kingdom बनाया and दूसरा है बिंद्य सक्ती was the founder of वकातक डाइनस्टी परवार सेन was the son of बिंद्य सक्ती जो की एक famous आसक बना सभी सही है इसमें से correct statement बताना है correct statement again choose करना है so in सातवाहना period संस्कृत along with प्रकिर्थ and other folk language were developed यह सही है सातवाहनों के period में संस्कृत के साथ साथ प्रकिर्थ भी developed हुआ प्रकिर्थ जो की हम जानते की असोक ने यूज किया था अपने encryption में Buddhist जो है धरम जो है इसका परचार परसाश प्रकिर्थ में हुआ है टेक्स्ट जो है Buddhist प्रकिर्थ में लिखेंगे थे ठीक इसके अलावा other folk language were also developed तो सातवाहना kings promoted the use of Sanskrit and other folk languages for literacy for literary writings also Sanskrit के अलावा इनोंने इनको भी promote किया next time the capital of सातवाहना was located at तो इनकी जो capital थी दो capital हुआ करती थी initial capital इनकी थी अमरावती या फिर जिसे हम पुराना नाम देखें तो धरनी कोटा कहते थे इसको जो बाद में actual capital वनी ये initial capital थी अमरावती बाद में जो actual capital वनी वो थी परतिस्थान थाना या फिर पैठान जिसे बोलती अगला सवाल है कि out of the कहां गया out of the given rulers namely पुस्यमित्र सुंग सुसारमन and for whom the word एक ब्रामना had been used answer होगा एक ब्रामना जो है गौतमी पुत्र सतकर्नी के लिए यूज़ हुआ है एक ब्रामना एक ब्रामन या फिर एक ब्रामन the correct statement correct statement बताना है कुशान ट्रेड़ेड थू Gulf of Persian and Red Sea ठीक है कुशानों ने ट्रेड किया इंडिया के साथ Gulf of Persian साथ में इंडिया में आने के बाद Gulf of Persian के थू इन्होंने रेट सी के थू कुशानों ने अपना ट्रेड जो है फैलाया था out of the given encryptions नेमली सारनाथ encryption बेस नगर का गरूड़ा वाला जो पिलर है वो encryption अयोध्या encryption हाथी गुंफा कलिंग वाला encryption which one gives the information about two asumegh yagya performed by the king Pusya Mitrasung तो ये है आयोध्या encryption आयोध्या encryption among the given kings नेमली असो का हर्सा, पुलकेशिन द्वितिये और खार्वेला, who was the patron of Jainism तो जो खार्वेला था कलिंगा का king वो Jainism को follow करता था असोका के बारे में जानते हैं असोका और हर्सा दोनों जो थे ये बुद्धिजम को follow करते थे with reference to Udai Giri and Khanda Giri caves, following is correct तो जो correct है वो है it has both natural and artificial caves, Udai Giri में 18 caves है और Khanda Giri में 15 caves है the king of Kalinga the king of Kalinga, Kharvela was related to the king of Kalinga, Kharvela was related to Chedi dynasty ये Chedi dynasty को बिलों करता था जो की Udisa में थी out of the given dynasties namely Vakatak dynasty Ikchavaku dynasty Saka dynasty and Chedi dynasty which has been called as Shri Parvatiya in Puranas Shri Parvatiya Ikchavaku dynasties के kings को या फिर Ikchavaku dynasty को बोला गया The eastern Roman ruler Justinian mostly contributed to the field of law अब दिखेंगे Gupt and post Gupt period इसके question देख लेते हैं पहला पॉइंट है The Gupt dynasty ruled during किस period से किस period तक सासन किया इनोंने ये 319 AD से लेकर 500 AD तक इनोंने सासन किया The ruler who performed four asumegh yagna चार asumegh करवाया परवर सेना वनने भारत का Napoleon The Napoleon of India किसे कहा जाता है आंसर वोका समुंद्र गुप्ता को कहा जाता है The Gupt ruler who had another name देव गुप्त वाज चंद्र गुप्त दुतिये यानि विक्रमादित को देव गुप्त भी कहा जाता था चंद्र गुप्त दुतिये वही है जिनके दरबार में नो रतन रहा करते थे इनको देव गुप्त भी कहा जाता है इनको विक्रमादित भी कहा जाता है इमंग स्री गुप्त समुंद्र गुप्त चंद्र गुप्त दुतिये यानि सकंद गुप्त ही हुए जिम्दत थ्रोन आफ्टर किलिंग इस एल्डर ब्रदर वाज एल्डर ब्रदर वाज राम गुप्त की हत्या करके चंद्र गुप्त दूतिये ने गद्धी संभाली थी क्योंकि राम गुप्त जो था उसने अपनी बेटी को अपने वाइफ को ही डर के मारे जो है एक दूसरे किंग को दे दिया तो फर्स्ट गुप्त रूलर टू अजियूम दर टाइटल अफ परम भागवता आँसर होगा समुद्र गुप्त बीस्नु का उपासक था ये परम भागवता अपने आपको टाइटल दिया था अलहाबाद पिलर इंक्रिप्शन इस असे पर्याग प्रसस्ती भी कहते है साथ में ये पिलर जो है असोग के बारे में भी मेंसन किया गया है समुद्र गुप्ता के बारे में इसमें 33 लाइन में लिखा गया है जो कि इसके कोट पोएट हरी सेना ने लिखवाय था तो आँसर होगा असोग और समुद्र गुप्त दोनों से रिलेटेड है प्रयाग प्रसस्ति देल्स अबाउट गया है प्रयाग प्रसस्ति देल्स अबुट्री कैंपेंग ऑफ समुद्र गुप्ता out of the given options namely जहांगीर, साह जहां औरंग जेब, दारा सिको who is who has found on the pillar containing प्रयाग प्रस्थिप समुंदर गुपता तो जहांगीर का जो है encryption जो है यहां पर पाए जाता है एक ऐसा pillar है प्रयाग प्रस्थि का pillar समुंदर गुपता का pillar अल्हाबाद पिलर कहते हैं इसमें असो का इसमें समुंदर गुपता इसमें जहांगीर का भी encryption है out of the given encryptions namely दासपूर encryption एरन encryption, हाथी गुंपा encryption which reveals information about Silk Weaver Guide आंसर होगा दासपूर encryption प्रिथविया प्रथम वीर वज टाइटल अफ प्रिथवी का प्रथम वीर का टाइटल लिया था समुंदर गुपता ने इसमें टाइटल दिया जाता है समुंदर गुपता को भारत का नेपोलियन ब्यागर हंता मतलब की Slayer of Tiger भी से कहा जाता है यह माना जाता है कि चंदर गुपती है था ठीक है प्रियाग जो कुटूब कॉंपलेक्स में कुटूब कॉंपलेक्स जो है कुट अलिस्लाम जो मौस्क है उसी में यह पिलर है ठीक है आईरन पिलर है रस्ट नहीं खाया अभी तक यह सोंच सकते हो इतने पानी जहला होगा कितना किया होगा Out of the given dynasties namely Mora dynasty, Kushan dynasty, Gupta dynasty and Sung dynasty who was distracted the most by Huna's invasion आंचर होगा Gupta dynasty Huna का जो में invasion जहला Skandh Gupta वगेरने जहला वो Gupta dynasty को बिलों करते थे The Huna The Huna's invaded India during the reign of Skandh Gupta Skandh Gupta हलाकि इसने लडाई में काफी कंट्रोल किया था लेकिन बाद में दे दे हुडों का आक्रमन बढ़ता चला गया The encryption which mentions that Skandh Gupta defeated हुना is भीतरी पिलर encryption कौन सा encryption है जो कि बताता है कि Skandh Gupta ने हुडों को हरा दिया था यह है भीतरी पिलर encryption There were different causes for downfaller Gupta वो causes क्या है बताने आपको एक तो जो था हुडों का आक्रमन हुआ काफी ज़्यादा आक्रमन होने लग गया दूसरा सामन्ती system जो था feudal set of administration जहापे सामन्त हुआ करते थे वो aspirational हो गया काफी ज़्यादा acceptance of Buddhism by later Guptas जो कि अपने आपको basically Brahmins मतलब Brahminism को embrace करते थे बाद में Buddhism को करने लग गया इन eligible successor weak successor कह सकते हैं from the decline of Gupt until the rise of हर्सवर्धना in the early 7th century the kingdoms that were holding power in northern India तो Gupto के period में काफी ज़्यादा इंडिया में हर्सो लास था golden age का जाता है वो period decline हुआ तो हर्सवर्धन के बाद ही वो जो है एक unity बड़े लेवल पर सासन शुरू हुआ था उस बीच में जो है उस बीच में गुप्ताज अफ मगधाब आए उस से भूतीज अफ थानेश्वर आए मौकरी अफ कन्नोज आए and the मैत्रकास अफ बलभी ये सासन मतलब छिटपुट सासक हो गय थे मतलब कई सारे जो है सासन बट गया थे एरिया में बहुत सारा किंग्डम मन गया थे रूलर हुई इस नोन एज दा सक कंकरर सक कंकरर ये था चंद्रगुप्त दूतिये जिसे बिकरमा देते भी कहा जाता है चंद्रगुप्त दूतिये को सक कंकरर कहा जाता है थे फर्स्ट गुप्त रूलर हुई इसूड सिल्वर क्वाइन पहला गुप्त रूलर जिसने सिल्वर क्वाइन इसू किया वो था चंद्रगुप्त दूतिये पहला गुप्त सासक जिसने सिल्वर क्वाइन से सू किया व in the context of Saka victory in the silver coins of this king, पाय जाता है, the weight of these coins used to be about 33 grams, तो काफी ज़्यादा हेवी हुआ करता था, from the 3rd century AD, when the Hunaj invasion ended the Roman Empire, the Indian merchant relied more and more on the Southeast Asian trade, Roman Empire में पहले trade ज़्यादा होता था, लेकिन जब भुडो का invasion हुआ, तो हमारे जो Indian trader थे, उन्होंने सोचा कि यह इदर तो बहुत खतरा है, Southeast Asian trade किया जाए, जो कि Vietnam, Cambodia, Thailand यह सब मयान मारे यह सब रीजन है, during Gupt period, the port that was in use for the North Indian trade was port of Tamrilipti, यह Eastern side पे port हुआ करता था, during the Gupt period, the port that was in use for the North Indian trade, was port of Tamrilipti, ठीक है, India maintained its early cultural contacts and trade links with South East Asia, across the Bay of Bengal, for this pre-eminence of the early maritime history of Bay of Bengal, the most convincing explanation is, answer होगा, the monsoon wind across the Bay of Bengal facilitated the sea voices, क्यों इनके जो trade काफी बढ़ने लग गये थे, क्योंकि जो SIP से जाते थे, जो ना हो जाती थी, उसको monsoon wind धकेल के अब काफी ज़्यादा, असानी से, sea voices काफी असान हो गया था, उधर जानने के लिए, ठीक है, South East Asian countries में, with reference to guilds, that is Sreni, जो कि basically, ये merchants की Sreni हुआ करते थी, merchants की group हो Sreni कहते थे, so with reference to the guilds, or Srenis of ancient India, that played a very important role in country's economy, is the correct statement regarding the above are, the wages, rules of work, standards and price, were fixed by guilds, जो Sreni होती थी, जो कि बेपारियों का सम्मूह होगा करता था, wages decide करता था, काम का नियम बनाता था, standards and prices were fixed by guilds only, the guilds had judicial power over their members also, next है, centers located in Gujarat, Bengal, Dekkan and Tamil country, during the Gupt period were associated with centers located in Gujarat, पंगाल, Dekkan and Tamil country, during the Gupt period were associated with textile manufacturing होती थी, यहाँ पर textile की manufacturing होती थी, out of the given names, namely, धनवंतरी, भासकराचार्य, चरक, शुसरूत, यह सब आयुरुवेदा से related थे, ancient medicine से related थे, सुसरूत, who is not associated with medicine in ancient India, तो यह भासकर चार्या नहीं थे, बाकी धनवंतरी थे, चरक और सुसरूत, सुसरूत तो काफी ज़्यादा famous हुए, with reference to scientific progress in ancient India, the correct statements आर बताना है आपको, भारत में जो scientific progress हो रहा था, उसमें है, different kinds of specialized surgical instrument were in common use by the 1st century AD, surgery उसम में हुआ करती थे, 1st century AD में आप सोच सकते हो, the concept of sin of an angle was known in the 5th century AD, sign of an angle, angle का जो sign जो है, वो जो है, 5th century AD में इंडिया ने दिया है, the concept of cyclic quadrilaterals was known in the 7th century AD, the person who was associated with the astrology among the 9 gems of Chandrugupta, astrology से related कौन थे, जो नवरत्न थे, Chandrugupta दुतिये के court में, उनका नाम है, छपनका, छपनका, कालिदास वाज in ruling period of Chandrugupta दुतिये, ठीक है, कालिदास नवरत्नों में से एक थे, कालिदास वाज in the ruling period of the Chandrugupta दुतिये, गुपतों के जो गुफ्तों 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 के रूपु का और गोल्ड को दिनारा कहा जाता था गुप्त के पिरिएड में तो कहा गया है कि गुप्तो के पिरिएड में जो इंपॉर्टेंट लेग्वइश था जो कि मतलब जिसके करते हैं कि जैसे आजई इंगलेज का भौकाल है उस constitu का भौकाल होगा करता ह। तो जो कहते हैं कि intellectual संस्कीर्द बोलता था जासिकित पढ़ा लिखाए English बोल दिया तो कहते है था उस समय जो था संस्कीर्ट था वैसा बाट जो आम जयनता बात करती थी वो प्रकृत में बात करती थी The main teaching of Gita Gita जो है उसका main teaching क्या है? निस्कमा कर्म योगा इसका में थिम है जहां पर क्रिस ने जो है अर्जुन को समझाने के कोशिस करते हैं कि क्या सही है यह क्या गलत है पर्स्ट इंक्रिप्षिनल एविदेंस अफ दे सरी प्रता पाई जाता है एरण अविलेक से जो की मद्य पर्देश में लोकेटेड है गुप्त समवत वाज इस्टैब्लिष भाई गुप्त समवत जो है शुरू किया था चंद्रगुप्त 1 ने तीन सब बीस एडी में गुप्त समवत स्टार्ट हुआ था सक समवत कब स्टार्ट हुआ था 78 एडी में बिक्रम समवत कब स्टार्ट हुआ था 57 एडी में गुप्त समवत कब स्टार्ट हुआ था 320 एडी में इंपेरर और टाइटल्स देखना है असोका को प्रियदर्सिना भी कहा जाता था असोका को टाइटल दिया गया है प्रियदर्सिना का भी इनके जो इंक्रिप्शन से उसमें मेंसन भी किया गया है समुंद्र गुप्ता को प्रकरमका प्राकरमनक बोला गया है समुंद्र गुप्ता को भारत का नेपोलियन भी बोला गया है प्रथम भारगवा भी बोला गया है चंद्रगुप्त दुतिये को बिक्रमादिते का टाइटल दिया गया है सकंद्रगुप्त को क्रमादिते का दिया गया है ठीक है चंद्रगुप्त दुतिये को बिक्रमादित और सकंद्रगुप्त को क्रमादितिका Kings और Queens उनकी देखना है चंदरगुप्त One की Queen का नाम था कुमारा देवी जो की लिछवी की निवासी थी वहां की राजकुमारी थी समुद्रगुप्त के Queen का नाम था दुत्ता देवी दौता देवी चंदरगुप्त दुतिये का जो Queen थी उसका नाम था कुबेर नागा नागो की यह थी राजकुमारी कुमार गुप्त One की जो बीवी का Queen का नाम था अनन्ता देवी चले आगे बढ़ते हैं Encryption known as the first advertisement of the world Encryption known as the first advertisement of the world is Daspur Encryption Daspur Encryption Mandasaur Prasasti presents the detail of achievement of which ruler तो आंसर होगा कुमार गुप्त One Mandasaur Prasasti जो है represent करता है details of the achievement of कुमार गुप्त One The gradual decline of the towns was an important feature of धीरे धीरे जो है गुप्तो का decline शुरू गया था तो towns जो थी उसमें famous होगे थी वो decline होने लग गे थी The ruling dynasty that denoted, donated maximum villages to the temples and Brahmins was गुप्त dynasty खूब भर भर के जो है दान दिया करते थे ये लोग डोनेशन दिया करते थे विलेज का पूरा रवेन्यू देते थे विलेज देते थे temples or Brahmins के अइंसें इंडिया, इंसेंडिया, the dynasty rule which is considered the golden age was Gupta period Gupta dynasty in ancient India the dynasty's rule which is considered the golden age was Gupta the land revenue rate in Gupta age was the land revenue rate in Gupta age was जितना भी पुडूस होता था उसका एक बटा चठा भाग जो था वो लैन रिविन्यू के तौर पर लिया जाता था तो 6th part of the production was the land revenue according to Hindu law a valid taxes Hindu law के हिसाब से जितना भी produce हो उसका एक बटा चठा भाग जो है valid tax होता है The Gupta Empire granted tax-free agrarian land to The Gupta Empire granted tax-free agrarian land to temples and brahmins को दिया इन्होंने Gupta Empire ने दान किया बहुत सारा land agrarian land जिसपे tax नहीं लिया जाता था temples and brahmins को With reference to forced labor जिसे विस्टी कहा गया Gupta period में In India during the Gupta period The correct statement आपको बताना है तो सवाल ऐसे भी आता है कि विस्टी क्या था तो विस्टी forced labor होगा करता था Gupta period में इसलिए question आ जाता है कि विस्टी जासी system में आप उस period को golden use कैसे कैसे तो It was considered as a source of income for the state As a sort of tax paid by the people The type of land which was called Aparahat The type of land which was called Aparahat was Uncultivated forest land Uncultivated forest land With reference to the history of India The terms Kulya Vapa And Drona Vapa Denote With reference to history of India The term Kulya Vapa And Drona Vapa Denote Measurement of land In ancient India The irrigation tax was called In ancient India The irrigation tax was called Isko bolatata Bidak Bidaka Bhaagam Bidaka Bhaagam In 3rd century AD Varangal was famous for what In 3rd century AD Varangal was famous for Or iron implements Yaha pe banta tha Varangal mein Toramana was the form From the form of racial group of Huna Toramana jo tha It was the form of racial group of Huna Out of the given rulers Out of the given rulers Namely Budhagupt Yasodh dharman Sasanka Sashanka Prabhakar Varadhan Who had defeated Huna ruler Mihir Kula Mihir Kula Answer Yashodh dharman Chinese travelers Sungyam Sungyan Chinese travelers Sungyan Came to India In In 518 1880 The ancient Indian play Mudra Rakshasab Vishak Dhat Has its subject on the The ancient period The one which was also called Sartha Vahavaj Vaishevan Sartha Vahavaj The correct statement are Gupt imperers claimed divine rights for themselves They extended the tradition of land grants To Brahmins and temples With reference to the period of Gupt dynasty in ancient India The towns Ghanta Sala Kadura And Chol Were Well known as Ports handling foreign trades Ghanta Sala tha Port tha Kadura port tha Chol port tha The game of chase is said to be originated in India Chess ka jo game hai Voh Bharat se originated hua hai Following are the correctly matched That is Sarva Varman Copper seal encryption Jho hai Asirgad ka hai Iswar Varman ka hai Jhaanpur stone encryption Or Ishan Varman ka hi hai Harha stone encryption Jivit Gupt ka hai Jivit Gupti hai ka Dev Barnak encryption Mirch Katika Mirch Katika An ancient Indian book written by Sudrak Deals with what So Mirch Katika Jho hai Love affair Love story hai Of a rich merchant With the daughter of Koti San Love story hai The system of philosophy Propounded by Kapil Muni Kapil Muni Nne jho Philosophy diya Usai Sakhe philosophy Kehate hai Yog philosophy Patanjali nne diya Tha Chik hai With reference to history of philosophical thoughts in India The correct statement is With reference to history of philosophical thoughts in India The correct statement is Sakhe holds that Sakhe holds that It is the self-knowledge that leads to the liberation And not any exterior influence or agent Self-knowledge liberation Karata hai Yeh Sakhe darsan kehata hai Sakhe philosophy kehata hai Correct statement Kapil is the earliest exponent of Sakhe system Kapil teaches that A man's life is saved by Forces of nature And not by any divine agency The inventor of yoga philosophy was Patanjali Patanjali Under Ashtang yoga Under Ashtang yoga The eight spiritual practices are Yama Niyama Asana Pranayama Pratyahara Dharana Dhyana And Samadhi With reference to Hatha yoga The correct statement are Hatha yoga are practiced by Nath-pantis Hatha yoga techniques Were also adopted by the Sufis The writer of Mahabhasya Patanjali was Contemporary of Pusimitra Sun Mahabhasya Mahaabhasya Grammar Ki book Basically Patanjali Nne Isse Likhi Contemporary Thay Voh Pusimitra Sun The founder of School of Nyaay Nave Nyaay Ganesha Yafir Uday Udayan An Charyya Kaha Jata Hatha Next point Live well As well As you Live Live Well Even By Borrowing For Once Cremated There Is No Return Yer Rejection Of After Life Is An Aphorism Of Charwak Charwak Philosophy Is Us Ke Hesab Se Kaha Jata Khi Jindigy Jiloh Badi Jiloh Jiloh Gautam Nyaay Propagate Khiya Haya Eks Taraf Philosophy Dusre Taraf Methods To Achieve Salvation Kaisi Salvation Dilaayega Aapko Mukti Dilaayega Kaisi Dilaayega So Nyaay Darsan Me Logical Thinking Ki Baat Kari Gai Gai Mima Darsan Me Performing Vedic Rituals Ki Baat Kari Gai Aag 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 Salvation Rapt Karna Sankh Darsan Me Acquisition Of Real Knowledge Ki Baat Khi Aag Salvation Chahe To Aag Real Knowledge Ho Na Chahe Bidant Darsan Me Knowledge Of Self Ki Baat Kari Gai Gai Khi Aag Khi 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 Is Related With Jho Theory Of Karma Hai Voh Mimansa Ke Theory Mimansa Philosophy Khi Out Of The Given Philosophy Namely Sakhy Vaisesika Mimansa Nyaya Yoga Which Is Of The Opinion That Vedaj Contains The Eternal Truth Mimansa Khi Vedo Me Eternal Truth Contained Hai Out Of The Given Pairs Namely Mimansa And Vedanta Nyaya And Vaisesika Lok Yata And Kapalika Sakhyen Yoga Which Does Not Form Part Of Six System Of Indian Philosophy So Lok Yata And Kapalika Indian Philosophy Nothing Is Six School Of Philosophy Is Nyaay Vaisesik Mimansa Vedant Sakhy Yoga The founder Of Adwait Philosophies Founder Of Adwait Philosophies Sankracharya Founder Founder Of Adwait Philosophies Sankracharya According To Adwait Vedanta Mukti Can Be Obtained From Given Options Namely Gyan Karma Bhakti And Yoga Ye Gyan Ki Baat Karta According To Adwait Vedanta Mukti Can Be Obtained From Given Options Out Of The Given Names Namely Sankracharya Abhinav Gupta Ramanuja Madhava Who Is Not Related To Philosophy Of Vedanta To Aگر Madhav Gupta Abhinav Gupta Ki Baat Karayin Madhav Ki Baat Karayin Ramanuja Sakracharya Sankracharya Ki Baat Karayin In Samb Me Jho Related Nahi Philosopie Of Vedanta Se Voh Abhin Gupta The Founder Of Indian Automism Is Maharsik Kanaar Indian Automism Bessessik Jho Siddhant Is Maharsik Kanaar Sankhya Darsan Malav Samwat Was Also Known As Malav Samwat Was Also Known As Krith Samwat Krith Samwat A طرف Is Era And Period Recund From Gupta Era Start 19 23 22 18 22 Bc Bc Vikram Era 57 25 Bc Saka Era Kanisq Corona 18 Ad Kali Era 31 22 Kaffi Kaffi Pura Kali Era 31 20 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 गंधाया एक क्वाइन हुआ करता था गंधाया जो था वो क्वाइन हुआ करता था दब दामी रॉक इंक्रिप्शन अप कुलकेशिन 1 इस डेटेड इन दे सक एरा 465 इफ दे सेम एर वेर टुबी डेटेड इन बिक्रम समवत दे एर वुड भी तो कुछ नहीं है इसमें आप 136 साल जोड दो क्यों क्योंकि कितना आएगा ये 600 एक आएगा न क्योंकि हम जानते हैं 78 AD 78 AD सक एरा ठीक है और इसमें 58 AD और जोड़ो तो यह आजाएगा आपका विक्रम एरा दोनों को जोड देने से हो जाएगा 136 और 136 पर 465 दोनों को जोड ओगे तो 600 एगा चालू के एंक्रिप्शन इस डेटेड इन दे येर 556 आफ दे सक एरा इसमें क्या करोगे इसमें आपको सक एरा का है और इसको बोला है कि इकुवेलेंट निकालना है करेंट में तो 78 साल गटा दो प्लस करना पड़ेगा तो ये हो जाएगा 56 plus 78 634 ED According to Puranas the prime place of Chandray semua favor according to Puranas the prime place of Chandrayλα ruler'sろ was Pratishthanpur the capital of Mokhari was Mokhari kingdom ka capital 면 Kannauj the founder of वर्धन dynasty is पुस्य भूती वर्धन dynasty के founder पुस्य भूती information regarding time of harsha is contained in the books of information regarding the time of harsha is contained in the book of Kalahana Kalahana की book है Raj Tarangani harscharitra has been written by Banabhat ठीक है बाणभट ने लिखा है harscharitra harscharitra के रचाहिता बाणभट the capital of harsha empire was harswarthana के empire के capital कन्नौज था emperor harsha had shifted his capital from thaneswar to कन्नौज harsha ने अपना जो है capital जो है thaneswar से कन्नौज shift किया था यह 606 AD में बैठा था 637 AD तक इसने ने शाषन किया था harsha harswarthana organized two great religious religious convention in कन्नौज प्रयाग ठीक है harswarthana organized two great religious convention in कन्नौज प्रयाग कन्नौज प्रयाग emperor harsha's southward march was stopped on नर्मदा रिवर भाई पुलकेसिन दूतिये जो था इससे लड़ाई हो गए जब southward यह march कर रहा था harsha कि भाई south को जीतना है बीच में आ गया पुलकेसिन दूतिये ठीक है इससे लड़ाई हो गए पुलकेसिन दूतिये से लड़ाई के बाद यह हार गया harsha defeat हो गया पुलकेसिन दूतिये ने defeat किया था और यह इसका पता चलता है हमें इसके court poet रभी कृति था उसने लिखा था ठीक है इसके बारे में कि यह हरसा जो है हार गया था poet बाणा was inhabitant of village प्रथी कुटा that is औरंगाबाद प्रजेंटे बिहार जो बांड़ भट था बांड़ जी से कहते है was inhabitant of village प्रथी कुटा that is in औरंगाबाद present day in बिहार Chinese traveler वेन सांग आया था वेन सांग हर से वेन हर से हर सुबर्धन तो यह किस के समय में आया था तो हरसा के समय में आया Chinese traveler वेन सांग आया था वेन सांग वेन सांग वेन वे वीजिटेड इंडिया recorded the general conditions and culture of India at that time the correct statements तो जो उसने देखा हैं इंडिया में culture जो समझा उसने उसके बारे में सही statement है as regarding punishment for offenses ordeals by fire water and poison were instrument for determining the innocence or guilt of person the tradesman had to pay duties at fairies and barrier stations वालब tax देना पड़ता था tradesman को भी during वेन सांग टूर in India the most famous city for production of cotton cloths was जो सबसे famous जो cotton उससे में होता था जब वेन सांग आया था उसने जिक्र किया है कि मतूरा का cotton सबसे best होता था मतूरा में the term कॉसेया the term कॉसेया has been used for कॉसेया जो है यह सिल्क के लिए यूज किया गया है सिल्क के लिए ancient period में Chinese traveler वेन सांग studied at University of Nalanda Nalanda में इसने पढ़ाई करी the major region behind remembering वेन सांग is composition of Si Yuki इसने जो composition लिखी है Si Yuki उसमें जो है अपनी history बहुत सारी इसमें है इसलिए हम इसे याद करते है the Chinese traveler who visited भीन मल भीन मल यह वेन सांग ही था वेन सांग घूमा काफी south भी गया पुलकेसी दूटिये के समय भी गया काफी जगा गया the famous travelogue Sin Yuki is linked with वेन सांग इसकी यात्रा विबरान था यह इसमें इंडिया by the name of Yintu Yintu कहते थे नलंदा उनिवर्सिटी वस डिस्ट्रोइड वाई इवन बख्तियार खिल्जी बारहुई सतादी में इसने ग्यारा सो ठानवे में इसने जो है नलंदा उनिवर्सिटी में आग लगा दिया था the most ancient monastery in India is नलंदा monastery the most ancient monastery in India is नलंदा monastery नलंदा is located in Bihar नलंदा कहां located है? Bihar में located है during post-Gupt period main business center was during post-Gupt period the main business center was Kannauj during post-Gupt period main business center was Kannauj correct statement बताना है the main feature of agrarian structure in pre-Gupt period was the development of feudalism correct statement है the main feature of agrarian structure in the pre-Gupt period was development of feudalism land owner middle class and dependent peasant class came into existence in this period अगला है with reference to Indian history with reference to Indian history the essential elements of the feudal system जो samanti system था जिसमें की feudatory जो होता था वो एक area ले ले लेता था उसमें सासन करता था ये गुप्त period में ऐसा हुआ है तो इसका जो है पूछ रहा है कि essential element क्या है तो emergence of administrative structure based on the control and possession of land उसको एक land दे दिया जाता था कि भाई ये इस land को आप इससे अपने खर्चा निकालो और administration करो उसका creation of land वशाल relationship between the feudal lord and his overlord in travel through India फाहियान has mentioned a hospital it was located at तो एक hospital की बात करी फाहियान ने जो की चंद्रगुप्त दृतिये बिकर्मा देते के समय में आया था तो ये hospital बोला कि पाथली पुत्रा में एक hospital था काफी famous hospital था the true statements about संकराचारे, a saint of 8th century are तो तीन बाते इनके बारे में लिखी गई है he established four religious centers in different parts of India north, south, east, west में he countered the spread of Buddhism and Jainism क्योंकि ये ब्राह्मनिजम को अद्वैत वाद के सिदान को follow कर रहा था he propagated बिदान्ता बिदान्ता का जो है ना propagation किया आदी संकर who later become संकराचारे was born in आदी संकर who later become संकराचारे was born in केरा आदी संकर who later become संकराचारे was born in केरा the four monasteries established by आदी संकराचारे are situated at जोसी मठ में है एक द्वारका में है गुजरात में एक पूरी में है एस्ट में आपका उडिसा में और एक स्रिंगेरी में है तो चार जो है इनके monasteries हैं संकराचारे जी के आउट अप गिवन प्लेसे नेमली पूरी द्वारका मान सरोबर रामे स्वरम which is not included in the चार धाम मान सरोबर जो है ये चार धाम में नहीं आता है पूरी द्वारका रामे स्वरम ये चार धाम में आते है मान सरोबर नहीं आता है courtier poet और king की बात करें तो अमीर खुसरो जो है अमीर खुसरो जो है अलावदीन खिल जी के समय में ये उसके court poet था courtier poet जीसे कहते हैं काली दास जो थे नौरतन में से एक थे चंद्रकुप दूतिये बिकर्मादिते के समय में थे मेग दूतम इन्होंने रचना करिया और भी कितावे लिखी रवी कृति कुलके सिन दूतिये का court poet था भाव भूति court poet था ये सो वर्मन अफ कन्नौज का डांडी जो था ये नरसीमा वर्मन का ये court poet था अब एक तरफ देखिए correctly match pair देखना है भोज भोज जो थे ये धर रीजन में सासन करते थे दुर्गावति जो थी गुंडवाना क्वीन थी ये दुर्गावति ठीक है समुंद्र गुप्त बिदीशा से बिलॉंग करते थे ठीक है गुप्तों के असोग जो थे गवर्णर थे उजयन के बिफोर बिकमिंग इंपेरर अफ इंडिया मोरें डैनेस्टी विधे रेफरेंस तो हिस्ट्री अफ इंडिया दे करेक्टली मैच्ट पेवर्सार फेमस प्लेसे से दूसरे तरफ है प्रजेंट स्टेट भिलसा मध्यपरदेश में प्रजेंडे गिरनार जिसके बारे में सुदर्शन लेक और गरे की चर्चा होती है गुजरात में द्वार समुंद्रा करनाटका में अस्थानेश्वरा हर्याना में अब हम देखेंगे आकिटेक्चर इंसेंट इंडिया आकिटेक्चर इंसेंट इंडिया पहला पॉइंट है अशोसियेट्स अफ खजुराहो टेम्पल आकिटेक्चर वे किस ने किस रूलरों ने खजुराहो टेम्पल को बनवाया था तो चंदेल चंदेल रूलर्स ने बनवाया था खजुराहो टेम्पल the temple of Kandaria Mahadev at Khajuraho was built by Chandel rulers the temple of Kandaria Mahadev at Khajuraho was built by Chandel rulers the temple of Khajuraho are related with what? the temple of Khajuraho are related with Hinduism and Jainism Hinduism and Jainism से related hai temple of Khajuraho Mangatishwara temple at Khajuraho is dedicated to God Shiva Mangatishwara temple which is not located at Khajuraho so Khajuraho में Dhasavatar temple located नहीं है out of the given sites namely Khajuraho temples Bhimbetka rock shelter Sanchi Istupa Mandu fort which is not a world heritage site तुम जानते Khajuraho temple एक UNESCO का world heritage site Bhimbetka जो की Madhya Pradesh में परता ये भी एक UNESCO site है सांची तो है मंडू नहीं है आंसरों का मंडू fort out of the given options namely Bhitargaon temple Teli temple of Gwalior Kandaria Mahadev temple and Uriya Uriya temple which one is built in Dravid style तीन तरीके के बिल्डिंग आर्किटेक्चर temple आर्किटेक्चर हुआ करता था एक था नगर style जो की नौर्थ में famous था दूसरा था Dravidian style जो की South में famous था तीसरा था वेसारा दोनों का मिश्रन तो Dravid style में नहीं है Teli temple of Gwalior ये एक कह सकते है कि नगर style का temple है Out of the given options namely Ajanta Caps, Kanheri Caps Kanheri परता है आपका Maharashtra में Ajanta Cape भी Maharashtra में राजगीर राजगीरी which consists of more than 100 Buddha Caps, आंसर होगा Kanheri Caps, यहां पर more than 100 Buddha Caps है Kanheri Jain temple of Abu is made up of what Jain temple जो है Abu Mount Abu का वो बना है Marble का Palitana temple जिसे दिलवारा temple भी कहते है basically Jain temple को Palitana temple is located near Bhavnagar Gujarat Palitana temple located near Bhavnagar Gujarat The Elephanta caves which were mainly sculpted sculptured for the devotees of Siva Siva के devotee के लिए Elephanta caves को बनाया गया था The ancient monuments of Elephanta are mostly devoted to The ancient monuments of Elephanta are mostly devoted to Buddhist and Savite Buddhist and Savite famous cave temples of Elephanta that are ascribed to यह राश्ट कुटो को ascribed था मतलब की इन्हों नहीं बनवाया था राश्ट कुटों नहीं बनवाया था Elora cave temples are related to Hinduism, Buddhism as well as Jainism तीनो को जो है यह दिखाया गया है यहाँ पे इस temple में Elora cave temple out of the given temples namely Sour temple Malapuram Raj Rajaswar temple Thanjore Kalidas temple Elora and Jagannath temple Puri which is an example of rock cut architecture Kelas temple जो है एक पत्थर को काट के बनाया गया है Elora में परता है The rock cut caves in western India are located in Nasik, Elora and Ajanta The rock cut caves in western India यह तीनो महराष्टा में है Nasik, Elora और Ajanta Out of the given places namely Elephanta Nalanda Ajanta Khajuraho which one is famous for Buddhist cave temple Ajanta Elora की गुफाये जो है Ajanta की जो गुफाये हैं temples है यह Buddhist architecture को बिलॉंग करती है Elora caves were built by Rastkutas ठीके Rastkuto ने बनवाया था Elora caves Out of the given temples like Vrihdeswara temple Thandzavur Lingraja temple Bhoneswar Kali Kailas temple Elora and Kandaria Mahadev temple Khajuraho which one is considered as the wonder of rock cut architecture वो है Kailas temple एक पत्थर को काट के उपर से काट के नीचे तक आके बनाया गया था The Kailas temple of Elora was built by Rastkutas Rastkuto ने बनवाया था Rastkuto ने बनवाया था The Rastkuto ruler that built the famous Siv temple of Elora is Krishn 1 The Rastkuto ruler Jisने Saiv temple Jai Elora का मनवाया था वो है Krishn 1 Rastkuto ruler who built Kailas temple of Elora Saiv Vais Siv के लिए Krishn 1 Out of the given religions Namely Buddhism Jainism Saivism and Shaktism which one had Rastkuta protection answer होगा Jainism Jainism ठीक है Rastkut जो थे Jain को embrace करके रखे हुए था Cave of Ajanta and Elora are located at Aurangabad district of Maharashtra Aurangabad district of Maharashtra Caves of Ajanta and Elora are located at Aurangabad district of Maharashtra The Caves of Ajanta and Elora are in this state of India Maharashtra में located है Correctly matched pair देखना है Gupta temples और उसके location Brick built temple ये भीतर गाउं में Dasavatar temple देवगड में Siv temple Bhumara में है और Bisnu temple Aaron MP में है Gupta का ये temple हुआ करते है Gupta period का The art of Ajanta The art of Ajanta was mainly patronized by Vakatak dynasty and Gupta dynasty ठीक है Vakatak and Gupta dynasty both Ajanta Caves are linked with Jatak story Jatak story ऐसी story हुआ करते थे जिसमें Gautam Buddha के previous year life के बारे में बताया गया था लोगों के द्वारा कही गई ये कहानिया हुआ करते थे तो इसमें Ajanta Caves में Jatak story को pictorial depict किया गया The painting of Bodhi Sattva Padma Pani is one of the most famous and often illustrated paintings at Ajanta The painting of Bodhi Sattva Padma Pani is one of the जिसमें Kamal का फूल लेके बैठे हैं is one of the most famous and often illustrated painting at Ajanta Out of the historical places namely Ajanta Caves Lepakshi Temple Saanchi Sattva which one is or are known for Mural Painting Mural Painting जो है Diwal Pe Painting वो Ajanta Caves और Lepakshi Temple में जो है दिखाया गया The common two two historical places known as Ajanta and Mahabalipuram तो दोनों जगह जो है Rock Cut Monuments बनाए गए Ajanta में Caves बनाए गया Mahabalipuram में जो है वो पूरा रथ जो है मंदिर बनाए गया Correctly Matched पेर देखने है Humpy जो है साइठ है Karnataka की Humpy जो है साइठ है कहाँ पे Karnataka में Nagarjun Kunda साइठ है आंदर परदेश में Sisu पालगर जो है Odisha में साइठ है अरिक मेडू जो है साइठ है ये पुड़ुचेरी में The Kunark Sun Temple is built by Kunark Sun Temple जो है बनाया गया था Narsim Dev वर्मन 1 के दौर Black Pagoda और Kunark Sun Temple is located at Kunark Odisha Black Pagoda और Kunark Sun Temple is located at Kunark Odisha The Sun Temple of Mudhera जो कि Gujarat में पढ़ता है It lies in the state of Gujarat Sun Temple of Mudhera Gujarat अगला देखे correct statement चूज करना है correct statement बताना है पहला statement जो correct है वो है The Sun Temple of Multan जो कि पाकिस्तान में पढ़ता है is mentioned by Vensang Abu Jaya Al-Mashodi और Al-Varuni टीनो ने इसको mention किया है The pilgrimage of Sambalpur was associated with Sun Varsy The pilgrimage of Sambalpur was associated with Sun Varsy Lingraja Temple is located at Lingraja famous temple जो है located at Bhuneshwaram Bhuneshwaram Out of the given temples namely Brahmeshwara Temple Jagannath Temple Lingraja Temple and Raj Rani Temple which one is the largest and the tallest surviving temple of Odisha answer होगा Lingraja Temple largest and tallest surviving temple है Odisha का Jagannath temple is located in the state of Odisha Jagannath Temple is located in the state of Odisha ठीक है Odisha next है The temple of Bhuneshwar and Puri was built in Nagar style तीन तरीके के style होते थे Nagar style Dravidian style विशारा style तो Nagar style जो था वो North Indian temples में यूज होता था The idols of Lord Jagannatha Subhadra and Balabhadra is sanctum and torum at Jagannath Puri temple are made up of ये लकडी के बने वूड के बने Angkor वत विश्नु temple ये एक मतलब विश्व का सब्से बड़ा temple है काफी बड़ा temple है ये कहां पे located है ये Siam Rip Northern Cambodia में located है Angkor वत विश्नु temple ये located है Siam Rip Northern Campodiam Borobudur Stupa is situated Borobudur Stupa ये Java Indonesia में situated Borobudur Stupa situated Java Indonesia The initial design and construction of which massive temple took place during the reign of Suryavarman Dutia The initial design and construction of which massive temple took place during the reign of Suryavarman Dutia answer होगा Angkor Wat Temple Gopuram Gopuram in temples of Dravidian styles stand for what? Gopuram in temples of Dravidian style stand for ornamental and multi-storied structures on the gateways Gopuram gate style of Gopuram पूरम वेर बिल्ट बाई पल्लव रूलर से गें ठीक है पल्लवों ने बनवाया था यह दसे बेन रथ टेंपल अफ महाबली पूरम वाज बिल्ट बाई आंसर होगा नर्शिम बर्मन वन नर्शिम बर्मन वन ठीक है आउट अप गिवन रथ टेंपल नेमली द्रौपदी रथ भीम रथ अर्जुन रथ धर्म राज रथ विच वन इस दॉट इसमौलेस्ट है द्रौपदी रथ तो करेक्टली मैच पेर देखना है आपको प्लेस और मोनुमेंट से रिलेटेट इलिफेंटा जो केप्स है यह रेच्व है Jain का घजुराहो टेंपल है को चौह लूट टेंपल है साची में स्टूपा है बुद्धिस्ट इस्तूपा मद्यपर्देश में अब देखना है correctly matched pairs को historical sites एक तरफ है दूसरे तरफ है states है भीम बेट का जो है historical site है pre historic period के जो men रहते थे वो इसमें रहते थे मध्य परदेश में यहाँ पेंटिंग्स पाई गई है सोर टेंपल जो है तमिल्नाडू में हम्पी करनाटका में बीजने करें इंपायर का यह capital हुआ करता था मानस जो है असाम में करेक्टली मैच पेर देखना आपको एलोरा केप्स जो है है कावर लेकर कामरी यह जाते हैं रहां सारनात जो है यहाँ पे सर्मन दिया था कि गौतम बुद्धा ने दिलवारा में जैन टेंपल मौंत आभू पर बदरी नाझ जियो यह विशन टेंपल यहाँ बदरी नांके बिसन टेंपल गरेक्टली मैच पेर देखना है così क्ट यह लोकेटेड है करनाटका में ठीक है यह ज्याइन का जो है एक स्टेच्वरा न्यूड स्टेच्वर तो दक्रेक्ली में स्पेर देखना है नालंदा एक यूनिवर्सिटी हुआ करते थी बुद्धिस्ट उनिवर्सिटी बहुत फेमस जिसे इवन बक्तियार खिल जी ने बर देखने आपको बाग केव जो MP में पढ़ता है महां पेंटिंग काफी ज्यादा मिलेगी पेंटिंग से महां पर हैडलेस स्टैच्व अफ कनिस्का यह मतुरा यूपी में पाया गया है उसका सर ही नहीं है है एडलेस स्टैच्व तलवार्कों से हुए है दसवतार टेंपल देखर उत्तरप्रदेश में इनसीं ताउन अफ तक्सिला इस लोकेटेट बेटेविन द रिवर्स इंड़स औ झेलम नदी जो तक्सिला जो है एंसंट ताउन हुआ करता था तक्सिला में उनिवर्सटी थी थी फेमस सबसे पुरानी उनिवर्सटी थी इंड़स और झेलम नदी के बीच में ये टाउन था Sonagiri is the highest among 103 Jain temples lies in the proximity of Datiya district of MP Sonagiri the highest among 103 Jain temples lies in the proximity of Datiya district of MP, Dilwara Jain temple is situated at Mount Abu in Rajasthan Biru Pakchha, Biru Pakchha temple is located at Hampi, Karnataka Biru Pakchha temple is located at Hampi, Karnataka the Nagar, the Dravid and the Visara are three main style of Indian temple architecture Nagar north me, Dravid south me or Visara mixture the two with reference to cultural history of India, the term Panchitna refers to style of temple construction, Panchitna style of temple construction Namishranya Naimishranya, the famous pilgrimage is located in the district of Sitapur, Uttar Pradesh Naimishranya is the famous pilgrimage is located in the district of Sitapur, Uttar Pradesh with reference to Indian history of art and culture the correct pairs are, a famous work of the sculpture other side Ajanta in the and the grand image of Buddha's Mahapari Nirvana with the numerous celestial musicians above and the sorrowful figures of his followers below is shown in the Mammalapuram in Mamalapuram in Mamalapuram in Arjun's Penance Descent of Ganga sculpted on the surface of huge boulders as he rescued goddess earth from the deep and chaotic water sculpted on the rock Bara Correctly matched pairs आपको देखने हैं Correctly matched pairs गांधार जो art था ये कुशानों के सम्हार में डेवलोप गुआ था Indo-Greek का mixture था Junagut Rock is encryption Rudrudaman 1 का था ठीक है संस्कृत में ये लिखा गया Milind Panha Minander से related है Milinda के questions कहते है Milind Panha को Taksisila encryption Patika से related है Next, out of the given options namely Lingraja Temple at Bhuvaneswar Rock-cut elephant at Dhauli Rock-cut monuments at Mahabalipuram Varaha image at Udaygiri which one was made earliest with reference to art and archaeological history of India Ansaruga Rock-cut elephant at Dhauli Ajanta Caves are in the rocky northern wall of the V-shaped gorge of river named the Vaghora river Vaghora river के rock V-shaped valley में located है Ajanta Caves are in the rocky northern wall of the V-shaped gorge of river named Vaghora river अब दिखेंगे South India चोल चोल चालू के पल्लव और संगम पिरियद तो South India के history अब जानेंगे is at Vrideswara temple से लिकर some regions of Dickon तक फैला हुआ था out of the given options namely Kaveri Patinam, Mahabalipuram, Kaanchi, Tanjaur which was the capital of Chola तो Tanjaur जो था capital था चोलू का the dynasty which was famous for efficient rural administration was Chola dynasty पताया ना कि गाउं self-governed हुआ करते थे development of village autonomy was a unique feature of it of administration system of Chola again answer is Chola same question repeat हो रहा है a lot of details regarding the village administration under the Chola's are provided by the encryptions of encryption of Uttar Mirur encryption Uttar Mirur encryption से मैं पता चलता है कि village जो थे वो self-governed थे during the rule of Chola king who looked after garden administration during the rule of Chola kings who looked after the garden administration answer होगा थोट्टा वरियम थोट्टा वरियम the correct statements regarding Chola's are the Chola's ने defeat किया Pandya और चेरा दोनो रूलर्स को and establish किया अपना dominion over peninsular India completely in the early medieval times the Chola sent an expedition against the Selendra empire of Southeast Asia and conquered some areas ठीक है Southeast Asia तक ये फैल गए थे इनकी navy बहुत strong थी तो Selendra empire तक पहुँच गया थे ने वहापे bronze icons of Natraj cast Natraj जो है basically वो form of Siva है bronze icons of Natraj cast during the Chola period invariably so the deity with how many hands चार हाथ हुआ करते थे सिव के ठीक है Natraj जो है dancing form में बाल खुला हुआ एकदम Natraj the famous sculpture of Chola's is where the famous sculptures of Chola's is where bronze sculpture of Natraj Siva the Dakshin Murthy idol of Siva depict him in the form of teacher the Dakshin Murthy idol of Siva depict Siva in the form of teacher with reference to a statue of Natraj the lord of dance following a statement are correct the image represents dancing Siva having forehand बिलकुल सही है in his right ear he wears a man's earring a woman's in the left right कान में जो है men का earring और left में woman का earring पहने हुए next has 72 traders who were sent to China during the tenure of witch king 72 traders जो की China भेजे गय थे वो tenure था Kolutunga वन का Kolutunga वन का ठीक है ये चोलो का एक सासकत है अगे out of the South Indian states namely चोल चेर पांडया राष्टकुटा who was famous for its naval power तो ने भी बहुत स्ट्रंग थी चोलो की इसलिए सैलेंदर एंपायर तक महुँच गय थे South East Asia में the चोल रूलर who converted the Bay of Bengal in the चोला लेक जिसे हम गंगाई चोल मंडलम बोलते थे ये राजंदर वन थे ठीक है Bay of Bengal को चोला लेक बना दिया था इसने राजंदर वन the founder of गंगाई कोंड चोल पूरम is राज राजंदर वन राज राज वन का बेटा था ये राजंदर वन चोल रूलर who is credited to have built a huge artificial lake known चोल गंगम गंगाई चोल तो ये राजंदर वन ने बनवाया था the temple are chronologically arranged तो सब्त पगवड़ा सबसे पहले बना था फिर सोर टेंपल महाबली पूरम का फिर बना बिर्देश्वरा टेंपल राज राज वन ने बनवाया गंगाई चोल कोंड चोल पूरम बनवाया temple ये राजंदर वन ने बनवाया the चोला किंग who started naval army is राज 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 वन राज राज वन ने ही naval army जो है बना दी थी navy अपनी खड़ी कर दी the चोला किंग who conquered the northern part of Sri Lanka was again राज राज वन the चोला किंग who conquered northern part of Sri Lanka राज राज वन और इसके बेटे राज अंदर वन ने पूरा ही कंकर कर लिया Sri Lanka का पूरा ही जीत लिया खाली northern part Sri Lanka का जीता था राज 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 वन ने और इसके बेटे ने पूरा ही जीत लिया the correct statements regarding चोला are correct statement क्या है we have much more information about चोला's than their for predecessors the चोला rulers adopted the practice of having encryptions written on the walls of temples giving a historical narrative of their victories तो इसे हमें इनके बारे में जादा जनकारे में next है the चोल मुनार्क the चोल मुनार्क who gave complete freedom to Sri Lanka and got his daughter married to the Sinhala prince was Kolutunga I इसने जो है आजाद कर दिया बिलकुल Sri Lanka को और अपनी बेटी का भी ब्याह कर दिया Sinhala prince है Udayan Jiral Udayan Jiral belongs to चोल dynasty Udayan Jiral belongs to चोल dynasty एक तरफ है term बुसर तरफ है description Eripati Eripati जो था ये land को बोला जाता था उस समय revenue from which was the set apart from the maintenance of village tank Ghatikas colleges थे generally attached to the temples Taniyurs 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 were a very large village would be administered on as a single unit called Taniyurs बहुत बड़े village होते थे single unit के तरफ से administered के जाता था Taniyurs out of the given trade centers of ancient India namely Tagara Shripur Tripuri and Tamr Lipti ये सब ports हुआ करते थे which was on the trade route connecting Kalyan with Vengi answer होगा Tagara Tagara next है the greatest king of Chalukyya dynasty was Chalukyya का greatest king था Pulkesi नित्य जिसने हर सवर्धन को हरा दिया था ठीक है next है the information about king which is found in the Kuru's Pal encryption is Sumeshwar 1 is Sumeshwar 1 the information about the king which is found in the Kuru's Pal encryption is Sumeshwar 1 out of the given dynasties namely Chol dynasty Chalukyya dynasty Pal dynasty and Sen dynasty which assigned to the ladies high ranking positions in administration ladies को जो है अपने administration में highest rank दिया करते थे Chalukyya the capital of Chalukyya was Vatapi या फिर Badami भी कहते हैं the capital of Chalukyya was located at Vatapi out of the given institution namely Sreni Nagaram Nana Desis Mani Gram and which belong to the foreign trade answer होगा Nanadenis Nanadesis और Mani Gram जो था foreign trade से related था the name of poet Kalidasa is mentioned in the I-hole encryption of Pulkesh Indutya जिसे Ravikriti ने इसका court poet ने इसे लिखवाया था the name of poet Kalidasa is mentioned in the I-hole encryption of Pulkesh Indutya the term Yavana Priya mentioned in the ancient Sanskrit text denoted to Piper Black Piper जो था है न उससे related था Yavana Priya the Sangam literature Tolka Piam is a text of Tamil Grammar क्या है Tolka Piam एक Sangam literature है और ये किस चीज से related है ये Grammar से related Tamil Grammar the author of Sila Paddikaram इसका author थे Elango Adigal जो author थे Sila Paddikaram के ये थे Elango Adigal अब एक तरफ है epics दूसरे तरफ है subjects किस subject को deal करता था Sangam literature का ये epic था थिरु कुरल जो था ये philosophy को deal करता था Tolka Piam Grammar था Sila Paddikaram love story थी basically मनी में कलाई जो था ये merchant story रखाता merchant story from the excavation of ancient sites given namely Madurai Tamra Lipti Tondi Arik Medu from which the information has been gathered regarding brisk trade relationship relations between India and Rome during the early centuries of Christian era is Arik Medu is Arik Medu Amphora jar Amphora jar kya है Amphora jar is a tall double-handled jar Aisha jar हुआ करता Amphora jar double-handled हुआ करता था Out of the given dynasties namely Kadamb Cher Chol Pandya which is not mentioned in the Sangam literature Out of given dynasties namely Kadamb dynasty Cher dynasty Chol Pandya dynasty which is not mentioned in the Sangam literature is Kadamb dynasty इसके बारे में चर्चा नहीं है Sangam Out of the given ruling dynasties namely Cher Chol Pandya which was not a ruling dynasty of Tamil country during the Sangam age Pallav जो था ये Tamil Sangam age में नहीं था ठीक है Cher Chol Pandya जरूर थे Sangam period में बद पल्लो बाद में आया था काफी Following statements is correct about Sangam literature in the South India Following statement is correct about Sangam literature in ancient South India पहला जो सहिए वो है Religions Religious Anthology Kural composed in the language of Religious Anthology Kural composed in the language of Tamil In the language of Tamil The author of Tamil Ramavataram The author of Tamil Ramavataram is Kamban The author of Tamil Ramavataram is Kamban With reference to the cultural history of medieval India Correct statement बताना या Medieval India आगया ठीक है, with reference to मुलब थोड़ा एक question आगया है With reference to the cultural history of medieval India true statement is Siddhaaj जो थे Tamil region where monotheistic and condemned idolatry को पूजा करते थे Lingayat of Kanada Lingayat region question the theory of rebirth and rejected the caste higher ये Lingayat community है Karnatak के अभी भी है ठीक है, ये Lingayat को पहनते है लिंग को जो है उसका छोटा form बना के पहनते है The correctly matched pair बताना है गुप्त जो है देवगर टेंपल से related है चंदेलो का खजुराहो टेंपल था चालुक्यों का बदामी टेंपल था पल्लाहो का पाना मलाई टेंपल काफी फेमस रहा है रूलिंग डाइनेस्टी और उसके कैपिटल्स बताने है पल्लाहो की कांची पूरम थी पांडियो की किंडम की जो कैपिटल थी वो मदुराई थी यादवों की थी देवगिरी और काकातिया की थी वरंगल काकातियां की थी वरंगल correct chronological order of the events बताना है इबनाई इस्टेब्लिश्मेंट अब पल्लो पावर अंडर महेंद्र वर्मन वन पाल डानेस्टी फाउंड़ बाइ गॉपाला ये भी सही है राइज अफ प्रतिहार अंडर दे किंग भोजा ये भी सही है, इस्टैबिश्मेंट अफ चोल पाउर अंडर दे प्रांत का वन भी सही है दे फेमस साउथ इंडिया, इंडियन, बैटल अफ तुक तकोलम वस फ़ट बिट्वें तो जब बैटल अफ तकोलम है, वो डिसाइडर बैटल था, चोलो और राष्टकुटो के बीच में, जिसमें राष्टकुटा बिजई हुए थे Out of Kushana, Chera, Western Saka and Vakataks, who established trade relation with Roman Empire Chero का जो trade था, वो Roman Empire के साथ था, इन में से Kushana, इन में से जो cher थे, इनका जो है trade relation था, Roman Empire के साथ Out of the given option, namely Chatur Vedin Mangalam Parishad Astadigas Manigrama which was the corporation of merchants in the ancient time Manigrama ये traders का cooperation हुआ करता हुआ corporation the river that has the life line of Pandya estate was Vengi river the river that has the life line of Pandya estate was Vengi river the Sangam parts the Sangam parts that were situated on the western coast the Sangam parts that were situated on the western coast was Tondi ports होगा Tondi port था Masoori था Musiri, Noura और Nil Sinda ये सब ports हुआ करते थे Sangam period के western coast पर थे according to Sangam text the term कौन, को, मनन they were attributed to King ठीक है according to Sangam text the terms कौन, को, मनन they were attributed to King 3rd Sangam जो था कब हेल्ड किया गया है? Madurai में held किया गया था 3rd Sangam Madurai में और इसके text काफी जयादा प्रिजब्ड है तीन संगम अभी तक हुआ था last वाला 3rd था the Sege who said to have Aryanized South India the Sege वैसा साधू बताना है जिन्होंने South India को पूरा Aryanized कर दिया इनका नाम है Agasthya Arisi Agasthya Arisi State और उसके capital को match करना है चालुक्यों का capital बाधामी या बतापी हुआ करता था पल्लवों का capital काची पूरा हर्सा का कन्योज था पहले थाने सुर्थ था बाद में कन्योज शिट कर लिया था पांड्याओं का था पांड्याओं का दुराई नेक्स है था प्रेक्ट क्रोन लोजिकल ओडर अपल्लव रूलर्स एकॉर्डिंग तो देर रेन सबसे पहले महेंद्र वर्मन वन छेसो से लेकर छेसो तीस एडी तक सासन किया फिर नर्सिंग वर्मन वन छेसो तीस से लेकर छेसो अरसाट एडी तक सासन किया फिर परमेश्वराम वन फिर नन्दी वर्मन वुतिय साथव से शाथवांड़ रूलर्स खांड़िंग तक सासन कीया आउट अफ थाईवन चैनीश ट्रेवलर्स नेमली फाहियान, वेंसां, इथ सिंग, मातवालिन who has given an account of relationship of China with India during the reign of चलुक्यास तो इसका सही आंसर होगा मातवालिन मातवालिन Out of the given dynasties नेमली चलुक्यास, राजपुतास, गुपतास and मौर्यास who did not rule over North India तो राजपुतो ने North India में सासन किया गुपतो ने किया नौर्थ इंडिया में पूरा मौरयों ने किया, चलुक्यों ने साउथ इंडिया में किया ठीक है, साउथ इंडिया बतापी और बदामी वाले चलुक्यास The capital of Kadamb King was वनावसी The capital of Kadamb Kings was वनावसी Minakshi Mandir यह Madurai में located है, Minakshi Temple ठीक है Minakshi Temple, Madurai The dynasty of South Indian King who sent an ambassador to the Kingdom of Rome in 26 BC belongs to Pandya The dynasty of South Indian King who sent an ambassador to Kingdom of Rome in 26 BC belongs to Pandya आपको list को correctly match करना है Minakshi Mandir जो है, Madurai में Balaji भी सुनात का यह मंदिर है Benkateshwara Mandir जो है Tirumala अंदरपर्देश में है Mahakal Mandir उजयन में है Velour Matha मठ जो है Velour Mat यह Havada West Bengal में Velour Mat फिर आता है Ancient Literature and उसके Literatures ठीक है The title Father of History rightly belongs to Herodotus ठीक है जो title है किसे कहते Father of History तो वो Herodotus को कहा जाता है The writer of Mudra Rakshas was Bisakhad The writer of Mudra Rakshas was Bisakhad Bisakhadad की यह रचना है Mudra Rakshas Next point is the classical work of literature which were written during the Gupt era ठीक है गुप्त पीरियेट के समय में अमर कोस ठीक है काम सुत्रा मेग दूता कालिदास की रचना और मुद्रा Rakshasam ठीक है यह important रचनाएं हैं गुप्त पीरियेट के समय में Bible Book of North Indian Classical Music is नाट्य सास्त्रा Bible Book of North Indian Classical Music is नाट्य सास्त्रा एक तरफ है टेक्स्ट दूसरी तरफ है ओथर चेक है तो राग मला के ओथर है पुंद्रिक विठ्थल रास कॉमडी के हैं स्री कंठा राग विबोध के हैं सोमनाथा और चतुर डंडी प्रकासिका के हैं वेंकट रमना दसकुमार चरितम वस कंपोजड वै दसकुमार चरितम वस कंपोजड वै डांडी आंसर होगा डांडी कुमार संभवा कुमार संभवा अन एपिक पोएम वस कंपोजड वै कालिदास The ancient name of world famous tourist destination of Sanchi was Kaknam The ancient name of world famous tourist destination of Sanchi was Kaknam Out of the given options namely Malvik Agni Mitram Abhijyan Sakuntalam, Kumar Sambhavam, Janaki Harnama Which was not written by Kalidas So Kalidas ने Malvik Agni Mitra लिखा है जिसमें अगनी मित्र के बारे में और Malvika जो उनकी girlfriend थी उनके बारे में लिखा गया है Abhijyan Sakuntalam again बहुत प्यारी रचना है उनकी और Kumar Sambhavam भी तो इसमें जो नहीं है उनकी रचना वो है जान की हर नमन The correctly match Piers are एक तरफ है book दुसरे तरफ है कौन सा जो है composer थे उसके तो पानीनी ने लिखी अस्ट ध्याई ठीक है अस्ट ध्याई एक grammar के उपर book है पानीनी ने लिखी है और वतसायन ने काम सुत्रा लिखा है चाणक्य ने अर्थ सास्तर की रचना की थी और कलहण ने राज तरंगनी लिखी थी हरसबरधना के period में राज तरंगनी written by कलहण is associated with the history of कस्मीर आंसर होगा history of कस्मीर कलहण ने लिखी है राज तरंगनी अस्ट ध्याई was written by पानिनी एक grammar की किताब है अब फिर से correctly match करना है भरावी किर्थ अर्जुनिया के रचैता है किर्थ अर्जुनिया के रचैता भरावी है हरसा ने लिखी थी नागनन्दा रतनावली प्ले राइट्स थे ये कालिदास ने मालविक अगनी मित्रा और रघुबंसा लिखी थे राज सेखरा ने करपूर मंजरी लिखी थे आउट अप गिवन संस्कृत वर्ट नेमली नैसा धिया चरित्रा किर्थ अर्जुनियम सीसु पाल वधास दसकुमार चरित्रम विच हैस टेकन अप देर थीम फ्रम महाभारता अंसर होगा तीन है ये ठीक है नैस धिया चरित्र किर्थ अर्जुनियम और सीसु पाल वध सीसु पाल वध करेकली मैच पेर बताना है स्कॉलर और दूसरे तरफ रिलेटेट फिल्ड विसाख धत जो की मुद्रा राक्षस के रचैता थे एक ड्रामा इन्होंने लिखी थी बराहमिर एस्ट्रोनॉमी से रिलेट थे चरक मेडिसीन साइन्स से रिलेट थे और ब्रहम गुप्त जो थे मैथेमेटिसियन थे यह सिर्फ परसिप्शन के बारे में है क्या सोचते हैं आप क्या परसिप्शन रखते हैं उसके बारे में तो ब्राहमिर की जो पंच सिध्धान्तिका है यह बिसिकली ग्रीक एस्ट्रोनॉमी के उपर बेस्ट है करेक्ली मैच पेर्स देखने है कालिदास की रचना रगुवंसा है भासा की रचना है स्वप्न वसा वेद्रतम बाणभट ने कादंबरी लिखी है और हरसा की एक प्लेराइट है रतनावली मिलिंद पनहा इस पाली टेक्स्ट मिलिंद पनहो यह कोश्चन अफ मिलिंदा मिनांडर यह पाली टेक्स्ट है आउट अफ नेटी पकरमा आउट अफ नेटी पकरना परिशिष्ट परवन अवंदना सतका और त्रिस तिलका सना महापूरन जैन टेक्स्ट आर जैन टेक्स्ट इसमें से परिशिष्ट परवन और त्रिसा सतिल लक्षना महापूरान Out of the given rulers Namely Diodorus 2 Dmitrius Meander and Strabo 1 Which throws Light on Indo-Greek ruler Answer ho ga Menander Milind Panha is in the form of A dialogue between King Menander And Buddhist monk Nagasena Milinda ne Buddhist monk Nagasena se question karay thay Usi question ko am loog Milind Panha mein pardate ha Out of the given sources Namely Sangam Sahitya Milind Panha Jatak tells which source is silent About the trade routes for ancient India Answer ho ga Sangam Sahitya King a taraf hai Dueser taraf hai court poet Chandragubh Dutiyaj jathe Yek Kalidasa inke court poet thay Samudragubh ke court poet thay Harishena aur Harusvardhan ke thay Baanabhat Alaudin Khilji ka court poet thay Amir Khushro The Tarangas that are in Raj Tarangani Of Kalhandi total is me 8 Tarangas Out of the given options such as Bilhan and Meru Tunga Bilhan and Mamata Jonah Raja and Meru Tunga Jonah Raja and Shri Vara Those continued the Raj Tarangani of Kalhand is Jonah Raja and Shri Vara So a good point is Sondranand Sondranand was the composition of Sondranand joh composition thay Asughos ka Asughos Nagananda Ratnavali And Priyadarshi ka Tien playwrights thay Yek khud Harishvardhan Ne likha hai Nagananda Ratnavali And Priyadarshi ka Tien playwrights hai Yek tieno Harishvardhan Ne likha hai Among Harish Charitr Kadambari Devi Chandra Guptam And Priyadarshi ka Which play was written by Harishvardhana To Harishvardhana Ne joh hai Isme likha hai Kau nsa Priyadarshi ka Answer ho gha Priyadarshi ka Tien usne playwrights Likhe te khudhi Nagananda Ratnavali Or Priyadarshi ka Out of the given works Namely Priyadarshi ka Nagananda Harish Charitr And Ratnavali Which were authored by Harsa To Harsa Nen Priyadarshi ka Nagananda Or Ratnavali Tien joh hai Playwrights Likhe hai Out of the given works Namely Amar Koshah Siddh Siddhant Siromani Brihat Samhita And Stang Hidayam Which is Encyclopedia In Nature Answer ho gha Brihat Samhita Answer ho gha Brihat Samhita The correctly match Pair Bata na hai Aapko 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 Mirich Kattikam Ki Rachna Sudrak Nekari Mirich Kattikam Ki Rachna Sudrak Nekari Moodra Rakshas Ki Rachna Vishak Adat Ki Hars Charit Ke Rachita Baan Bhaan Bhaat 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 Budh Charit Ke Rachita Asso Ghos The correctly matched Pair Aapko Bata Bara Mihir Ki Rachna Voh Vrihat Samhita Vishak Adat Ki Rachna Devi Chandr Guptam Bilhaan Ki Rachna Vikramadev Charit Tam Meru Tung Naga Ki Rachna Prabhand Prabhand Chintamani Prabhand Chintamani Next Karpur Manjari Karpur Manjari Was written By Karpur Manjari Was written By Answer Raja Sekhara Karpur Manjari Was written By Answer Raja Sekhara Sakuntalam Sakuntalam Was written By Kalidas Answer Kalidas Sakuntalam Kis Ki Rachna Hai Kalidas Out Of The Given Literary Masterpieces Namely Mirich Katikam Megh Duttam Ritu Sanghar And Bikramo Vaishyam Which Is Not A Masterpiece Of Kalidas Answer Mirich Katikam Dandin Ki Rachna The Protagonist The Protagonist Of Play Malvik Agni Mitra Written By Kalidas Is Agni Mitra Agni Mitra Sungh Dynasty Se Belong So Out Of The Given Books Of Ancient India Example Ke Tor Shopna Vasha Vadata Is Ke Alava Malvik Agni Mitra Megh Dutta Ratna Wali Which Has The Love Story Of The Son Of Founder Pus Sungh Dynasty Founder Pus Mitra Sungh Bete Love Story Malvik Agni Mitra Agni Mitra Malvika Love Story Is Kalidas Ki Rachna The Author Of Swapna Vasha Vadata Is Answer Ho Bhasa The Author Of Geet Govind Jaydeo Ki Rachna Hay Geet Govind Kaffee Famous Say Var Var Puchha Jata Geet Govind The Court Of Which King Was Established Sorry The Court Of Which King Was Imbellished By Jaydeo The Court Of Which King Was Imbellished By Jaydeo Answer Lakshman Sen Correctly Match Payr Batana Hai Aishtang Samgraha Medical Se Related Das Roop Ka Play Hai Leelawati Math Se Related Maha Maha Vase Grammar Ki Book Patanjali Ki Rachna Hai Write to Write is Work only But never With its Fruit This is Stated in The book Of Geetha The epic In which It was Told That It was Told What is Here Is Also Found Elsewhere But If Not Here Is Found Nowhere In The Else To Maha Bhaarat Epic Me Kha Gya Khi Jho Yaha Pe Hai Har Jaga Milega Jho Yaha Pe Nahi He Kahi Nahi Maha Bhaarat Out Of The Given Ancient Books Namely Hitopades Pancha Tantra Katha Sarit Sagar Sakuntala Which Has Been Translated Into Fifteen Indian And Forty Foreign Languages Sarma Khi Rachna Panch Tantra Was Originally Written By Answer Bishmur Sarma The Author Of Vinay Pitak Vinay Pitak Sut Pitak Or Avidamb Pitak Sorry Vinay Pitak Not Vinay Patrika The Author Of Vinay Patrika Is Tulsi Das The Author Of Vinay Patrika Is Tulsi Das Correctly Matched Pairs Vatana Hai A Taraf Dekhye A Kho Sarv Varma Katantra Sudrak Ki Rachna Hai Mirich Katikam And Sudrak Ki Rachna Hai Vigyan Vigyanishvara Ki Rachna Hai Mithak Sara Kalhan Ki Rachna Hai Raja Tarangani Out of The Given Options Namely Aryabhat Brahma Gupt Bhaskar And Lal Who Is Especially Known For His Contribution To The Field Of Algebra Algebra Ke Field Me Kaafi Bada Contribution Diyata Bhaskar Sahab Ne Author Of Leelawati Bhaskar Dhrithi Was Author Of Leelawati Bhaskar II Was Mathematician The Leelawati The Baskar To Mathematician The Religious Text Which Explains The Eight Different Phases Of Agricultural Work The Religious Text Which Explains The Eight Different Phases Of Agricultural Work Millind Panah R Aravat Partly Putra Me Indian Mathematician Or Astronomer Ther Jinnoh Nih Pi Value Laghbagh Aaj K Date Me Jitni Nikal Ke Us Summye Dhe Out Of The Given Indian Mathematicians Namely Bhaskar Barah Mihir Brahma Gupta And R Aravat Who Invented Decimal Place Value Answer R Aravat Out Of The Given Indian Mathematicians Namely Bhaskar Barah Mihir Brahma Gupta And R Aravat Who Invented Decimal Place Value Answer R Aravat The Author Of Matta Vilas The Author Of Matta Vilas Prahasna Was Answer R Mahendra Verma The Ancient Name Niloth Pala The Ancient Name Niloth Pala For Mahanadi Was Stated In Vayu Purana Was Stated In Vayu Purana Mahanadi Urishah Kek Nadie Manusmriti Is Mainly Related To What Manusmriti Is Mainly Related To Social System Jaha Society The Great Lawgiver Of Ancient Times Was Manu Zero Was Discovered Jiro Discovered Had A Anonymous Indian N N N N N N Correctly Match Pair Vata Life Of Wayne Sang The Natural History के रचाइता प्लीनी है हिस्टोरिकल फिलिप के यह पॉंपियस ट्रोगस करके एक ब्यक्ति उन्होंने देश्ट्री लिखा है हेरोडोटस ने और इनहीं को जो है फादर रफिस्ट्री कहा जाता है सितार वीना सरोद और तबला में सबसे पुराना जो है मुजिकल इंस्ट्रूमेंट है वह बीना इस्टोरिकल वर्क गौदा वाहो लाइक कलहंड सराज तरंगनी वाज रिटेन वाई आंसरोगा वकपती एह स्ट्रीकल वर्क गौदा वाहो लाइक कलहंड सराज तरंगनी वाज रिटेन वाज़ अवकपती with reference to the history of ancient India the correct statement आपको बताना है with reference to the history of ancient India correct statement बताना है so in the Mitakshara system in the Mitakshara system the sons could claim right to the property during the lifetime of father whereas in Daya Bhaga system it is the only after death of father that the son can claim right of the property with reference to Chaunshat Yogini temple with reference to Chaunshat Yogini temple situated near Morena the correct statement that it is a circular temple built during the reign of Kachapagata dynasty and its design has given rise to the popular belief that it was the inspiration behind the Indian parliament building Chaunshat Yogini temple Indian parliamentary building with reference to the history of ancient India Bhav Bhuti, Hastimalla and Chameshwara they were famous playwrights playwrights अब देखते है प्री मीडाइवल पीरियेट से रिलेटेट कुछ MCQs कुछ पॉइंटर्स जो की दो पेज में खतम हो जाएगा फिर एक वीडियो में मैं मेडिवल हिस्ट्री भी कवर करा दूँगा चल यह स्टार्ट करते हैं इनकी लड़ाई हुई थी अधिश गोबिंद चंदर गड़वाल डायनिस्थी की थर्म चक्र जैन विहार एट सार्नात ठीक है कुमारा देवी, एक क्वीन थी गोबिंद, चंदर जो की गड़वाल डायनिस्थी से बिलाउंग करते थे she constructed dharma chakra jaina we are at sarna according to hamir maha qabye the chauhanas were according to hamir maha qabye ki mahanay to chauhan they were surya vansis they were surya vansis alhaar udal alha udal were related to what they were related to mahoba mahoba स्मोफबा से भी लॉनग करते थे अल्हावूदल है The author of पल्ठवीजी रासुー इस चंदबरदाई चंद बरदाई की रचना है प्रिथुराज रासु जिसे फिण् ni स्टोरी के बारे में बताए गए तो अ Article प्रिठ्वी राज विजय जयनका ठीक है तो सारंग देव राइटर कंपोजर है हमीर रासो के चंद बरदाई ने लिखि ती प्रिठ्वी राज रासो जागनिक ने लिखी आलहा खंड और नर्पती नलहन ने लिखा है विशाल देव रासो विशाल देव रासो आउट अप गिवन डाइनेस्टी नेमली परमार डाइनेस्टी, सुलंकी डाइनेस्टी तोमार डाइनेस्टी, चोहान डाइनेस्टी who founded the city of दिली या फिर दिली का कहते हैं जेजक भुक्ती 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 जेजक भुक क्ठाइब स 20 सिते हétat ऐसे टुक्र मावियायर मैं आ था था ये स्वंपूरा का महा विए तो पाल ने देशितन उनिघ्रक्ड है सुमपुरा का महा विए थिक है आउट है अजलनेर्फेश की आप दो मोकित बनवाने वाला धरम पाल ही था धरम पाल और इसका गोपाल जो था उसने उदंत राय का उदंत पूरी का एक युनिवर्सिटी बनाया था विक्रम सिला उनिवर्सिटी वाज एस्टैबलिश्ट वाइ रूलर ऑफ पाल डाइनिस्टी जो की मौडरन डे बेगु सराय में पढ़ता है ठीक है दा युनिवर्सिटी अब बिक्रम सिला वाज लोकेटेद इन मौडरन स्टेट अब बिहार बेगु सराय में जिसे तहस्नास कर दिया था बिसिकली बक्तियार खिलजी ने आउट अब गिवन प्लेसे नालंदा बिक्रम सिला तक्षसिला उदन्त पूरी विच वाज नौट दूर बहुत पहले की उनिवर्सिटी थी मेडिवल पिरियड में अर्ली मेडिवल पिरियड में यह नहीं थी खतम हो चुकी थी आंसरों का दंती दूर्ग बहुत इंपोर्टन सवाले बार बार पुछा जाता है आउट अब गिवन रूलर्स नेमली मौरेस सर्मन, मयूर सर्मन, हरिस्चंद्रा, दंती दूर्गा, हर्सा यह रिचूल दंती दूर्ग ने करवाया था, परफॉर्म किया था आउट अब गिवन आप्शन्स नेमली अमोग वर्षा, राष्टकुटा, भोज परमारा, धरम पाला, नागवट दूतिये, परतिहारा तो सबसे पहले वस्त राज जिसका पीरियद था सत्रसों पचतर से साटसों पचतर से अट सो एडी तक का फिर परतिहार किंग नागभट दूटिय आठ सो शे आठ सो तैटीस फिर महिंद्र पालवन आठ सो पचासी से नो सट दस और मही पाल का जो कि पालों का आसा सक था पाल डाइनिस्टी का नो सो बारस से लेकर नो सो ग्रेट जैन श्कॉलर हेम चंद्रा एडोंड एडोंड यानि कि उसके कोट में थे कुमार पाल के लक्षमन एरा वज़ इस्टार्टेड वाई लक्षमन एरा लक्षमन सेन जो कि सेन डायोन डाइनस्टी से बिलॉंग करता था उसके समय में स्टार्ट हुआ था अगला सवाल है अमंग गिवन जुरिस्ट नेमली बिज्ञान नेश्वरा हमादरी राज सेखरा जिमूत वाहना who was or were famous jurist to medieval India ढारोगा घ्ञान श्वर, हमादरी औजिमूत वाहना the great Sanskrit poet and dramatist Raj Sechara was in the court of Mahipal and Mahendrapal I Mahipal और Mahendrapal I के court में था है राजसेखरा तक को डो डाहैं इस टी हएक छोल डाइनेश्टी की अधर नॉर सुलंकीओ की थी उन अनहीलवाद, किंग और डाइनिस्टी, ठीक है, चंदेल डाइनिस्टी का किंग था, नानु का, फिर चंदेलों का ही किंग था, आपका जय सक्ती, नागभट डुतिये, गुर्जर प्रतिहार किंग था, भोज जो थे, परमार किंग था, अव्ट गिवन से पोट झनेमली का किनाडा, मोतु पल्ली, मचली पतनम, ए झलीरुरू, Luxury प्रतिहार किंग था, ब्रतिहा ज़ार ड teenyस्टी थे, इस डैनिस्टी थे, उस वाफिवा फवा, नागभट बनॉ ज़ू नागभट गौन, आओवट जो जेस्ट ग्विस थे नागबत वन, महेंदरपाल वन, देवपाल वन, भरत्रभता वन, वो दस नोग बेलॉग तु गुर्जर पतिहा डिनस्ति आंसर होगा, भरत्रभत वन. अदि पराहा अदि पराहा वहीर भोजा, वो गुर्जर पतिहार रूलर, out of the given options namely प्रतिहाराज, पालाज, रास्टकुटाज and चोलाज which was not a part of ट्राइपर्टाइट struggle आंसरों का चोला ट्राइपर्टाइट जो struggle था वो रास्टकुट, प्रतिहार और पालो के बीच में चला था चोल उसमें सामिल नहीं थे महोदया नगर is an old name of विच वाज नोन आज नगर महोदय श्री आंसरों कान्वाज आउट अप गिवन किंग्स नेमली चंद्र, चामुंद्रया, जैसिम्हा, सिधराज, ठीक है कुमारपाला, महिपाल देवा वो ग्रांटेट फाइनेंसिल एड फॉर रिएस्टोरेशन अफ ए डिमोलिस्ट मॉस्क इन खंबात आंसर होगा जैसिम्हा, सिधराजा जैसिम्हा, सिधराजा फॉरेंट ट्रैवलर्स और इयर अफ टूर इन इंडिया बताना है इत सिंह का जो एर अफ टूर था वो 631 से 695 एड अलमसूदी का जो एर अफ टूर था वो 915 से 916 एड था ता फाउंडर अफ पर्मार डैनेस्टी वाज आंसर होगा उपेंद्रा एंड जिसे हम क्रिस नाराज भी कहते हैं दा आथर और अपोज़र ऑफ गोदा वाहो वाज आंसर होगा वखपती एक तरफ रूलर दूसरे तरफ एट राना हमीर जो है मेवार एट को बिलॉङ करते थे राना चुंड़ा ये मेवार मरवार को बिलॉङ करते थे मलिक राजा फरुकी ये खान देश को बिलॉंग करते थे और मलिक सरवर खवाजा जहां ये जौनपूर को बिलॉंग करते थे जौनपूर को बिलॉंग करते थे The founder of करनाट dynasty was नन्य देव करनाट डैनिस्टी मिथिला रिजन में प्रजेंटे बिहार में एक डैनिस्टी हुआ करती थी इसका founder था नन्य देव दे सुल्टान हुआज कॉल्ड अकबर अफ कस्मीर वेरी इंपोर्टेंट कई बर पूछा के सवाल है हरी सिमा हरी सिमा लाश्ट डूलर थे करनाट डैनिस्टी के किंग भोजा रूल्ड ओबर किंग भोज जो है सासन के इनोंने धर रीजन के उपर आउट अप द गिवन रूलर्स नेमली भोज, गोविंद राज, चंद्र वर्मना और महिपाला फो रूलर्स नेमली अपन्र, अदेट्या, गंग देया वू वस नोट अपर माध डैनिस्टी आँछा के इनोट्या गंगेदे कंगे दे करेक्टली मैच पेर बताना है आपको फेमस प्लेस एंड रीजन बोध गया गया रीजन में जो है है गया में है खजुराहो जो है बुंदेल खंड में है सरही सिर्दी सिर्डी जो है यह अहमद नगर महारास्टा में है सिर्डी वाले साई बाबा का जगा है नासिक महारास्टा में है तीरू पति जो है ये आंदर प्रदेश के राय रैल सीमा में है विथ रेफेरेंस तू आप फिश्थी उ नामिक हिस्थी फिडीवल इंडिया दा टूम अरा घटा रीफस्थू रेफेरेंस टू आप अरांगहटा अ पिडीवल इंडिया टूम आरा गहट refers to water wheel used for irrigation of land Raja Ranjit Singh set up the Adalat-e-Ala at where he was in Lahore Raja Ranjit Singh set up Adalat-e-Ala in Lahore Gupala of Pala dynasty of Bangal and Nandi Varman Dutie Pallav Mala of Pallav dynasty in South India where kings chosen directly by Gupala of Pala dynasty of Bangal and Nandi Varman Dutie of Pallav Mala of Pallav dynasty in South India where kings chosen directly by public by public दोस्तों यहाँ पर हमारा early medieval तक खतम हो गया ancient पूरा complete हो गया अगला topic जो होगा एक वीडियो में लेकिया होगा medieval history of India और एक वीडियो में finally modern history of India आ जाएगा तो यह book complete हो जाएगी मिलेंगे अगले वीडियो में इसके part two में तब तक के लिए नमस्कार बाई बाई